हेलो दोस्तों तो छली अनलोग बात करें हैं NCRT करच्छा साथवी की हमारा अतीथ के कुवारे में हमें बात करने हैं ठीज़ याद रखना है आपको कि करच्छा चटवी विद्र जो भी आपकी चार वुक्स जरूरी थी वह हम लोग चार वुक्स ही देख चुके हैं पहली थ दूफरी थी हमारा अतीत फर्ष्ट, तीसरी थी हमारी पित्वी, हमारा आवास, और फूर्ट नंबर की योग थी आपकी बिग्या, कक्छा चट्वी, ठीक, कक्छा सात्वी में यह में चारी वोग देखनी हैं, जो हमारे लिए मत हुआ हैं, पहली है आपकी सामार्ची एवं आज मितिक जीवन भाग दो, इसे हम लोग देख चुके हैं, लाक्ट लेक्चरों में हम लोग ने इसी को देखा, आज हम लोग सुरूं कर रहे हैं जो, यह हमारा अतीत दो के नाम से, ठीक है, तो इसके बाद बात करेंगे हम लोग हमारा परियावन, फिर उसके बाद देख हमारा अतीत सेकेंड, या फिर आप लोग टेलीगराम से डाउनलोड कर सकते हैं, वह हम ने डाल दी हैं मुक्स, या पी कप्चा साथ भी के लिए हैं, और याद रखना आपके जितने भी लेक्चरों, एंसी एार्ट से सम्मन्दित बन रहे हैं, वो सभी एंसी एार्ट के ना इसमें आकर हम लोग देखेंगे क्या विशय सुची देख लेते हैं को, इस पुस्तक में हम लोग पढ़ेंगे, पहला अध्याय होगा हमारा, हजार वर्सों के दोरान हुए परिवर्तनों की पड़ताल करेंगे, दूसरे अध्याय में हम लोग नए राजा और उनकी देखेंगे, दिढली के सुद्दा, मोगल समराज, माजबा होगा शासक और इमाधने और शटबा होगा नगर व्यापारी होगा साथवा चेप्टर होगा हमारा जन जादियां, खाना बदोस्ट और एक जगे बसे वे समधायद, आठवा होगा इस सुल से अनुराख, और नौवा चेप्टर होगा हमारा छेत्रीय संस्कृतियों का निर्मार, दसबे चेप्टर में हम लोग बात करेंगे, अठायरवी सताप आठी में नए राजनतिक गठन के बारे, इस तरह से हमारे दस चेप्टर होगे, फिर से बोल देता हम मैं, एक बार, लोग बार बार दोहरा रहा हूं, कि कच्छा आटवी तक कि जो भी आपकी अन्सी आइटी में, बहुत ही सादान्ड सब्दों में लिखी रहे हैं, पर इन तो जितना समझ में आ भी रहा होगा, वो भी उड़ जाए है, इसलिए अगर नहीं समझ में आ रहा है, फिर भी एक बार उसे आदाम से सुनिए, पर या फिर पढ़िए, बिल्कुल टैंसर मत लेकर पढ़िए पहली बार, पहली बार एक बार नॉर्मल देख लिए, अपने मुझे लगता है, 90% तक आपकी concept clear हो जाएंगे, चलिए तो आगे हम लोग फर्स्ट चेप्टर अपना देखेंगे, हजारव बरसों के दौरान वी परिवलतनों की पड़ताल के बारे में जानेगे, चलिए, नमस्कार दूस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे, N-T-E IT कप्चा 7 की हमारा अधि भाग दो के बारे में तो इसमें पहला चेप्टर है हमारा, हजारव बरसों के दौरान हुए परिवलतनों की पड़ता, देखते हैं हुआ, मालचित एक और दो पर आपको प्रिकास डालाए महाना, यह आपका मालचित देख ने, 12 सदी के भूगोल विता अल इद्दीसी का बनाये गुए दुनिया के नक्से का एक हिस्सा जिसमें भातियो महातिक को भूमी से समुद तक दिखाए गया है। देखेंगे। मांचित एक अरब भूगोल विता अल इद्दीसी ने 1100 चंगन में बनाये था। कब बनाये? 1100 चंगन में। यहाँ जो नक्सा दिया गया है वह उसके द्वारा बनाये गए। दुनिया के बड़े मांचित का एक हिस्सा है जो भारतियो महादीब को दर्शाता है। मांचित दो, यह है आपका मांचित दो, यह दिखरा होगा स्री लंका यह आपका भारत। 18 सदी के आरम में गयोल लॉम्दा लिसलेन के एटलस नोगो के अनुसार है को माधी था। मांचित दो एक प्रांसेसी मांचितकार ने 1720 में बनाये था। दोनों नक्से एक ही अलाके के हैं, मगर उनमें काफी अंतर है। अलकिदीसी के नक्से में दच्छन भारत का कुछ जगए है जहां हम आज उत्तर भारत ढोणेगे। और स्री लंका का दूई उपर की तरफ है। जगों के नाम अर्वी में दिए गया है। और उनमें कुछ जाने पहचाने नाम भी है। जैसे उत्तर पिदेश का कन्नोज मांचित दो में पहले मांचित के बनने के लगवा 600 बस बात बनाये गया। इस कालावदी में उम महादीम के बारे में सोचना ये काफी बदल गई थी। यह नक्सा में जाना परचितक लगेगा। उसमें विसेसकर तटीये इलागों के बारीक ब्योरे देखकर आश्य होता है। युरोप के नाविक तत्था ब्यापारी अपनी समुद्रे यात्रा के लिए इस नक्से का इस्तेमाल करते थे। इतनी ही मत्पूर एक और बात है कि दूसरे युग तक मांचित अंकन का विज्ञान भी बहुत बदल गया था। इतिहास कर जब बीते युगों के दस्तावेजों, नक्सों और लेकों का अध्यान करते हैं तो उनके लिए उन सूचनाओं के संदर्वों का उनकी भिन भिन इतिहासिक प्रेश्ट भूमियों पर का ध्यान रखना जरूरी होता है। नई और पुरानी सब्दावलियां देखते हैं। अगर छुगों के संदर्व बहुत बदलते हैं। उधारन के लिए मद्द युग की फार्सी आधुनिक फार्सी भासा से भिन्न है, जो मद्द युग में फार्सी चत्ती थी, वो आधुनिक फार्सी भासा से भिन्न है, यह भिन्नता सिर्फ ब्याकरन और सब्द भंडाल में ही नहीं आई है, समय के साथ सब्दों के यह भी पंजाब हर्याणा और गंगा यमुना के बीच में इस्तित इलाके के लिए हिंदोस्तान सब्द का प्रियों किया था उसने इस सब्द का राजनेति कर में उन इलाकों के लिए इस्तिमाल किया जो दिल्ली के सुल्टान के अधिकार छित में आती थे सल्टनत के पिसार के साथ साथ इस सब्द के अंतरवत आने वाले चित भी बढ़ते गए लेकिन हिंदोस्तान सब्द में दच्छन भारत का समाविश कभी नहीं हुआ इसके विप्रीच 16 भी सदी के आरव में 22 ने हिंदोस्तान सब्द कप्रियों इस ओम महादीक के भूगोर पसुपक्षियों और यहां की निवासियों की संस्किती का बर्डन करने के लिए किया यह पियोग 14 भी सदी के कभी अमीर खुसरो द्वारा पियोग सब्द हिंद के ही कुछ कुछ समान था मगर यहां भारत कोई भूगूलिक और संस्कितिक सब्द के रूमें पहचाना जाता रहा है वह हिंदोस्तान सब्द से बेराजमितिक और राष्टियर नहीं जोड़े थे जो हम आज जोड़ते हैं किसी भी सब्द का प्योग करनेस में इतिहास कारों को बहुत सावधान रहना चाहिए क्योंकि अतीत में उन सब्दों के कुछ अलगी अर्थ थे उधारन के लिए विदेशी जैसा सब्द सीधा साधा सब्द ही लेजिए हमारे लिए इस कारत होता है कि ऐसा व्यक्ति जो भारती है ना हो विदेशी का मतलब हम लोग यही समझते हैं कि ऐसा व्यक्ति जो भारती है ना हो उसे हम लोग विदेशी कहते हैं लेकिन मत्देगो मत्यों में माणो किसी गाउं में आने वाला कोई भी अंजाना बैक्ति जो उस समाज या संस्किती का अंगना हूद विदेशी कहलाता है ऐसे बैक्ति को हिंडी में परदेशी और भार्ड़ी में अजनवी कहा जा जाता इसलिए किसी नगर ववासी के लिए ववनवासी विदेशी होता था किन्तु एक ही गाहों में रहने वाले दो किसान अलग-अलग धार्वें और जाती परमपराओं से जुड़े होने पर भी एक दूसरे के लिए विदेशी नहीं होते थे बात करते हैं इतिहासकार और उनके सुरोत क्या रहे हैं इतिहासकार की सिवका ध्यार करते हैं और उनकी खोज की प्रिक्ति क्या है इससे देखते हुए बे अलग-अलग तरह के सुरोतों का सहारा लेते हैं उदार्ण के लिए पिछले साल आपने गोप्त बंज की सासकों और हर्ष बदन की बारे में पढ़ा हैं इस पुश्टक मैं मौटे तोर पर सास्सों से सत्रेसों पचास इसमी तक लगबंग हजार बसों की बारे में पढ़ेंगे इस काल के अध्यन के लिए इतिहासकार जिन सरोतों का प्रयोग करते हैं उनमें आपको बहुत सी बाते हैं कैसी मिलेगी जो पिछली योग से बैसी चली आ रही है इतिहास का रिष्काल के बारे में सूचना एकर्टी करने के लिए अभी भी सिक्कों, सिलालिकों, इस्थापत, भवन निर्मार्टला तथा लिखित सामग्री बान निर्वर्वर करते हैं और कुछ बातें पहले से काफी बेनन भी है, इस योग में प्रमाडे लिकित सामग्री की संख्या और विवित्ता अक्ष्चरजने की रूप से बढ़ गई है इसके आगे इतिहास का सूचनाओं के दूसरे पेकार की सरोतों का इस्तेमाल धीरे-धीरे कम करने लगी इस समय के द्वारान कागज किरमसा सस्ता हो गया और बड़े में प्रमाने पर उपलब्ती भी होने लग लोग धरम गरंद, सासकों की बितान, संतों के लेकन, तथा उपदेश, आयजिया, अधालतों की दस्तावी, हिसाब तथा करों के खाते, आधी लिखने में इसका उप इखाकार गारों में रखा जाता है, इन पांडूर्पीयों तथा दस्तावीजों से इतिहासा कारों को बहुत सारी विश्टत जानकारी मिलती है, मगर साथ ही इसका उप्यों काठिन है, इन दो पिसंगों की दुलना करना है, तेरवेश सदी के मत्य में एक विद्वान को ए अगर इसका इस्तिमाल किया, एक सदी बाग, अगर आप बाजार से कोई खालत पदायत खरीनते हैं, तो हो सकता है कि आपकी किस्मत अच्छी होती है, दुकान दावर बस्तू कावज में लपिट कर दे देता है, कई बार देखा, तो कावज कब अधिक महेगा था, और कब आ आसानी से उखलत होता था, वो सस्ता भी हो गया था, ठीके, आँगे बात करते हैं, अभी लेखागार, अभी लेखागार एक ऐसा इस्थान है, जहां दस्तावेजों और पांडूलिप्यों को संगेत किया जाता है, आज सभी राष्टिय और राजी सरकार के आप, अभी ले अभी लेखागार में, उन दिनों छापे खाने तो थे नहीं, इसलिए लिपिक या नकल नवी साथ से ही पांडूलिप्यां की पिति-किति बनाते थे, अगर आपने कभी किसी मित्त के गरह कायर की नकल उतारी हो, तो आप जानते होंगे, यह काम आसानी से आसान नहीं, कभी कभी आपने अपने मित्त की लिखावट समझ में नहीं आती होती है, और आपको मजबूर होकर अंदार ही लगाना पड़ता है, क्या लिखा गया है, फलस्वरूप आपकी लिखने में, मित्त के लिख़ी हुए सिकुद छोटे-छोटे, छोटे-मोटे मत्पूर अंतर आ जा पांडूलिपी की पितिलिपी बनाने में भी कुछ-कुछ यही गुता है, पितिलिपियां बनाते गुए लिखिक छोटे-मोटे फिर बदल करते-चलते थे, कहीं कोई सब, कहीं कोई बाब भी, सदी-दर-सदी पितिलिपियों की पितिलिपियां बनती रही, और अंतरता एक मूल गरंत की बिन बिन पितिली पियां एक दूसरे से बहुत ही अलग हो गई इससे बड़ी गंबीर समस्या उत्पन हो गई क्योंकि आज हमें लेका की मूल पांडू लिपी साइधी कहीं मिलती है हमें बात के लिपिकों द्वारा बनाई गई पितिली पियों पर भी परी पूरी तरह से निर्वत रहना पड़ता है इसलिए इस बात का अंदाज लगाने के लिए मूलता लेकों ने क्या लिखा है इतिहास कारों को एक ही गरंत की बिभिन पिती लिपियों का अधियन करना बढ़ता है चित देख एक यह एक लगू चित की पिती करती है जिसमें एक लिपिक किसी पांडू लिपी की नकल कर रहा है यह दिख रहा है इस चित का आकार स्रिफ 10.5 cm x 7.7.1 cm है इस चोटर याकार के कारण जैसे लगू चित या फिनी एचर कहा जाता है कभी-कभी इन लगू चित्रों का प्योग लेक में आई पांडू लिपियों को इस पश्टा पिदान करने के लिए किया जाता था यह इतने सुंदर होती थी कि आगे चलकर संग्यरक करता अकसर इन चित्रों को पांडू लिपियों से अलग करके बेचने लगे यह आपका दूसरा चित्रों लिखावट की बिन पिकार की सेलियों के कारण फार्जी और अर्वी पढ़ने में कटना यह हो सकती है नस्त लिपि बाइयोर में और वर्ड जोड़कर धारा प्रबाह के रूम में लिखे जाती है भार्जी अर्वी के जानकारों के लिए इस लिपि को पढ़ना आसान होता है सिकर्ष्ट लिपि दाइयोर अधिक सगन और संचिप और कठिने आगे बात करते हैं हम लोग कई बार लेका स्वैंबी समय समय पर अपने मूल बितांतों में संसोधन करते रहे दे थे चोदेवी सताब्दी के इतिहासकार जिया उद्दीन बननीन है अपना बितांत पहली बार 1356 में और दूसरी बार इसके दो वर्ष बार लिखा था दोने में अंतर है लेकिन 1971 की तक इतिहासकारों को पहली बार बाले बितांत की जानकरी ही नहीं थी या पुस्तकालेयों के विशाल संग्रे में कहीं दभा पड़ा हुगा है बात करते हैं नए सामाजिक और राजनितिक संगुवों के बारे में नए सामाजिक और राजनितिक संगुव सन 700 और 1750 के बीच के हजार बरसों के अध्यन हितिहासकारों के आविए बाहरी चुनोती रखता है मुखरूप से इसलिए कि इस पूर्य काल में परही पिरमारे पर और अनेक तरह के परिवतन हुए इस काल में अलग-लग समय पर नई परुदोगी की के दरसन होते हैं जैसे सिचाई में रहट, कताई में चरके और ये उद में अगने यास्तरों, बारुद बाले हत्यारों का इस्तिमाद इस महादीब में नई तरह का खान फान भी आया जैसे आलू मक्का, मिर्स चाय और कोफी दियान रहे कि ये तमाम परिवर्तन नई परुदुखियां और फसलें उन लोगों के साथ आये, जो नए विचार भी लेकर आये थे पईडाम सरूप ये है काल, आर्थिक, राजनितिक, सामाजिक, सांसिकिति परिवर्तन का काल भी रहा है अध्याय पांच, छे और साथ में आप इनमें से कुछ के बारे में जानेगे, आगे हम लोग, अध्याय पांच, छे, साथ में इनके बारे में कुछ जानेगे, ठीड़ा इस योग में लोगों की गती सिलता एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर आना जाना भी बहुत बढ़ गया था आउसर की तलास में लोगों के जुंड के जुंड दूर दूर की आत्राएं करने लगे थे इस महाती में अपार संपता और अपना भाग गड़ने के लिए अपार संभाव ने मौजूद थी इस काल में जिन समुदायों का महत बढ़ा उनमें से एक समुदाय था राजपुत जिसका नाम राजपुत अल्थार राजया का पुत से निकलता है अठारवी से चौदरवी सदी के बीच यह नाम आम तोर पर एउद्दाओं के उस समुद के लिए प्रेउप्त होता था जो छत्ती वरड़ के होने का दावाग रट थी राजपुत सब्द के अंतरगत के वर्राजा और सामंत वरग ही नहीं बलकि बेश सेनापक्ति और सेनिक भी आते थे जो पूरे उम महादीब में अलागलक सासकों की सेनाओं में सेवारत थे कभी और चारण राजपुतों की आचार सेथा पिबल पराक्रम और स्वामी बक्ती का बुर्दान करते थे इस एग में राजनितिक दिर्ष्टी से महत्त हासिल करने के आउसरों कलाप, मराथा, सिख, जाट, अहों, कायस्त, मुकता, लिपिकों और मुंसियों का कार करने वाली जाती आधी समूवों ने वी उठाए परियावास, परियावास, इसका तात पर किसी चित के परियावाण, वहां के रहने वालों की सामाजिक और राजनितिक जीवन से लिज़िए परियावास का अर्थ क्या है? किसी भी छेत के पर्यावाण और वहां के रहने वालों की सामाजिक और आर्थिक जीवन से लिज़ा इस पूरे काल के द्वारान किरम सा जंगलों के गटाई हो रही थी और खेती का इलाका बढ़ रहा था किरम साथ खेती का इलाका बढ़ रहा था कुछ चेत्रों में परिवत्तन अन्य चेत्रों की अप्यक्षा अधिक तेजी से और पूरे तोर पर हुआ परियावाज में परिवत्तन के कारण कई वनवासियों को मजबूर होकर अपना इस्तान छोड़ना पड़ एक कुछ और शित्पी ये बाजार, मुखियाओं, पुजारियों, मठों और मंदिरों से प्रभावित होने लगे ये बड़े और जटिल समाजों की अंग बन गए उन्हें कर चुकाने पड़ते थे और इस्थानिये मालिक वर्ट की बेगार करनी पड़ते थे पैड़ाम सरू किसानों के बीच आर्थिक और सामाजे अंतर उभरने लगे, कुछ के बाद चान्डा उपजाओं जमीन होती थी, वो कुछ लोग मवेसी भी पालते थे, कुछ लोग खेती से खाली समय में दस्तकारी आधी का कुछ काम कर लेती थे, जैसे जैसे समाज में अंतर बढ़ने लगे, लोग अज़ा दर्जा दिया जाने लगँ एद फिश्था में नहीं थे, किसी जैति विशेश के सदुसों की हाथों में कितनी सकता प्रभाव और संसाधनों का नियनतर है, इसके आदार पर उनकी दर्जे बदलते रहे थे थे, एक जैती का किसी छेत में कोई दर्जा हो सकता था और किसी अनचित में कोई और अपने सदसों के बिभार का नियंतर करने के लिए जातियां स्वयम अपने अपने नियम बनाती थी इन नियमों का पालन जाती के बड़े बुईवों की एक सभा करवाती थी जिसे कुछ इलाकों में जाती पंचाय करा जाता थी लेकिन जातियों को अपने निवास के गाउं के रिवाजियों का पालन भी करना पड़ता था इसके अलावा कई गाउं पर मुखियाओं का सासन होता था मिल मिलाकर बे किसी राज की एक छोटी काई भर होती थी बात करते हैं छित और संपराज्जों की बारे में चोल हम लोग अध्याय दो में पढ़ेंगे तोगलक अध्याय दीन में पढ़ेंगे मुगल अध्याय चाह में पढ़ेंगे चोल तोगलक मुगल जैसे बड़े राज्यों की अंतरगत कई सारे छित आते थे दिल्ली के सुन्ता ग्यासुद्दीन बल्बन 1266 से 1287 तक रहाई सासक ग्यासुद्दीन बल्बन की पिसंसा में एक संस्क्त पिसंस्ती में उसके एक विसाल समराज का सासक बताया है जो पूर में बंगाल गोंड से लेकर पश्टन में अफगानिस्तान की गजनी तक फेला गौण, आंद, किरन, करनाटक, महराष्ट और गुजराद, आधी भिन भिन चित्रों में लोग उसकी सेना के आंगे पलायन कर जाते थे। इतिहासकार विजय अभियान के दाओं को अती सयोकती मानते हैं। साथ ही बेया समझने की कौसित भी लगे रहते हैं। इसाथक लोग इस उमादी के फिन फिन भागों पर अपने अधिकार का उलिक क्यों करते हैं। यह मानचित तीन हैं। मिसके सिहाबुद्दीन उम्रीदवारा रचित मसालिक अल अफसर फी ममालिक अल अमसर के अंसाथ मुहम्मद तुगलक के राजकाल में दिल्ली सल्तनक के आने वाले प्रांत। सिंदू, सतलज, गंगा, यमना निकल रही हैं। यह आपके बंगाल के खरी होगे। यह अरब सागर होगे। इसमें आपके प्रांत थे सिविस्तान, उच्छ, मुल्तान, कालानोर, लाहोर, समाना, सलसुती, कुहराम, भौसी, दिल्ली, वदायू, कन्नोज, कडा, अवद, पिहान। लखनौती, जाजनगर, मालवा, गुजराथ, देवगिरी, तेलंगाना, तेलंग, द्वारसमुद, महवाद। ठीले हैं सभी। देख लेना। आंगे बात करते हैं हम लोग। भासा ततना छेत्थ के बारे में सन 1318 में कभी अमीर खुसरों ने इस बात पर गौर किया था कि इस तेश के हर छेत्थ की एक अलग भासा हैं सिंधी, लाहौरी, कस्मीरी, द्वार समुद्री, तर्चिन भारत, करनाटक में, तेलंगानी आंध्पिलेस में, गुजरी गुज अधर पिदेश में, और हिंद भी दिल्ली के आसपास के चेत्थ में, अमीर कुसरों ने आगे बताया, कि इन भासाओं के विपरीत एक भासा संस्कित भी है, जो किसी विसेश चेत्थ की भासा नहीं है, यह एक प्राचिन भासा है, जिसे के बार ब्रह्मन, ब्रह्मर जानते हैं, और आम जनता नहीं जानते, अमीर कुसरों द्वारा उलिखित भासाओं की एक सूची बनाई, और एक सूची उन भासाओं के नामों की बनाई, जो उनके द्वारा उलिखित चेत्रों में आज बोली जाते हैं, जो नाम एक से हैं, उन्हें रेकांकित कीजियो, जो भिन ने विचारों और गेरा वनानी थे आंगे बात करते हैं संसात्सो तक कई चेत्रों के अपने अपने गोलिक आयां तै हो चुकी थे उनकी अपनी भासा सांस्कितिक विसेश्थाएं इस पर ठोगई थे अध्याय नो में आपकी इनके बारे में और अधिक जानकारी मिलेगी और मुगल जैसे राजवन्स अनिव चित्रों में फेला एक विसाल समराज भी खड़ा कर लेते थे यसी सभी समराज समारूप से इस्थर या सफल नहीं हो पाते थे उधारने के लिए अध्या तीन और चार की देखें लिया में ठील अठारवी सदी में मुगल पतन के डालान पर था फल्सवरुग चित्रीय राजवन्स पर से उबारने लगी थी लेकिन बरसों से जो सर्व चित्रीय समराज्यों का सासन चल रा था उससे चित्रों की प्रिक्ति बदल गी थी उनपर कई ही चोटे बड़ी राज्यों का सासन और उन राजियों की बहुत सी बातें इस महाधिम में कि अधिकतर भागपर फहले इन चेत्रों को बिरासत में मिली थी। इस तत्त का पता में उन न कई परंपराओं से लगता है जो इन चेत्रों में उढैंख नहीं ही थी कि इन परंपराओं में कुछ एक दूसरे, दूसरे से भेन और कुछ एक समान है ऐसी परंपरायों में किसासन, अरदववस्था के प्रभंधन, उच्छे संस्किती तथा भासा की संदर में मिलती है संसाथ सो से लिए कर सत्तरे सो पचास के बीच कि हजारों बरसों में इन बिभेन छित्रों के प्रक्टिती एक दूसरे से अलग अलग नहीं पनपी थी हाला कि उनके चरित की अपनी वेसेश्टाय बनी रही मगर समनवे की सरफ छित्वी है ताक्तों का प्रभाव भी उन पर पड़ा पुराने और नए धरम पुराने और नए धरम इतिहास के जिन हजारों बरसों की परताल हम कर रहे हैं इनके दौरान धार्मिक परंपराओं में कई बड़े परिवतन आई देविक तत्तों में लोगों की आस्था कभी कभी पिल्कुल ही बेखती इस तरफ पर होती थी मगर आम तोर पर इस आस्था का स्वरूप सामुहिक होता थी किसी देविक तत्त में सामोहिक आस्ता यानि धर्म पुरया स्थानिय समुदायों की सामाजिक और आर्तिक संवठन से संबंदित होती थी जैसे जैसे इन समुदायों का सामाजिक संसार बदलता गया है वैसे ही इनकी आस्ताओं में भी परिवतन आता है आज हम जिसे हिंदु धर्म कहते हैं उसमें भी इसी योग में मात्पूंट बढ़ला हुए इन परीवत्नों में से कुछ थे नए नए देवी देवताम की कुझा, राजाओं द्वारा मंदिरों का निर्मान, समाज में पुरोईतों के रूम में ब्रह्मणों का बढ़ता, मात तथा बढ़ती सर्था, संस्वित गिरंतों के ज्ञान के कारण समाज में ब्रह्मणों का बढ़ा आदर होता था, इनके सनक्षक थे, नए नए सासक जो स्वैन पितिष्ठा की चायने थे, इन सनक्षों को का समल्थन होने के कारण समाज में इनका दबदबा और भी वढ़ इस योग में एक मत्कूर परिवतन भक्ति की आउधारना के रूम में आया, इसमें ईसर की कल्पना एक ऐसे प्रेमल ईष्ट देवी देवताओं के रूम में की गई, जिस तक पुजारियों के पिश्चा करमकांड के विना भी भक्ति स्वैन पहुंच सके, भक्त स्वैन पह में ही बढ़ेंगे, ठीक आँए, अध्यायात है, यह वए योग था, जिसमें इस उमहादी में नए नए धर्मों का आखमन हुए, कुरान सरीक का संदेश भारत में, पहले पहल साथवी सदी में, ब्यापारियों और आफरवासियों के चरूए पहुंचा, मुसल्वानों अपना धर्म गरंत मानते थे, किवल एक इस्वर अल्ला की सत्ता को सुईकार करते थे, जिसका प्रहम करणा, उधार्दा, अपने में आस्था रखने वाले हर व्यक्ति को गवले लगाता थे, चाहे उस व्यक्ति की सामाजी पिष्टू में कुछ भी रही हो, कई सासक इसला धर्म सास्तियों और नियाय सास्तियों, अथा उलेमा को सरक्षण देते थे, हिंदू धर्म की बाती ही, इसलाम के खनोयाई, भी अपने धर्म की अलग-लग तरह से व्याथ्या करते थे, मुसल्मानों में कुछ सिया थे, जो पैगंबर साहिब के दमात, अली को मुसल्मानों का बिदी समध निता मानते थे वो कुछ सुननी थे जो खलीपाओं के प्रभुत को सुईतार करते थे इसलाम के आरंबिक दोर में इस धर्म करने वाले खलीपा कहलाते थे आंगे भी इनकी परंपरा चलती रही इसलाम नियाय सिद्धान विशेशकर भारत में हनफी और सफी ऐ ऐसे सिद्धान थे कि विविन परंपराओं में भी कई मत्मूर अंतर रहे हैं ऐसे ही धर्म सिद्धान तों और रहसवादी विचारों को लेकर विविन निताय देखने को मिलती रहे हैं समय और इतिहास काल की कालगंडों पर विचार करते हैं लोग इतिहास काल समय को किबल गड़ी या केलेंडर की तरह नहीं देखते हैं यानि केबल गंटों, दिनों या फे बासों की बीदने की रूम में ही नहीं देखते हैं उनका नजरीया यह है कि समय सामाजी आर्थिक संगतन में आने वाले परीवत्वों को जलगाता है या दिखलाता है कि विचारों विश्वासों में कितना इस्थायक पराया है, और कितना परीवत्वन आया है यदि अतीत को समाद बिसेश्टा रखने वाली कुछ बड़े बड़े हिस्सों एवों कालों में बांट गिया जा है तो समय का दिन कुछ आसान हो जाता है 19 सथी के मत में अंग्रेज इतियासकारों ने भारत के इतियासकों तीन एवों में बांट था हिंदू, मुसलिम और बेटिस ये विवाजन इस विचार का राज़धारिक था कि सासकों का धरम एक ही मात, एक मात मात्पूर इतियासक परिवत्वतन होता है और अर्थविष्टा समाज और संस्किती में और भी मत्पूर बदलाव नहीं आता इस दृष्टी कौर्ड में इस महादीप की अपार विवित्ता गिवी अपेक्षा हो जाती थी इस काल विवाजन को आज बहुत कम इतियासकार ही स्विकार करते हैं अधिकतर इतियास का आर्थिक सामाजिक कारिकों के आदार पर ये अतीर के विविन काल करनों की बिसिस्ताइं तै करती है पिछली साल आपने जो इतियास पड़े थे उसमें प्राचीन समाजों के कही पिकारों का समाविश था जैसे सिकारी, संगह, प्यारमिक दौर के किर्थी करमी, सहरों और गाओं के निवासी, प्यारमिक दौर के राच्चों समराज इस साल आप जो इतियास पड़ेंगे उसमें मद्य, प्रया, मद्यकाली इतियास कहा जाता है जो हम लोग बात करेंगे साथ सो सिसाथ, सत्रे सो पचास तक इससे हम लोग मद्यकाली इतियास कहते हैं इसमें आपको किर्षक समाजों के विस्तार, सित्थी और समराज़िग राजियों के उदार, कभी-कभी तो गिरामबासियों और वनबासियों की कीमत पर पिधान धर्मों के रूम में हिंदू दर्म, इसलामधरम के विकास, और इव्रोप से व्यापारी कंपीनियों के आग इसलिए साल काल को एक इतिहासे के काई के रूम में देखना समस्याओं से खाली नहीं फिर मद्यकाल की तुल्ला प्रया आधुनिकाल से की जाती है आधुनिक्ता के साथ बहुत तीक उनधी और बहुत तीक प्रवित्ती का भाव जुड़ा गया है इससे आधर यह निकलता है कि मद्यकाल रूड़ी बादी था उसमें कि उस दोरान कोई परिवतन हुआ ही नहीं लेकिन हम जाते हैं कि यह असार नहीं था इन हजारों परसों के बरण इस महादीव के समाजों में प्रया परिवतन आते रहे हैं कई छेत्रों के अर्दस्ता तो इतनी समद्ध हो गई थी कि उसमें इवरोप के व्यापारी कंपनियों को भी आकिर्षित करना आरम कर दिया इस पुस्तक को पढ़ते समय आप परिवतन के चिन्नों तथा या सक्रिय इतिहासे पिक्रियाओं पर दियान देते चलें और जब भी संभव हो इस पुस्तक में आप जो पढ़ रहे हैं इसकी तुलना आप पिछली बर्स पढ़ी हुई बातों से करने की कोसिस करें जहां भी संभव हो यह देखें कि कहां बदला हुए और कहां नहीं और आज अपने आसपास की दुनिया पर नज़ा डाल कर भी यह देखें और भी क्या बदला है यह कैसा है बैसा ही चल रहा है तो इससे समंधिता आपके कुछ मातूं कुश्चन है इना लगाते रहना प्रयाद रखिए आपकी पीडिया टेलीग्राम पर डाल दी लिए यह बीज सब्द हैं जैसे आप लोंने पांडूलीपी की परिवास दी लिए जाती देखें छेत देखें कालवे भाजन भी देख आप देखेंगे बाद में आपके लिए ने बताया गया है क्योंकि कहानी का रोग दी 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 आ है बताया है कि कौन सा सब्यक्राम की परिवासा क्या हो सकती है तो आप लोगों को जानदा टैंसर नहीं देना तो यह आपका पहला चैप्टर था क्या था हजार बरसों की दौरान वे परिवतनों की पड़ताल कर लिए आंगे दूसरे चैप्टर में हम लोग बात करेंगे नए राजा और उनकी राज्य नमस्का दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थें NCDIT कक्छार साथवी की हमारा अतीद भार्दों की नाम से जो आपकी भूक्स है उसमें हम लोग पहला चैप्टर हमारा देख चुके थे अपका पहला चैप्टर था हजारां वरतों की दौरान वे परिवतनों की पड़ताल देखी थी इसमें बात करेंगे हम लोग नए राजा और उनके राज याद रखिए हरवार में यहीं बोलूँगा कि आप लोग इसे कहानी की तरह पढ़िए या पर सुरिए जो भी NCDIT वोक्स हैं एक बार मैं तो कहता हूं कि यह कहानी की तरह पढ़ लीजे इन सभी वोक्स जब आप कहानी की तरह पढ़िए और धेर रखकर पढ़िये लाट तक पढ़िये क्योंकि एक बार में आपको समझ में नहीं आने वाला की पूरा एक बार में घूल के पी जाओओ तो बीच बीच में हडवड़ा आना मत तो लाट तक सुनते रहना है आपको तभी समझ में आपको बीच बीच में आप अड़ बड़ा होगे तो कुछ भी समझ में आने वाला नहीं है दूसरा चप्टर क्या है नए राजा और उनकी राज साथवी सताब्दी के बाद कई राजबंसों का उद्यवर मानचित एक में ओ महादिक के विभेन हिस्तों के में साथवी से बाहरवी सताब्दी के भी सासन करना वाले प्रमुक राजबंसों को दिखलाए गया देखिए जैसे आपके मुल्तान के अरव चौहान मंसूर के अरव अनरटा यह आपका राष्ट पूट हो गया मालके मानके चैर पंड़ो पंडेन चोल पूर्वी चालुक कलिंग पहाड़ पूर्बाल कामरूप प्रयाग बनारसित कुछ राज्य कन्योज इंपरस्त याद रखना है वहले महादीब की बात इस समय होती है तो आपका कुछ पाकिस्तान का पूरा हिस्सा नैपाल तिब्बत तक और यह आपका इस तरह पूरा लगा हुआ था है वो महादीब में आता था आगे बात कलते हैं नए राजवनसों का उदय साथवी सदी आते आते वो महादीब के विवेंद भागों में बड़े भू स्वामी और यह उद्धा सरदार अस्तित में आ चुकी थे राजा लूग प्रया उन्हें अपने मातहत या सामंत के वो में मानता देती थी उनसे उमीद की जाती थी कि वे राजा या स्वामी के लिए उपभार लाएं उनकी दरवार में हाजियर लगाएं और उन्हें सैन साहता पिधान करें अधिक सब्ता और संपदा हसे करने पर सामन्त अपने आपको महा सामन्त महा मंडले सो पूरे मंडल का महान स्वामी महा मंडले सो होता था इत्यादी गोसित कर देते कभी कभी वे अपने स्वामी के अधिपत्त से सुतंत हो जाने का दावा भी कर देते इस तरह का एक उधारन दक्कन में राष्टूट कूटों का दप, शुरुवात में वे करनाटक के चालुक राजाओं के अधिनस्त थे, राष्टूट दक्कन के राष्टूट, आटभी सदी के मद्द में एक राष्टूट पिधान दंती दोग ने अपने चालुक स्वामी की अधिन्ता से इंकार केती है, उसे हराया हरन गरभ, साथिक रत, मतलब सोने का गरभ, नामक एक अनुष्ठान का है, जब यह अनुष्ठान ब्रह्मणों की साहता से संपन किया जाता था, तो यह माना जाता था कि इससे याजक जन्मना चत्रिय ना होती है भी, चत्रिय की रूम में दुबारा चत्रियत प्रात कर लेगा, यह आपकी एलोरा की गुफाएं, एलोरा की गुफाएं गुफा 15 वितिचत जिसमें विष्णु को नर्सिंग अर्था पुरोस सींग के रूम में दिखलाए गया यह राठकूटकार की किरती है कूछ लेता है कि जो एलोरा की गुफाएं किसके कालगी है राठकूटकार की कुछ अन उधारणों में उद्दिमी परिवारों के पुरुसों ने अपनी राठसा ही कायम करने के लिए सेंड कोसल का इस्तिमाल किया मिसाल के तौपर कदम मयूर सर्मड और गुरियर पितिहार हरी चंद ब्रहमड थे जिन्होंने अपराएं परंपरांगत पेसे को छुड़ और सस्त को अपना लिया और किरम और करनाता को राजी स्थान में अपने राज सबढ़ता पूर्वक्त इस्थापित कि बात करते हैं राज्कियों में पिसासन की है इन नई राजाओं मैंसे कईयों ने महाराज धाज, महाराजा, धीराज, राजाओं की राजा उपादी, तिरुभवन, चक्कवर्तिन, तीन भुवनों की मुखास्वामी और इसी तरह की अन्न भारी भरका उपादियां धारगी लेकिन इस तरह की दावूं के बाप्यू बे अपने सावन्तों और साध इसाध किसान, व्यापारी, ब्रहमडों की संगत्नों के साथ अपनी सत्ता की सांज़दारी करते थे इन सभी राजाओं, राज्यों में उत्पात कों, अर्थात किसानों, पसुपाल कों, कारीगरों से संसाधने के कट्टे किया जाते थे इनको अक्तर अपने उत्पात का ये किस्सा त्रियागने के लिए मनाया या बात किया जाता थे कभी-कभी इस इस्से को लगान मानकर बसूला जाता था क्योंकि प्रांत प्राप्त करने वाले भूस्वामियों को होने का दावा करता था राजस व्यापारीनों से भी लिया जाता था चार सो कर्म तमिलाणों में सासन करने वाले चोल बंसके अविलेकों में बेभीन किस्म की करों के यह 400 से ज्यादा सूचक सब्दे मिलते हैं सबसे अधिक उलिकित कर है बिट्टी जो नगक की वज़ा है जवरं सरम के रूम में लिया जाता था यानि कि जवरं सरम और कदमाई यानि की भूर राजस था मकान पर छाजन डालने पर लगने वाला कर खजूर या तार के पेड़ पर चड़ने के लिए सीड़ी के इस्तेमाल पर लगने वाला कर पारिभारक संपत्ती का उत्राधिकारी हासिल करने के लिए लगने वाला कर इत्याधिका भी उल्ले कर यह संसाधन राजाओं की विवस विद्धियादार बनते थे, साथी मंदिरों, धुर्गों के निर्माण में भी इस्तेमाल होते थे, संसाधनों में उन युद्धों को लड़ने में भी इस्तेमाल होते थे, जिन से लूट की सकल में धन, मिलने की तथा जमीन और व्यापारिक मार्गों के प्रयों की सम्हाय हो नए बंदी थी, राजे स्वसूली के लिए पदाधिकारियों की नियुकती, सामान नताब प्रभावसाली परिवारों की भी सिख्की जाती थी, और प्रया वंसा गुद, बंसा अनुगत होती थी, सैनावी भी ऐसा ही होता था, कई बार राजा की निकट संबंदी इन उर्वि भी हो सकते हैं, लेकिन ये पिसस्तियां हमें बताती हैं, कि सासक खुद को कैसा दर्शाना चाहते थी, मिसाल के लिए सुर्वे, विजय ये उद्धाम के रूमें, ये विद्वान बिन मड़ो द्वारां रची गई थी, जो अकसर पिसासन में मदद करते थी, बात करते हैं, नांग बठ की उपलब्दियां, नांग बठ की उपलब्दियां, कई सासकों ने पिसस्तियों में अपनी उपलब्दियों का बखान किया, आपने पिछली साल गुप्त सासक चंसमुद्ध गुप्त की विसस्ति के बारे में पढ़ा है, संस्कित में लिखी गई गई ग्वा लीजिशाय का एक हिस्षा के राजा उनके आगे तभी धराज़ाई हो गये जब बियराजकुमार थी। उन्होंने कन्यों पिस सच्च पर को बेजित कियylan उन्होंने बंग बंग अनायग गुजरात का हिस्षा मालवाद, मधविद्स का हिस्षा किराद, वनवासी, तुरुस्क, तुरुक, वज, मस, दोनों उत्तरभारत किराज राजाओं को पराजिब किया राजा लोग प्रया ब्रह्मनों को भूमी अनुदान से पुरुस्कित करते थे एताम बत्तों पर अभिलिकित होते थे जो भूमी पाने वाले को दिये जाते थे, चित यह थोड़ा संस्कित और थोड़ा तमिल में लिखा हुआ ताम पत्तों का एक संग्रह जिसमें नौवी सरी में एक सासक के द्वारा दिये गए भूमी अनुदान का उले जिन कडियों में से इपत्त जोड़े हैं उन पर राजसी मोहर लगी है जो यह बतलाने के लिए है कि यह एक पिर्माडिक दस्ता भीज है भूमी के साथ क्या-क्या दिया जाता था यह चोलों के द्वारा दिये गए एक भूमी अनुदान के तमवे बात का एक गांस है हमने मिट्टी की मेड़े बना कर साथी काटेदार जाड़ियां लगा कर भूमी की सीमाओ को चिन्नित कर दिया है इस भूमी पर एक चीज है फल्दार वेक्च, पानी, भूमी, बगीचे और प्लोददान, पेड़ कुए, खुली जगए, चारागाई, एक गां, बावी, चबूतरे, नहरे, खाईया, नदिया, दल्दरी जमी, हौच, अन्नागार, मचलियों के ताला, मदुमक्कियों के च नया दिकारियों द्वारा जुर्माने के तोपर लगाए गए कर बसूल सकता है, पाने के बत्तों पर लगने वाला कर, बुने हुए कपरों पर लगने वाला कर, साथी साथ बाहनों पर लगने वाला कर बसूल सकता है, वह पक्की इंटों से बने, ओपरी माल पर बड़े कमर बनवा सकता है, बरे और छोटे कुए खुदवा सकता है, पेड और कांटिदार जारियां लगवा सकता है, जरूरी हो तो उसे चाहि के लिए नहर बनवा सकता है, उसे यह सुनिश्चित करना चाहिए कि पानफिती बरवाद ना हो, तडवन्दों का निर्माद। बारेवी सदापदी में एक बेहत संस्कित का बिभी रचा गया जिसमें कस्मीर पसासन करने वाले रज्याओं का इतिहास दर्ज है इसे कलहण नामक रजनाकारद्वारा रचा गया कलहण ने अपना बितांत लिखने के लिए सिलाले को दस्तावीजों फित्यक्ष दर्जियों के बढ़नों और पहले की इतिहासों समेत अनेक तरह के सरोतों का इस्तिमाल किया है पिसस्तियों के लेक कौन से भिन वए अक्सर सासकों और उनकी नेतियों के बारे में आलोशनात्मक रोग दिखनाता है इसलिए बाहरवी सदी के लिए यह आसारान गरंत था बात करते हैं धन के लिए यह हो आपने यह गौर्थ किया हुआ कि इनमें से पितेक साथ राजवन सकाथा कोई छित बिसेश था बे दूसरे छित्रों पर भी नियंतर करने का प्रयास करते थे एक बिसेश रूप से वांचनी यह छित था गंगा हड़ाटी में कन्नोज नगर गुर्जर्पितिहार राष्टकूट और पालबंसों के सासक सदियों तक कन्नोज के उपर नियंतर को लेकर आपस में लड़ते रहे चुपी इस लंबी लड़ चली नड़ाई में तीन पक्ष थे इसलिए एक यहासकारों ने प्रयाईन की चर्चा त्री पक्षिये संगस के रूम में किये जैसा कि हमने देखा है कि सासकों ने बड़े मंदरों का निर्माट करवा कर भी अपनी सत्ता और संसादनों का पिदर्शन करने का प्रयास किया इसलिए जब भी एक दूसरे के राज्यों पर आखमण करते थे तो मंदरों को भी अपना निर्शाना बनाते थे जो कभी कभी बहुत अधिक संपन होते थे आप अध्याय पांच में इसके बारे में और अधिक पढ़ेंगे यहीं बात करते हैं सुल्तान अर्वी भासा का सब्दे सुल्तान अपकर अर्वी भासा का सब्दे इसका मतलव होता है सासक सासक को सुल्तान करते हैं अर्वी भासा में अफगालनिस्तान की गजनी का सुल्तान महमूद ऐसे सासकों में से सबसे पिसेते उसने 997 से 1030 तक सासन किया वो अपने नेंतन का वि उस्तर पष्टमी हिस्तितक किया, वो अलगबर हर साल ओह महादीप पर हमला करता था, इसका निसाना थी संपन्न मंदिर, जिसमें गुजरात का सौमनात मंदिर भी सामिल है, महमूद जुद्धन उठा ले आ गया, उसका बहुत बड़ा हिस्सा गजनी में एक ब्रहो साली, रा उसने अलग विर्णी नाम के विर्द्धवान को इस महादीप का लिखा जुठा लिखने का काम सौपा, अरवी में लिखी गई, उनकी किताब उलहिंद, किताब अलहिंद आज भी इतियासकारों के लिए एक महत्पून स्तरोत, अलग विर्णी विर्णी ने इस से तियार कर करने के लिए संस्कित के विद्धवान से परहमज किया, योद करने वाली दूसरे जाजाओं में चाहिवान भी थे, जो बाद में चौहान की रूम में जानेगे, विद्ली और अजमेई के आसपास के चित्रों पर सासन करती थे, उन्होंने पर्ष्चिम और पूर्पी जहां उन्हें गुजरात के चालुकों और पर्ष्चिमी उत्तरपिति इसके गहड़ बालों से टकल लेनी पड़ी, चाहवान नों के सबसे पिसे देशा सकता पितिवी राज तितिये, इसका समय काल राये ग्यारे सो अरुसर्ट से ग्यारे सो बावन बत्त, जिसने सुल्ता पहुम्मद गौरी नामक अफगान सासब को 1191 में तराइन के फ़ष्ट यूद में हराये, लेकिन तराइन के दुस्तिये यूद में दूतरे साल ही हुगा था, 1952 में, उसके हाथों हार गये, तराइन के फ़ष्ट यूद में पित्वीरा तितिये जीत चुपा, तराइन के दुस्तिये यूद में पित्वीरा चौहन की हारवी थी, चोल राच, नजदीक सीखना ले, दक्षन भारत में का सासन था, चालोक, देखकमादित, और के अंतरगत आता था, इसमें एक कलेंग, दक्षन का कलेंग, काक्तिये, बेंगी, चोल, मदुराई, बांडव, इस सब कुछ सहर हैं, कुछ आपके सासर बंद से, बात करते हैं, औरे यूद सितन जावुर्दा, चोल बंद संतावरा कैसे आया, काबिरी डिल्टा में, मुटरियार नाम सिपिसित, एक छोटे से मुखिया परिवार की सत्ता थी, विकांची पुराम के पल्लम, राजाओं के कुछ ने, नौवी सिदी के मत में, मुट्तिरी आरों कुखरा कर, इस टेटा को कज़ा करें, जमाया, उसने वहां तान जावुर्द, सहरोन, नीसम, सुमसूजनी, डेवी का मंदिर बनवाया, विजयालय के उत्तरादिकारियों ने पढ़ोसी इलाकों को जीता, और उसका र और बल्लो की राके इस राजन का हिस्सा पना ली गए, राज, राजपितम, जो सबसे सकती साली चोल सासक माना जाता है, नौसो पचासी में राजा बना, कौन राज, राज, पितम, और उसी ने इन में से जानदातर चित्रों पर अपन नेंतन का विर्स्तार किया, उसने समर जारी रखा, और उसने गंगाहाटी, स्रीलंका, तद दच्छन पूर्वेशिया के देशों पर हमला भी किया, इन अभियानों के लिए उसने एक जलसेना भी बनाई थी, बात करते हैं बाप्वे मंदिर और कास मूर्थियां, राज, राज, और राजन पितम द्वारां कि याद रखना है, तंजावर और गंगई कोंड चूलपुरां के मंदिर किसने बनवाई थी, राज और राजन पितम द्वारां, चूल मंदिर अक्सर अपने आसपास बिक्सित होने वाले बस्तियों के केंद बन गई, यह सिर्फ बहत्पाधन के केंद थी, यह मंदिर सासक और अनलोगों द्वारां डी गई भूमी से भी संपन हो गए थी, इस भूमी की उपर उन सारे विसेशकों का निर्वाहर करने में खैच होती थी, जो मंदिर के आसपास रहती, और उनके लिए काम करती थी, पुरोहित, मालाकार, वावर्ची, महितर, यह आपका संगीतकार, नलतक इत्याली, दूसरे सब्तों में हम लोग कहें, तो मंदिर सर्फ पूजा, अराधना की स्थान नहीं थे, वे आर्थिक, सामाजिक, सांतकिते, जीवन के कैंद भी थे, मंदिरों के साथ जुड़े, कोई सिल्पों में सबसे विस्ष्ट था, कास इतिमा बनाने का काम, च पुछ पितमा भक्तों की भी बनाएगी, यह है आपका गंगई कोट, कोंड चोलपुरम का मंदिर, छत जिस तरह से करम सा पतली होती गई है, उस पर गौर करें, बाहरी दीवारों को सजाने के लिए, पत्थर की जो पितमाय अलंकित की गई है, उन्हें भी रूप, देखें बात करते हैं किर्सी और सिचाई, चुलों की कई उटवदियों में किर्सी में हुए, नए विकास के मात्यम से संभव भी, मांचित दो में देखाते हैं, गौर कीजिए कि काविरी नदी बंगाल की काड़ी में, मिलने से पहले कई छोटी-छोटी साखाओं में बढ़ जाती इस साखाएं बार-बार पानी उलेचती हैं, जिसे किनावरों पर उपजाव मिट्टी जमा होती रहती हैं, साखाओं का पानी किर्सी मिसेस ता चावल की खेती के लिए आवसक आदेता भी मुया कराता हैं हागला की तमिलाडू के दूसरे सोमें किर्सी पहली ही विक्सित हो चुकी थी, पर पाचवी या चटी सदी में आकरी इस इलाके में बढ़े परमाने पर खेती सुरू हो बाई, कुछ इलाकों में जंगलों को उसाप किया जाना था, कुछ दूसरे इलाकों में जमीन को समतल किया जाना था, डेल्टा छेत्रों में बाड़ को रोकने के लिए तटवंद बनाया जाने थी, पानी को खेतों तक ले जाने के लिए नहरों का निर्वार होना था, कई छेत्रों में एक साल में दो फसलें उगाई जाती थी, या पकि एक चोल कांस्ट पित भाए, कितनी पादाने के साथ इसे अलंकित किया गया है, जित्त माच में आपको नभी सतापती है, तमिलाडू का एक चल्दवार है, होज से नदी की साखाओं में पानी के प्रवाय को इसके जरिये नियंतित किया जाता है, इस पानी से केद सीचे जाते थे, जल्दवार पारंपरी रू पादा है, जो आमतोर पर पानी के इसतर को नियंतित और नदियों और नैरों में जल्द प्रवार को संचालित करता था, कई जगों पर फसलों के सचाई किन्तिम रूफ से करना जरूरी था, सचाई के लिए कई पग्दितियों आपनाई गई थी, कुछ लाकों में व्यक्ष को दे गई, कुछ अन्य जगरों में वारिस के पानी को एकटा करने के लिए विसाद सर्ववार बनाएगे, इसमार रहे की, याद रहे कि सचाई के काम हैं, यह उजना की जरूरत है, जैसे सरम और संसाधनों को विवस्तित करना, इन कामों की देखरे करना, और यह तर करना क की पानी का बटवारा कैसे किया जा, जैना तर नए सासकों द्वारा, साथी साथ गाउं में रहने वाले लोगों ने इन गती विदियों में सक्रिय रूप से दिर्चस्वी दिखाई, समराज्य का पिसासन, पिसासन किस पेकार के संग ठिक था, किसानों की वस्तियां जो और कहलाती थी, किसानों की वस्तियां क्या कहलाती थी, और सिंचित खेती के साथ सब बहुत संब्द्ध हो गई थी, इस तरह के गाउं के समोग को अम लोगों नाडू का जाता था इस समय, ग्राम परिशत और नाडू नियाय करने और कर बसूलने जैसे कई सासकी यह कार करते थ किसानों को केंद्री ये चोल सरकार की देखरिक में नाडू के कामकार में अच्छा खासा नियंत्र हासिन था, उनमें से कई धनी भूस्वामियों को चोल राजाओं ने, सम्मान के रूम में मोबेंद, वेलन, तेन राजाओं को अपनी सेवाएं पिदान करने वाला, वेलन यार वेलन या किसान कार, अर यार पिधान जैसी उपादियां दियं और उन्हें केंद्र में मत्कों राज़किये पद्ध संथि, भूमी के पेकार की, भूमी कितने पेकार की थी समय? चोल अभी लेकों में भूमी की विवेण फुटियों का वह लेक में थता है, वेलन बग ब्रह्मादेव ब्रह्मणों को उफार में दी गई भूमी कहला थी सालागो किसी विद्ध्याले के रख रखावी के लिए देवदान तुरू तुरू नम डखनी या आपकी मंद्रियों को उफार में दी गई भूमी थी पली चन्दम भूमी जैन संस्थानों को दान में दी गई भूमी थी आपके हमने देखा है कि ब्रह्मणों को समय समय पर भूमी अनदान या ब्रह्मा देव पराप्त हुआ फर्यडाम तवरू कावेरी घाटी और दच्छिन भारत के दूसरे हिस्व में देरों ब्रह्मण बस् पूर्व काम करती थी इनके नेड़े सिलालेकों में प्रया मंदिरों की पत्तर की देवारों पर वेवरे बाहर दरच किये जाती थी नगरम की नाम से ग्यात व्यापारीं के संग भी अक्सर सहरों में पिसासनिक का संपादी करती थी तमिलानों के चिंगल पुट जले के उत मीचौ मंत्रों इत्यारी की देव्येक के लिए सवह में वीने की संतिया हूं पॉते इनमें सदस्ता के लिए जो लोग ययोग होते थी उनके नाम ताल पथ की छोटी टिक्टों दिक nag Balance कर देब मिटी के बरतर में रकित दिया जाती और किसी छोटे पहल शमती के लिए एक क प्रिकट निकालने के लिए कहा जाते हो। बात करते हैं अवलेखों और लिकित सामगे। उत्तर मिरूर अवलेग के इसाथ सभा की सदस्ता, सभा की सदस्ता के लिए एकछत लोगों को ऐसी भूमी का स्वामी होना चाहिए, जहां से भूरा जिस बसूला जाता है, उनके पास अपना घर होना चाहिए, उनकी उमन 35 से 70 की बीच होना चाहिए, उन्हें वेदों का ग्यान होना चाहिए, उन्हें पिसासनिक मामलों की अच्छी जानकारी होना चाहिए, और इमानदार होना चाहिए, यदि कोई पिछले तीन सालों में किसी सम्ती का सदस रहाओ, तो वह एक किसी और संथी का सदसदा नहीं बन सकता है, जिसने अपने उपने संबंदियों के खात्ते में जमाश में नहीं कराई और चुनाव नहीं लड़ सकता था अवलेकॉण में राजाओं और सक्ठी संपनपोलसों के बारे में जानकरी मिलती है। लेकिन यह जानना खासा मुस्किल है कि साधान मड़तों और ओड़तों का जीवन इस राज में कैसा था 12. सताबदी की तमिल किर्थी पेरिया पूर्ण से एक उद्रण लिया गया अड़नूर की सरहदों पर फूस की पुरानी छाजनों वाली छोटी छोटी जोपनियों से अंटा पड़ा पुलाया एक ऐसा समूर जिसे बनमड बिलाल पितिष्ट समाज के बाहर मान दे लोगां का एक छोटा सा पुर्वा था जिसमें ओचे किसम के फेसों में लगी खितिया मजदूर रहते थे चमडे की पट्ट्टियों से घरेव हुए जोपड़ियों के आतों में छोटे मुर्गे मुर्गी ओक जौन्डों में घुमते रहते थे गहरे रंग के बच्चे जो काले लोई के कंगन पहिने हुए उती चोटे पिल्लों को उठाये मारूत पेड़ों की छाया में मजदूरी दूरीनी नैप ने बच्चे वो चमड़े की अप्चादर पर सुला दिया आमके पेड़ भी थे जिनके साखाओं पर नगाड़े लटके हुए थे नारियर की पेड़ों की नीचे जमीन में बने छोटे गड़ों में छोटे सरोवाली कुथियां पिल्लों को दूद पिलाने के बाद लेटी हुई थे लाल कली की बारे मुर्वों ने ओ फटने से पहले तगड़े पुलयार पुलाया कवः उचने को दिन के काम पर जाने की हांक लगाती हुए बाग दिती दानकूर्ती लहरदार वालो वाली पुलाया इस्तिरियों के गानों की आवाद रोजाना कांजी बेक्च की छाया में फैलती थी तो यह थाप का उत्तर में रूर अपले का कुछ उत्रण उसमें लिखा कुछ पाप्च तांग बलस के युग का चीन में तांग राजवंस के तहथ एक सामान समराज स्थाफित हुए जो लगत तीन सो बसुन तब साथ भी सी दसवी स्तिय तक सत्ता मेरा इसकी रातानी सियान दुनिया के सबसे बड़े नहरों में से एग थी जहां तुरकी इरान बाहर थीये जापानी और कोरिया ही आया करते हैं तांगी समराज परिक्षा के मात्यम से निवती की नोकर साही द्वारा फिसासित होता था इन परिक्षाओ में हरे शुक बैक्ती बैठ सकता था अधी कारें हो कि चैन की बेवस्ता कुछ बदलाओ के साथ 1911 तक कायम रही बारतियों महादी में पिछल बेवस्ताओं में से या बेवस्ता किन मायनों में बेखने की यह था आपका दूसरा चेप्टर इसके लिए कुछ आपके अभयास के लिए कुश्टन दियेगा है देख लिए ना ठीक पीडिएप डाउनलोड कर लेए ना टेलीगरम पर डाल दीथी तो इसमें हम लोगों ने क्या देखा सामंत देख लिया है मंदर देखा नाडू देखा है सभा देखा है यह क्या होती है देख लिए अंगले चेप्टर में हमारा तीसरा चेप्टर हुगा दिल्ली के सुद्दान क्या होगा दिल्ली के सुद्दानों के वारे में बात करेंग हम लोग बात कर रहे थे LTERT कप्छा साथ भी की हमारे अतीत के नाम से जो आपकी सेकंड बुक है उसके बारे में हम लोग बात देख कर रहे हैं हमारा अतीत भाग दो तो इसमें अभी तक हम लोग दो चप्टर आपके खतम कर चुपें दूसरा चप्टर था आपके नए राज और उनकी राजा अब बात करेंगे हम दो दिल्ली के सुल्तानों के बारे में दिल्ली के सुल्तान देखने याद रखिए इसे कहानी की तरह हरवार में यही बोलता हूं कहानी की तरह पढ़िए पर सुनिए क्योंकि मुझे खुर नहीं फिर दो बार बढ़ेंगे आराम से समझ में आ जाए आपको रटना थोड़ी है कोई आपको एक बेस केलियर करना है बेस बनाना और निकल जाना बस हमने अध्यादो में देखा है कि कावेरी टेटा जैसे छित बड़े राज्यों के केंद बन गए थे क्या आपने गौर किया कि अध्यादो में ऐसी किसी राज्य का जिक्र नहीं है जिसके रादानी दिली रही हो इसकी वज़ाए यह है कि दिली मत्पून सहरी बाहरवी पहले टॉमर राजपूतों के काल में दिली किस समराज की रादा नीए बारवी सत्ती के मत्त में तोमरों को अजमेड चोहन जिन्हें चामान नाम से भी जाना जाता है ने पराष्ट पिया तोमरों चोहनों की राज में भी दिली वाडिज्ची का एक मत्पून केंध बन गय जिन्होंने अनेक मंद्रों का निर्मार करवाया, यहां देली वाल कहे जाने वाले सिक्के भी ढ़ाले जाते थे, जो काफी पिचमिन में थी। 13 सदी के आरम में दिल्ली सल्तनत की इस्तापना हुई, उसके साथ साथ दिल्ली एक ऐसी रातानी में बदल गया है, जिसका नेंतन इस महादीब के बहुत बड़े चित पर फैला था, तालिका एक में, यह आपकी तालिका एक तुमर बंस, राजपूर, चोहन, तारंबई, तु मलक बंस, सियद बंस और रोधी बंस, तालिका एक मार प्रसे नज़र डाला है, वह पांच बंसों की पहचान की है, जिनके मिलकर दिल्ली की सल्तनत बनी है, जिनके जिस अलाके में हम आज दिल्ली के नाम से जानते हैं, वहाँ इन सुल्तानों नेक नगर बसाई, मांचे ते को देखकर, दिल्ली एक वहना स्री और जहां बनाय को पहचाना, तो यह आपकी फिरोजा बाद, फिरोज साह कोटला, होज घास, खास, सीरी, जहां बनाय दिल्ली एक वहना को तमीना रहां, होज ए सुद्दानी, तुबला का बाद, आदल साहन, यह उमना नदिये, गुजर दिल्ली की पास से, कि दिल्ली के सास्कों को दीखती हैं लोग, राजपूत बंस तक, इसमें अनंगपाल, आरमवी, बारवी, सतार्ती, सुल, 1150, 1130 से, 1115 तक, चोहान की बात करें, तो 1165 से, 1152 वेतर, पितवीराच चोहन में, 1175 से, 1152 वेतर, तुर्की सास्कों की बात करें, तो 1206 से, 1290, इसमें कुतुर बुद्दीन हेवा, 1206 से, 1210, समसुद्दीन इलतुतमिस, 1210 से, 1230, रजिया, 1230 से, 1240, ग्यासुद्दीन बलवन, 1266 से, 1287, इसे गुलाम बंस भी कहते हैं, तिक, इनमें, यह पांच से, मुख थे, गुलाम बंस, खिली बंस, तुबलक बंस, सेद बंस, और लोदी बंस, खिली बंस था आपका, 1290 से, 1230 तक, जलालुद्दीन खिली इसमें हुगा, 1290 से, 1296 तक रह, अलाव दीन खिली, 1296 से, 1316 तक रह, तुबलक बंस में हुगा, यह आपका, 1320 से, 1414 तक चला, ग्यासुद्दीन तुबलक हुगा इसमें, इसका समय रहा है, 1320 से, 1340, मुहम्मत तुगलद, 1324 से, 1391, रोसाय तुगलद, 1359 से, sorry, 1359 से, 1358 से, फिर आपका, आता है, सियद बंस, इसमें प्रमुख था, खिली था, 1414 से, 1421 तक, लेकिन यह चला है, सियद बंस कब तक रहा, 1414 से, 1459 तक, फिर आता है, आता है आपका, रोस, दीनस, यह, 1459 से, पानी पत के, पिथा मेर्द तक, इसमें बहलो लोदी, 1459 से, 1459 तक रहा है, यह आपका, इल्दुत में सकमक वरा है, देखे, यह आपका, अलाई दरवाजा है, यह आपका दिली, फिर उसाय तुगलद, कमक वरा है, दिली के सुल्तानों के बारे में जानकारी कैसे, हलाकि अवलेक सिक्कों और इस्थापत, बहवन निर्माड कला की मत्यम से, कापी सूचना मिलती है, मगर और भी मत्कों, बे इतिहास उतारी, एक बचन, तवारी, बहुवचन, जो सुल्तानों के सासनकाल में, पिसासन की भा आसा हार्षी में लेके गए, यह आपकी पानडूलीपी है, पानडूलीपी तैयार करने के चार चरण के, काविद तैयार करना, लेकनकाल, महत्वून सब्दों और अनक्षेदों की और ध्यान आकवर्षित करने के लिए, सौनिक को पगला कर उनका पयोग करना, जिल्द तै युगहटनाओं का बड़न भी करते थे उस सास्कों को पिसासन संबंदी सलावीत देते थे वे नयाय संगर सासन के महत पर बल देते थे नयाय चक तेरेवी सदी के इतिहातकार हक ए मुदबीर ने लिखाए कि राजा का काम सैनकों के बिना नहीं चल सकता है सैनक बेतन के बिना नहीं जी सकते बेतन आता है किसानों से एकति के राजस से मगर किसान भी राजस तभी चुका सकेंगे जब एक को साल और पिसन हो ऐसा तभी हो सकता है जब राजा नयाय और इमानदार पिसासन को बढ़ावा दूँ एक कुछ और बात में दियान में रखें तवारी के लेकों लेकक नगरों में बैसे इसको बिल्ली में रहते थे गाउं में भी साथ ही कभी रहते थे वियकतर अपने दिहास सुल्तानों के लिए उनसे डेह सारे नाम एकरान पाने की आसाथ में लिखा करके थी ये लेकर अक्सर सास्कों को जनम सिद्ध अधिकार और लिंग बेद पर आधारी आधर समाज विवस्ता बनाये रखने की सलाय देते थे उनके विचारों से सारे लोग समद सहमत नहीं दोदेते बात करते हैं जनम सिद्ध अधिकार ये जनम के आधार पर विशेष अधिकार का दावा, उधारण के लिए लोग मानते थी कुलीन बैक्तियों को कुछ खास परिवारों में जम लेने के कारण सासन करने का अधिकार बिरासत में मिलता है जो भी आपकी बुक्स हैं, C, R, T, आपको इसलिए सलाय दे जाती है, बेस करने के लिए अब देखिये यहाँ जनम सिद्ध अधिकारी की परिवासा दी गई है, एक लायन, जनम के आधार पर विशेष अधिकार को, हम लोगों जनम सिद्ध अधिकार कह लिए लिंग बेर, इस इस इस्तिरियों की तुल्हा में सरेश्ट होती है, सन 1234 में सुल्तान एक तुतमिस की बेटी, रजिया सिंगासन, रजिया सुल्तान सिंगासन पर बेटी, उस एक के लिए तिहास का मिनेहाज ये सरोज ने सुईकार किया, कि वह अपने सभी भाईयों से अधिक योग और सक् करने की कोशिसों पिसन नहीं थे, सन 1240 में उसे सिंगासन से हटा दिया गए, रजिया के बारे में मिनहाज ये सराज के बिचार, मिनहाज ये सिराज का सोचना था कि इस सोर ने जो आदर समार विवस्ता बनाई, उसके अंसार इस्तिरियों और भरसों के एदिया होना चुंकि मर्दों की सूची में नहीं आता है, इसलिए इतिनी सांदार खोगियों से भी उसे आखेर हासिल क्या दो रजिया ने अपने अवलेखों और सिक्कों पर अंकित करवाये की हुए सुल्तान, इल्तुतमिस की बेटी थी, आधुनिक आंधपिदेश के वारंगल छित में किसी समय काक्ति अवंस का राजी था, उस वंस की राजी रोदंबा देवी, बारे सो बासट से, बारे सो नवास की बेवहार से प्रजिया का विवार बिल्कुल विप्रीद था, रुदंबा देवी ने अपने अवलेखों में अपना नाम पुरसों जैसा लिखवा कर अपने पुरस होने का ध्रम पैदा किया था, एक और महला सासक्ति कस्मीन की रानी दिद्धा, नो सो अस्टी से एक जा सहर से समराजत, रहा का दिल्ली का मुख केंद, इसमें काज कोट, मुल्तान देवल, कासली, बदायू, कोल, गौलियर, रलतमोर, बनारसवद, लखनोर्थी, तेरह सीवी सताफदी के आरमड़ बर्सों में दिल्ली के सुत्तानों का ससन, गेरीचनों रक्चक सेनकों की टुकडियों की निवास के लिए बने मजबूत के लिवन, सहरों से परेशायधी कभी थेलाओ, सहरों से समद्द लेकिन उनसे दूर भीतरी के देशों पर उनका न इंतर ना के बराबरते हैं, इसलिए उन्हें आवस्तक समद्द रसद आधी के लिए व्यापार, कर्द या लूट मार परी निर्वर रहना परते हैं, बीतरी के देश कहते हैं, किसी सहर या बंदरगार के आसपास के लागे, जो उस सहर के लिए बस्तूओं और सेवाओं के कूरती करें, उसे हम लोग बीतरे के देशका है थी, ग्यरीसन सहर, कि लेवन्द बसाव जांसनिक रहती थे, उसे क्या कहते थे, ग्यरीसन सहर, डिली से सुदूर, बंगाल और सिंद को कि ग्यरीसन सहरों का नेंतर बहुत कठिन था, बगाबद और योद्ध यहां था कि खर पड़के नाजुक सूत भिन्न चन्न हो जाते थे। साय सासन को अफ़गानिस्तान से आने वाले हमलावरों उन सूबेदारों से बरावर चनोती मिलती रहती थे जो जरासी कमजोरी का आभास मिलती ही दिद्रोग अपजन्डा खड़ा कर देते थे। इने चनोतीयों के चलते सल्टनत बड़ी मुश्कर से किसी तरह अपने आपको बचाय होई थी। इसका संस्थापन ग्यासुद्दीन वलवन के सासनकाल में हुआ और इसका विश्तार अलावदीन के लिए खल्जी और मुम्मत तोगलक के सासनकाल में हुआ। सल्टनत की भीत्री सिमाओं में जो अभियाद चले उनका लक्षता गेरी संसहरों की पेश्टभूनी में इस तरह भीत्री छेत्रों की इस्तिति को मजबूत करना। इन अभित्यानों के तरहन गंगा यमना के द्वात से जंगलों को साब कर दिया गया। और सेकारी संग्राफों उसना चारवाहों को उनके परियाबास से ख़देड दिया गए वो जमीन किसानों को दे दी गई और किर्सी कायों को पुरहसाहन दिया गए ब्यापार मारवों फी सुरक्षा और चेत्रीय ब्यापार की उन्नती की खाते नई के लिए गरीसिन सहर और सहर बनाए बसाएगे दूसरा विष्टा सल्तनत की बाहरी सीमा पर हुआ अलावदीन खल्जी के सासनकाल में दच्छिन भारत को लक्षे खरके सैनी का बियान सुरूं किये और ये अभियान मुगल मुहम्मद दुगलक के समय में अपनी चरम सीमा पर पहुँचे इन अभियानों में सल्तनत की सैनाओं ने हाती बोड़े गुलाम और मूलवान दातूं अपने कप्चे में यही दिली सल्तनत की सैनाओं की सुर्वार अपेक्चा कित कमजूर थी मगर डेड़ सो वर्स बार मुहम्मद दुगलक के राजकाल के अंतर इस उम्हादी का एक विसालचित इसके एउद अभियान के अंतर आ चुका था इसने सत्रियों की सैनाओं को प्रास्त किया और सहरों पर कप्जा किया इसके सुविदार और पिसासक मुकत्मों में हैसलिस सुनाते थे साथ ही किसानों से करवसूल करते थे लेकिन इतने विसालचित पर इनका नेंतर किसी सीमा तक और कितना फिवारी था किसके हैं अलावदीन के लिएगा दर्चन बारत पर अभियान है ये दिल्ली होगी राख गुजरात पर बाराइशन निन्यारवे चित्रोड तेराइशोतीन रर्तमबोर तेराइशोतीन मांडू देवगरी के यालो वारंगल कडाव ओसल काथिये तंजागों द्वाल समुद्रम मदूबे बांगल ये आपकी सेने का भियान थे चित्रोड ये आपकी मस्जिद 12 सदी के आखरी दसक में बनी कुबबत अल इसलाम मस्जिद तता उनकी मीरान यह जावा मस्जिद इल्ली के सुल्दानों द्वारा बनाएगे सबसे पहले सहर में इस जित्रोड इंतिहास में सहर को देली एक वहना पुराना सहर कहा गया है इस मस्जिद का इल्दुत और अल जो सान्य तुगलग द्वारा बनवाई गयी थी मस्जिद यह अर्भी सब्दे मस्जिद आपका अर्भी सब्दे जिसका सब्दे तरह अर्थ है ऐसा इस्तान जिसम जहां मुसल्मान अल्ला की आज़दार सजदा गोड़ने और माता टिक कर करते हैं जामा मस्जिद यह मस्जिद एजामी वह एफ मस्जिद होती है जहां अनेक मुसल्मान एकतित होकर साथ साथ नवाज बढ़ते हैं नवाज की रसम के लिए सारे नवाजीयों में सबसेद एक सम्मानी अविद्वान और उसको इमाम या नेता की रूम में चुना जाता था इमाम सुक्वार की नवाज की दोरान धरुदेश खुतबा भी देता था नवाज की दोरान मुसल्मान मक्का की तरफ मुह करके पड़े होते हैं भारत में मक्का पश्यम की ओर पढ़ता हैं मक्का की ओर तिसा को किवला कहलता है अब देखिए इसमें कितने सब्दों की परिवास आपको पता चल गई मस्जित आपका अर्वी सब्द हैं जिसका साब्दी करते हैं ऐसा इस्थान जहां मुसल्मान अल्ला की आराधना में सजदा गोटने तता माता टेक करते हैं जामा मस्जित वह मस्जित होती है जहां अनेक मुसल्मान इकतित होकर साथ साथ नवाज पढ़ते हैं नवाज की रसम के लिए सारे नवाजियों में से सबसे अधिक सम्मानिय और विद्वान उरुष को इमाम कहते हैं, इनका निदाप के रूम में चुना जाता है। इमाम सुकबार को नवाज की दौरान धर्म उपदेश जिसे खुतबा भी कहते हैं पढ़ता है। नवाज की दौरान मुसल्वान मक्का की तरफ मुएकर के खड़े होते हैं। बारत में मक्का पश्चिम की वूर पढ़ता है। मक्का की वूर दिशा को के विला कहा जाते हैं। चित तीन बेगमपुरी मस्जिद या मुहमद तुगलक के सास राजकाल में दिल्ली में उसकी नई रादानी जहां बनाए विसकी सरण रिस्तली की मुख मस्जिद के तोर पर बनाए गी थी। दिल्ली के सुल्तानों ने सारे उम्मादी की अनेक सहरों में मस्जिदें बनवाई इससे उनकी मसल्बान और इसलाम की रख्चक होने के दावे को बल मिलता थी। समान, आचार सहिता और आश्था का पालन करने वाले सिद्धालियों के परवपर एक समुधाय से जुड़े होने यह आपका मौट की मस्जिद सिकंदल लोदी के सासन कल में उसके मंतरी द्वारा परवाई गी थी। समुधाय से जुड़े होने के बहुत उत्पंद करने भी मर्चितों सहाइक थी। एक समुधाय का होने के बहुत को प्रवल करना जरूरी था क्योंकि मुसल्मान अनेट बेन बेन पिकार की पिष्ट मुमियों से आतो थी। यह आपका जमाली कमाली की मर्चित 1520 के दसक में के आखरी दिनों में बनवाई दिए। अब बात कलते हैं खल्जी और तुगलक बंच के अंतर के पिसासन वो समेकन नजदीक से एक नज़र। दिल्ली सल्तनत जैसे विसाल समराज की समेकन के लिए विस्वसनिये सुविदारों तथां पिसासकों की दिरूरत थी। दिल्ली के आरमीक सुल्टान विसेश कर निलतुत में सामनतों और जमीदारों की स्थाम पर अपने विसेश गुलामों को सुवेदार निव्ट करना अधिक पसंद कर देती। इन गुलामों को फालती में बंदगा कहा जाता था। तथा इन एक सैनेक सेवा के लिए खरीदा जाता था। उन्हें राजी के कुछ बहुत ही महत्वूर राजनितिक पदों पर काम करने के लिए बड़ी सावधानी से प्रिसिक्षित किया जाता था। बिचू की पूरी तरह अपने मालिक पर निर्वर होते थे। इसलिए सुल्टान भी विश्वास करके उन पर निर्वर हो सकते थे। बेटों से बढ़कर गुलाम होता थे। सुल्टानों को सलाय दी जाती थी कि जिस गुलाम को हमने पाला पूसा है और आंगे बढ़ा है। उसकी आमें देखवाल करनी चाहिए क्योंकि तकदीर अच्छी हो तभी पूरी जिंदगी में कभी-कभी योग और अनुभवी गुलाम मिलता है। बुद्धी मानों को कहना था कि योग और अनुभवी गुलाम बिटे से बढ़कर होता है। आस्तरित जो किसी एन बैक्ती किस नरक्षन में रहता हो उस पर रहता हो उस पर निर्वर हो उसे हम लोग आस्तरित कहते हैं। चोटे-चोटे पॉइंट पर में परिवासा हैं जो दी गही हैं उन्हें आपको देख लेना है मतलब आपको बेस पता चल जाए या कि आस्तरित की परिवासा क्या होती है। खल जी तोगलब सासक बंदगा का इस्तिमाल करते रहें उस साथ ही अपने पर आस्तरित निम्र बरण के लोगों को भी उचे राजनतिक पदों पर बैठाती रहें। ऐसे लोगों को सेनापती और सुवेदार जैसे पत दिये जलते थी। लेकिन इससे राजनतिक आस्तर भी आस्तिता भी पैदा होने ले। गुलाम और आस्तरित अपने मालिकों और सरक्षों को के पिती तुबफादा रहते थे मगर उनके उत्तरादिकारी के पिती नहीं। नए सुल्दानों के अपने नोकर होते थे। हलत वरूप किसी नए सासक के सिंगासन पर बैठते ही तो यह नए उपढ़ाने सद्दारों के वीज़ टकराहट शुरू हो जाती थे। सुल्दानों द्वारा निचले तपके के लोगों को सरक्षन दिये जाने के कारण उचबरक के कही लोगों को गहरा दक्का भी लगता था। और थार्सी तवारी के लेखों ने निचले खांदान के लोगों को उंचे पत पर बैठाने के लिए दिल्ली सुल्टानों की आलोजना भी किये। सुल्टान मुहम्मद तुगलक के अधिकारी जन्द। सुल्टान मुहम्मद तुगलक ने अचीज, खुमार, नामक कलाल, सराबनाने और बेंचने वाला, फिरूक, हज्जाम, नामक नाई, मनकात, तबबात, नमक, नामक बावर्ची, लट्टा, तथा पीरा नामक मालियों को उंचे पिसासने पदों पर बैठाय था। चोदरवी सदापदी के मद्दे के इतिहासकार जियापदीन बर्नी ने इन निवतियों का उल्लेक सुल्टान के राजने ते विवेक के नास और सासन करने की आचंता के उधारन के रूम में देखा है। पहले वाले सुल्टानों की तरह खलजी और दुखलग सासकों ने भी सेना नायकों को भिन भिन आकार के इलागों के सुविदार की रूम में नियुकति किया। मुक्ति अपने एलाखों से राजस की वसूली किया करते थे राजस के रूम में मिली रकम से ही बे अपने सेनकों को तनक्वाय देते थे मुक्ति लोगों पर काभू रखने का सब सित्रवावी तरीका यह था कि उनका पद्बंस परंपरा से ना चले और उन्हें कोई भी एकतार थोड़े समय थोड़े समय के लिए ही मिले जिसके बाद उनका इस थाना अंत्रन कर दिया जादी सुल्दान अलाउदिन खिलजी और मुहम्मद तुगलक के सासनकाल के में नौकरी के इन कट्खोर नीमों का बड़ी सक्ति से पालन होता था है मुक्ति लोगों द्वारे एकत्तित किये जगे राजस की रखम का एसाथ लेने की राज़द्वारा लेखा अधिकारी निउप किये जागता है इस बात का दियान रखा जाता है कि मुक्ति, राज़द्वारा, निर्धारत, करही, बसूलें और तैसंख्या की अनुसार सेंडे करें जब दिल्ली के सुल्टान सहरों से दूर आंत्रे किलाखों को भी अपने अधिकार में ले आए तो उन्होंने भूमी के स्वामीन, सामंतों और अमीर जमीदारों को भी अपनी सत्ता की आंगे चुकने को बाद कर दिया अलावतीन खिल्जी के सातनकाल में भूराजिस किनेदारं बसूली की कार को राज़द्वने नियंतर में ले आया इस्थानिय सामंतों से कर लगाने का दिकार छिल लिया गया बलकि स्वयम उन्हें भी कर चुकाने को बाद किया गया सुल्तान की पिसास को उन्हें जमीन की पैदमाइस की और इसका हिसा बड़ी सावधानी से रखा कुछ पुराने सामन्त और जमीदार राजस्त के निधारन और बसूली अधिकार की रूम में सल्टनत की नौकरी करने लेगी वो समय तीन तरहेटी करत थे केसी पर जिसे हम लोग खराज कर कहा जाता था जो किसानों की उपज का लगवग पचास की तीसत होता फिर आपका मवेसियों पर कर और घरों पर यह याद रखना जरूरी है कि वो महादिक का काफी बड़ा जिसा दिल्ली के सुद्दानों के अधिकार से बाहर ही था दिल्ली से बंगाल जैसे सुदूर बनांतों खणिये था कठिन था दच्छन वाराज की विजय के तुरंत बाद की हुआ पूरा चित फिर से सुतन्त हो जा गया था यहां तक कि गंगा के मैदानी इलाके में हुए गने जंगलों बाले चित्र थे जिनमें पैठने ने में अच्छन थे इस्थानी सर्दारों ने इन चित्रों में अपना साथन जमा लिया था अलावदीन खजी और मुहमत तुबलग यह इन इलाकों पर जोड जबर्जस्ती अपना अधिकार जमा तो लेते थे पर वह अधिकार का कुछ ही सवाय तक रह पाता था सर्दारों की क्लेवंदी अफीकी देश मुरकुक से चौदरवी सिरी में भारत आयल यात्री इमने बतूता ने बतलाये कि सर्दार कभी-कभी चट्टानी उबढखावर पहाड़ी अलाकों में क्लेव बनाकर रहते थे कभी-कभी बास के जुर्मोटों में भारत में बास पोला नहीं होता था या बहुत बढ़ा होता था इसके अलग-अलग हिस्से आपस में इस तरह से गुत्य होते थे कि उन पर आपका भी असर नहीं होता था विक फुल मिलाकर बहुत ही मजबूत होते थे सरदार एंजल जंगलों में रहते थे जो इनके लिए किले की प्राचिय का काम कर देते थे इस दीवार के घिरे के घिरे में ही उनकी मविस्ति और असल रहते थे अंदर ही पानी में उपलद रहता था अर्था तो वहां इकत्त प्रितुगा बर्सा का जल इसलिए उन्हें प्रवल बलसाली सेनाओं के बिना हराया नहीं जा सकता था ये सेनाय जंगल में घुसकर खास्तोर बड़ से त्यार किये और जादुनों से बासों को कार्ट्स डालती हुआ बात करते हैं चंगेज खां के नेतुत्त में मंगोलों इसके सीख बाद ही दिल्ली सल्तनत को उनका धावा जिलना पड़ा अलाउद्दीन खल्जी और मुम्मद तुगलक के सासनकालों के आरम में दिल्ली पर मंगोलों के धावे बढ़ गए इससे मजबूर होकर दोनों ही सल्तानों को एक विसाल स्थानिये सेना करनी करी इतनी व आएए देखते हैं कि दोनों सल्तनों ने इस चनोती का सामना कैसे किया अलाउद्दीन खल्जी और मुम्मद तुगलक के दिल्ली पर दो बार हम लेगे बारे सोनन जान गए या तेरे सोमे तो दूसरा बारे सो दोसरी बारे सो तीन में इनका सामना करने के लिए अलाउद्दीन खल्जी ने एक इस्थाई सेना खड़ी ते अलाउद्दीन खल्जी ने अपने सेनकों के लिए सीरी नमक एक नया गैरीशन सहर बनाया सैनकों के पेड़ भानने की समस्या गो गंगा यमना की बीच की भूमी से करके रूम में खेदी की पैदाबार एकट्री करके हल किया गया किसानों की प्यदाबार का पचास पिदी सत इस्था करके तोर पर तए किया गया सैनिकों को बेतन भी देना होता था अलावतीन नहीं सैनिकों को इत्ता के स्थान पर नगत बेतन देना तए किया सैनिक अपना आवसक सामन दिल्ली के ब्यापारीं से खरीगते थे और यह असंका तक थी कि ब्यापारी अपनी चीज़ें की कीमितें बढ़ा दी इसे रोकने के लिए अलाउद्दीन ने दिल्ली में चीज़ों की कीमतों पर नियंतन लागू किया अफसर बड़ी सावधानी से कीमतों का सर्विट्चन करते थी जो ब्यापारी निच्चित दरों का उलगन कर देती उन्हें सजावी मिलती थी अलाउद्दीन के पिसासनिक कदम काफी सफल रही इतियास कारों ने कीमतों में कमी और बाजार में वस्तूं की को सलता से आपूर्थी के लिए उसके सासनिकाल की बहुत पिसंचा किये अलाउद्दीन के सासनिकाल की मंगोल आकमर की खत्रेका भी उसने सफलता पोगा सामना किये अब बात करते हैं लोग मुहमद तुगलग की सासनिकाल मुहम्माद तुगलप की सासनकाल की प्यारम वरसों में सल्तनत पर हमला हुए मंगोल सेना परास्थ हो गई मुहम्माद तुगलप को अपनी सेना की सक्ती और अपने संसाधनों पर इतना विश्वास था कि उसने ट्रांस ओक्सियना पर आखमण की योजना बना ली एक इस्थाई सेना प्यार करना उसका अक्रम कदम थी नया गेरिशन सहर बनाने की स्थान पर दिल्ली के चारों सहरों में सबसे पुराने सहर देली ये कुईना को निवासियों से खाली करवा कर वहां सेनिक चाउनी बना दिया पुराने सहरे के निवासियों को दच्चन में बनी, नई रादानी, दोलताबाद बिद दिया गया, मुहमत तुगलग ने, सेना को खिलाने के लिए उसने इलाकी, इलाकी से खाद्य ने कट्रिक किया, लेकिन सेनकों की विसाल संख्या की जरूर, पूरी करने के लिए सुल्ता कारगी मुद्रा की तरह टोकन सांकितिक मुद्रा चलाई, एसे इस सिक्के धातु के बने होते थे, लेकिन सौने चान्दी के ना होकर सस्ती मुद्रा के थे, छोदेवी सदी के लोगों को इस मुद्रा पर भरोसा नहीं था, विच्चत्वर थे, अपने सौने चान्दी के सि कि बेवेंच बचा कर रख ले दो अपने तमाम कर इस टोकन मुद्रा से ही चुकाते हैं इस सर्ष्टी मुद्रा जैसे जालो जाली सिक्ट के भी बड़ी आसानी से बनाया जा सकते हैं मौम्मद तोगलट द्वारा उठाए गए पिसासने कदम बेहत आसपल रही कस्मीर बाउस का आगमट पूरी तरह बेफल्दा तब उसने तुरान पर हामला करने का एरादा छोड़ दिया और अपनी विसास सेना को भंग कर दिया इस बीच उसने पिसासन समंदी जो कदम उठाए उनसे कही परियसानिया पैदा हुए दोलता बाद ले जाये जाने बाद से लोग बहुत नाराज थे करव में विद्धी और गंगा यमना के दौआ में अकाल से बिचुप जनता बगावद पर उतर आई मुहमत तोगलग को अंतता टोकन मुद्रा भी बापस लेने पर देखिए अलावत दीन सफलता रहा है अनकाओं और आपका मुहमत तोगलग आसफलता है इन तमाम आसफलताओं की गिंती करने में हमें कभी भी भूल जाते हैं कि सल्तनत के इतिहास में पहले बाद दिल्ली के किसी सुल्तान में मंगूल इलाके को फटय करने के अभियान की योजना बनाई थी जहाँ अलावतीन खल्जी कबल पिती रक्षा पर था वहीं मुहमत तोगलग के द्वारा उठाए गए कदम मंगोलों के विरोध सैनिक आकमण की योजना का हिस्ता था बात करते हैं पंद्रवी और सोलेवी सतावी में सब्दम आप आएंगे कि तोगलग बंस के बाद 1526 तक दिल्ली तता आगरप सियत तता लोधी बंस का राजरान तब तक जौनपुर, बंगाल, मालवा, गुजरात, राजिस्तान तता पूरे दच्छिन भारत में सुदंत सासक वोट खड़े हुए उनकी राददानिया समयत थे और राज फल पूर रहे थे, इसी काल में अपगान तता राजवूतों जैसे नए सासक समगूवी हुए इस काल में इस्ताफित राज्यों में से कुछ छोटे थे पर सकती साली थे, उनका असासन बहुत ही कुसर, तथा सो विवस्ते तरीके से चला था सेरसा सूर 1544 से 1545 एक मारफूर सा सक है बिहार में अपने चाचा के छोटे से इलाके के प्रवंदन के रूम में काम सुन किया थे, आगे चलकर उसने इतनी उन्नती की कि मुगल समराथ हुमायू तक को चुनोती दी और परास्ट कर दिया 1530 से 40 के बीच किया पर 1556 में भी उसने पराज़ित किया सेसा ने दिली पर अधिकार करके स्वयम अपना राजवन से इस्थावित किया, सूर्वंस की नाम से केवल 15 वर्स, 1540 से पच्पन तर पिसासन किया लेकिन इसके पिसासन से अलाउदीन के लिए बने कई तरीकों को अपना कर उन्हें और वी चुर्ष्ट बना दिया समराट महान समराट अकबर 1556 से 1605 ने जब मुगर समराज को श्रमेकित किया, सूस ने अपने पित्ती मानों के रूम में से इसाय की पिसासन वेवस्था को भी अपनाया था तीन सेडियां, इस सुरिये सांती, नाइट और धरम यूद तीन सेडियों को विचाल सबसे पहले ग्यारवी स्ताप्ति के आरम में प्रांज में स्तूत बद किया गया इसके अनुसाल समाज को तीन वर्गों में विभाजित किया गया प्रात्ना करने वाला वर्ग, योद करने वाला वर्ग और खेती करने वाला वर्ग तीन वर्गों में समाज किस विभाजिन को इसाई धरम का समलतन भी प्रावता इस विवाजन से ईशाई धरम को समाज में अपने प्रवल प्रभाव को और द्रड करने में साहयता मिलती थी इसी विवाजन से यह उद्धाओं का एक नया समूँ भी गुरा इने उद्धाओं को अम लोग नाइट कहा जाता था इसाई धरम एक समूँ को सनक्षन देता था और अपनी इस्तुरीय सांती की उद्धाणा की प्रेसार में इसका उप्यूग करता था नाइटों से अपिक्चा की जाती थी कि विद्धारम और इस्तुर किसे बार में समर्थ पित युद्धा रहें को से शेयर रहती थी कि इन इउद्धाओं को आपसी लड़ाई बिढ़ाई के बिमोग करके उन मुसल्मानों के बिरुद युद्ध करने बेद दिया जाए जिन्होंने एरुसलम सहर बार कब्जा कर रखा थी इस प्वेतन के परडाम सरूप सैनिक अभियानों की एक सिंकला के लिए जिसे कुरू सेड धरम युद्ध कहा गया इसो ततन धरम की सेवा में किये गए इन अभियानों में नाइटों की हैसियत पूरी तरह बदल डाली पहले इन नाइटों को गिंदी कुलीन में नहीं होती थी मगर प्रांस में 11 सदी के अंतर और जर्मन में उससे एक सदी बात इन्हें उद्धाओं के दीन ही नतीत को भला दिया गया 12 सदी तक तो कुलीन बार के लोग भी नाइट कहलाने चाहने लगे थी ठीक है तो यह आपका था था तीसरा चक्टर एक कुश्चन्स दिए गया इससर अध्यास के संब्धित तो कर लें पीडिया आप टेलीरा पड़ली भी है तो इसमें आप लोग उने क्या कर सब एकता को देखा तारीक देखिए गैरीशन देखा है मंगोल देखिए लिंग द अगर आप अच्छे से एक दो बात सुनेंगे आपको खुद पता चल जाएगा कि इसमें कुछ की ऐसा नहीं है जो आप उस समझ में ना है अंगला हम लोग 14 चप्टर देखेंगे पोड़ प्रम्मर का मुगल समराज के बारे में मुगल समराज को जाने लिए नमस्का दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCEIT कप्छा सादवी की हमारा अतीत बार्दो की नाम से जवाब की बुक्स है उसकी बारे में हम लोग बात कर रहे हैं तो इसमें हम लोग अभी तब आपके तीन चेप्टर खत्म कर चुके हैं तीसरा चेप्टर हम लोग उने देखा था दिल्ली के सुल्तानों के बारे में अब बात करने वाले हैं मुगल समराज के बारे में किसके मुगल समराज के बारे में याद रखना है तो इसे मैं वह ही बोलूँगा किसे कहानी की तरह सुनना है आपको और इसमें कोई भी ऐसा मुझे सब्द नहीं लगता है कि जो आपको समझ में ना आए एक दो बार आप लोग सुनिए अच्छे से आराम से आपके जो भी concept किलियर करना है हो जाएंगे आपके मद्यकाल में किसी भी सासक के लिए भारतिय और महादिप जैसे बड़ेचित पर जहां लोगों एवं सल्सक्रितियों में इतनी अधिक विवित्ता है ना सासन कर पाना अतेंत की कठिन कार था अपने पूर बड़तियों के मुगलों ने एक समराज की स्थापना की और वह कारेपूरा किया जो अब तत किवल छोटी अवदियों के लिए ही सम्भव जान पड़ता था सोलेवी सदी के उत्ताद्म से इन्होंने दिल्डी और आगरा से अपने राजी का विस्तार सुनों किया सत्रहवी सिताप्ती में लपग संपूर महादीप पर अधिकार प्राप्ट कर लिया उन्होंने सासन के राचे तथा सासन सम्मंदी जो विचाल लागू किये बेर उनके राजी के पतन के बाद भी टिके रहे यह एक ऐसी राजनेतिक धरोगल थी जिसके प्रभाव से ओग महादीप में उनके पश्चाथ आने वाले सासक अपने को अच्छूता ना रक्स के राष्ठ को संभोधिप कते हैं यह आपका लालकला मोगल आके कउन थे जानते हैं हम लोग की मोगल आके कॉन थे मोग दो महांसासस बंसों के बंसासिते माथा की उड़ से मंगोल सासकते माथा की की तरफ से क्या थे मंगोल सासक चंगेज खान जो चीन और मतेशिया के कुछ भाग पर राज करता था कि उत्तरादिकारी थे आके मोगल और पिताकी वोर से भी इरान, इराग और बर्दमान तुर्की के सासक यानि कि तैमूर के बन सचते परंतु मोगल अपने कुछ मोगल या मंगोल कहलवाना पसंद नहीं करते थे ऐसा इसलिए थे आप क्योंकि चंगेज खान से जुड़ी इस मिर्थियां सैक्टों बैक्तियों के नरसंगार से संबंदी थे यही इस मिर्थियां मोगलों के पिती योगियों कुछ बेगों से भी संबंदी थी दूसरी तरव मोगल तैमूर वंस होने पर गरब को अनुभव करते थी जाना इसलिए क्योंकि उनकी इस महान पूर्वज ने 1398 दिल्ली में दिल्ली पर कभजा कर लिया था तैमूर उसके उत्रा दिकारी और मोगल समराटों का एक लगू चित थे 1702 से 1702 की मंद तैमूर और उसकी दाहिनी हो इसमें उसका पुत्मीर मीरन साय युपिता मोगल मोगल समराट बावर का लकड दादा था उसके बाद अबू सेल बावर की दादा तैमूर की बावर की बावर की दाहिनी और तीसरे चौतरे और पांचवे व्यक्ति याकित समराट बावर अक्तवर और साजाय उनकी दाहिन और उसी करम में से हुमाई जलांगी और और औरंजेव है ठीक है उन्होंने अपनी गंसावली कपिथम कपिदरसन चित बनवा कर किया पितिक मुगल सासक ने तैमूर के साथ अपना चित बनवाए मुगल सेन अभियान देखते हैं पिता मुगल सासक बावर पंद्रे सो चपीश से पंद्रे सो तीस से ने जब 1494 में फरगाना राज का उत्रादिकार प्राप्त किया तो उसकी उम्म केवल 12 वर्स की थी किसकी ये बावर की जब उसने फरगाना राज का उत्रादिकार प्राप्त किया यानि कि फरगाना राज पर कब्जा किया तो उसकी उम्म केवल 12 वर्स थी कितनी वारे वरस और इस समय वारे वरस में क्या होता है मंगोलों की दूसरी साखा पोजबेगों के आगमर की तारन उससे अपने पैत्तक गत्ती छोड़नी परी अनिक बरसों तक भटकने के बाद उसने 1504 में काबुल पोर खबचा कर लिए उसने 1526 में दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोधी को पानीपत में राया और दिल्ली और आगराः को अपने कबजे में लिए पानीपत का पितम युद्धा का 1526 में हुआ यह आपका मुगल सासक बावर और इब्राहिम लोधी के वीच हुआ था, इसमें इब्राहिम लोधी की पराजर हुई थी यह आपके कुछ मुगल समराथ की अठना है दी गहीं है, इनके बारे में लोग देखेंगे तारीका एक में मुगलों की प्रमुक सेन अवियानों को दिखाए गया है, इसे द्यान से पढ़ना है क्या आप इस लंबे घटना करम में कोई पुनरावित्ती तूड़ सकते हैं, उधरान के लिए आप यह गौर करेंगी अपना अफगान मुगल सक्ता के लिए ततकालिक खद्रा थे, मुगल और अहों, सिक्कों एबा मेवाड और मारवाड की संबन्दों पर भी गौर करें, सभाविद इरान से अकबर और हुमायू के संबन्दों का क्यांतर है, उसे लिए हम लोग देखेंगे क्या औरंग जेक पिसासनकाल में कुंडा विजापुर के अधी ग्याट से दक्कन में प्योद कान हुए थे, उसे दिखेंगे योद में प्योग होने वाली बारुद की तक्नीक भारत में चोदेवी सताप्ती में लाए गई थी, याद रखना इस पॉइंट को योद में प्योग होने वाली जो बारुद की तक्नीक थी भारत में चोदेवी सताप्ती में लाए गई थी, अगने यास्त्रों के लिए इसका प्योग सबसे पहले लडाई में प्रभावी धन से प्रेयर किया, गुला वारुद का, या कि मुगल समराट में पिरमुख अभियान है उनकी कड़ना है, बाबा, 1526 से 1530 तक्ना है, 1526 में इसने पानिपत के दर मैदान में इब्राहिम लो दी, और उसके अफगान समर्थकों को राय थी, 1527 में इसमें खानवा या खानवा में राणा सागा, वराजपूत, राजाओं और उनके समर्थकों को हराय थी, 1528 में चंदेरी में राजपूतों को हराय, अपनी मित्यू से पहली दिल्ली और आगरा में मुगर नियंतर इस्थापित किया, फिर आता है अपका हुमायू 1530 से 1540, फिर 1555 से 1556, हुमायू ने अपने पिताख वीबसियत के अनुसार जैजात का बढ़वारा किया, पितेक भ फिका पड़ गया, सेख खाने हुमायू को दो बार हराय, 1549 में चौंसा के उद में और 1540 में कंदोल में, इन पराजेयों ने उसे इरान की और भागने को बात दे कर दिया, इरान में हुमायू ने सफावित साहिं की मदद ली, उसने 1555 में दिली पर पुना कपचपल दिया, परतु उस से अंगले वर्ष, इस इमारत में एक दुरगतना में उसकी मित्ति होगे, मायू की, फिर आता है आपका अकवर, 1556 से 1605 तक रहता है, 13 वर्ष की अलपायू में अकवर समराठ बना, उसके सासनकाल को तेन अबदियों में बिवाजित किया जा सकता है, पहली ये 1556 से 1570 किवीज, अकवर अपने सरफचक बैरम खां और अपने गहरेलू करमचारियों से सद्थ हो गया, उसने सोरी और अपगानों, निकेटवर्ती राच्यों, मालवा, गौडवाना तथा अपने सौतिलेवाई मिर्या हाकिम और उजबेगों की बिद्रों को दबाने के 1770 से 1585 कि मददगवार, गुजरात के विरूष सैने कब भियान किया, इन अभियानों के बश्चात उसने पूर में बिहार, बंगाल, उडिसा में अभियान चलाए, 1589 सी में मिर्या हाकिम के पक्ष में हुए विद्रोस ने और जटिल कर दिया, 1585 से 1605 कि मददगवार की समर राज का विस्तार हुए, उत्तर पश्चे में अभियान चलाए गया, सफावरिदों को हरा कर कंधार पर कभज़ा किया गया, और कस्मीर को भी जोड लिया गया, मेज्या हाकिम की मित्ति के पश्चात कावल को भी उसने अपने राज में मिला लिया, धक्कार में अभियानों की कारण लड़ खड़ा गयी, यही सलीम आगे चल कर आपका समराथ जहागीर बना, तो आपका समराथ जहागीर है इसका बचपन का नाम सलीम था, पिर आता है अपका जहांगी ने अकबर किसे नभियानों को आंगे बढ़ाए मेवाड की ससोदिया ससक अमर्सी में मोगलों की सिवा सुईकार की इसके बाद सिक्कों अहूमों अहमद नवार के खिलाब अभियान चलाए जो पूरता सखल नहीं हुए जहांगी तिसासन के अंतिम बर्सों में राच कुमार खुर्राम जो बात में समराट साजहा कहलाए ने बिद्रो किया जहांगीर की पत्री नूर जहां ने साजहां को हसीय पर दकिलने का प्रियास किया जो आसा पल रहा फिर आता है आपका साजहां 1627 से 1628 दक्कन में साजहां की अभियान चारी रहे अफगान अभिजात खान जहां लोदी ने बित्रो किया और वह पराजित हुए अहमद रगर की बिरुद अभियान हुआ जिसमें बुंदेलों बिहार भी और ओर्चा पर कब्जा कर लिया गया उत्तर पश्चिम में वल्क पर कब्जा करने के लिए पुछ बेगों की बिरुद अभियान हुआ जो आसा पल रहा फैडाम सुरूब कंधार सफाविदों के हाथों में चला गया 1632 में अंतता अहमद नगर को मोगलों के साथ मिला लिया गया और विजापुर की सेनाओं ने सुलय के लिए निवेदन किया 16758 में सां जहां के पुत्रों के भी उत्रादीकार पुली कर जगडा शुरूबा इसमें औरंग जेव की विजय हुई और दारा सिकूर समय उसके तीनों भाईयों को मौत के गार उतार दिया गया साय जहां को उसकी सेश जिन्दगी के लिए आगरा में खेद कर लिया गया फिरा आता है आपका ओरंगे 1658 से 1770 तक रहता है 1663 में उत्तरपुर में अहों अहों को की पराजय हुई परतु उन्होंने 1660 में पुना विद्धुरू कर दिया उत्तरपश्चिम में यूसप पजय यूसप पजय और सिख्णों के विरूद अभियानों को आश्थाई सपनता मिली मारवाड के राठोड राजबूतों ने मोगलों के खला विद्धुरू किया इसका करण उनकी आंत्रिक राजबीती और द्राधिकारी के मसलों में मोगलों का हस्तचेप था मराठा सर्दार सिवाजी के विरूद मोगल अभियान प्यारव में सफल देए परन्तों ओरंग जीब ने सिवाजी का अपमान किया और सिवाजी आगराश्तित मोगल के रत्काने से भाग निकली उन्हेंने अपने को सुतंत सासर गोसित करने के पश्चार मोगलों के विरूद पुनाहा अभियान चलाए राजकुमार अकबर ने औरंग जीब के विरूद विद्रोग किया जिसमें उसे मराटम और दक्कन की सल्तनात का सहुग मिला अधतावय सफा विद इरान भाग गे अकबर की विद्रोग के पश्चार औरंग जीब ने दक्कन के सासकों के विरूद सेनाय विजिए 1665, 1685 में विजापूर, 1687 में गोलकुंडा को मोगलों ने अपने राज में मिला लिए 1698 में औरंग जीब ने दक्कन में मराटम जो छापा मार पदिदी का वियोग कर रहे थी कि विरूद अभियान का प्रवंद की स्वहिं किया औरंग जीब को उत्तर में सिखों जाटों सतनामियों उत्तरपू में आउमों और दक्कन में मराटम के विरूद विद्रोहों का सामना करना उसकी पित्तियों के पर शाथ उत्तरारीकारी के लिए योद शुरूब है किसकी औरंग जेब की ठीक है यह आपका अकबर का सासन आया सुल सपांच में ठीक है पूरा इतने छित्वराव का अकबर सासन करता है कंदार कावुल से लेकर स्री नगर से लेकर कस्मिल से वीजापूर कोल कुंडा एमद नगर बंगाल उडिसा गोडवाना ठीक है बात करते हैं उत्तरा अधिकार की मु मुगल जेष्टाकार की नियम में विस्वास नहीं करते हैं जिसमें जेष्ट पुत्त अपने पिता के राजी का उत्रादिकारी होता था इसके विप्रीत उत्तरादिकारी में भी सहदा याद की मुगल और तैमूर बंसों की पिता को अपना देते हैं जिसमें उत्तरादिक के साथ मुगलों की साधिया जहांगीर की मां कच्छवा की राजदानी थी वर अमबर बर्थमार में जयपूर की राजपूर सासक की पुत्री थी। जहांगीरी की मां एक राठोड राजकुमारी थी वर मारबार जोत्पुर के राजपूर सास की पुत्री थी बात करते हैं मोगलों के अनन सासकों के साथ संबन आप आएंगी कि मोगलों ने उन सासकों की विरूत लगाता रभिया कि जोनों ने उनकी सत्ता को सुईकार करने से इंकार कर दिया जब अब मोगल सक्तिसाली हो गल तो अन कई सासकों ने सवच्चा से उनकी सत्ता सुईकार कर दिया जबकि राजपूद इसका ये गच्छा उधाराने का सत्ता सुईकार करने का अनेकों ने मोगल गराने में अपनी पुत्रियों के बवाय करकि उच्पद प्राथ की परंती कईयों ने बिरोध भी किया मेवार के ससोधिया राजपूत लंबे समय तक मोगलों की सत्ता को सुईकार करने से इंकार करते रही परंतु भी हारे दो मोगलों ने उनके साथ सम्मानुई है बेवार किया रोने उनकी जागिरियों बतन बतन जागिरियों के रूम में वापिस कर दो पराजित करने परंतु अफ्मानित ना करने की भी सावधानी से बनाए गए, संतुलन की वज़े से मुगल भारत के अनेग सासकों और सरदारों पर अपना प्रभाव बढ़ा पाई, प्रविंस तु इस संतुलन को हमेशा वरकरा रखना कठें था, मनसबदार और जागीदार कौन होती थे, उनके बारे में प्रियम लोग बात कर लिए जैसे जैसे समराज बिवेंचित समलित होती गए, वैसे वैसे मुगलों ने तरह तरह की सामाजीक समुओं के सदस्यों को पिसासन में निफ्ट करना आरम दिया, शुरू-शुरू में ज्य राजपूतों, मराठों और अन्न समुओं को समलित किया, मोगलों की सेवा में आने वाले नौकरसाय क्या कहलाते थे, मनसबदार, मनसबदार सब्द कप्रिव ऐसे वैक्तियों के लिए होता था, जिनने कोई मनसब यानि कोई सरकारी हैसियत अत्वा पद मिलता था, या मोग धर्तन करने त्हरा जात की संक्या पर निर्वत, जात की संक्या जितनी अधीक होती थी, दरवार में अभिजात की विटिष्टा उतनी ही बढ़ जाती थी, उसका वेतन भी उतना ही अधीक होता था, बात करते हैं जात की सेंड हैं. पांच हजार जात वाले अभिज़ातों का दर्जा से उन्चता. अकपर की सासनकाल में 29 ऐसे मनसाथा थे जो 5000 की परविके थे. और अगिव की सासनकाल तक ऐसे मनसाथ्दारों की संख्या उन्याशी हो गई. जो सेंड उतरदाइट मनसाबदारों को सौंपे जाते थे उन्हीं के अनुसारों ने घुर सवार रखने पड़ते मनसाबदार अपने सवारों को निरिक्षन के लिए लाते थे वे अपने सेंकों के गुबड़े को दगवाते थे एवं सेंकों का पंजीकरण करवाते थे इन कारवाईयों कि बाद ही उन्हें सेंगों को बेतन देने के लिए धर मिलता था। मनसबदार अपना बेतन राजर से कर्तित करने वाली भूमी की रूम में भी आते थे। जिने जागीर करते थे। जो तकरीबन एकताओं के समान थी। परन्थु मनसबदार युक्तियों, मुक्तियों से बेहन लाथें। अपनी जागीरों पर नहीं रहते थे ना ही उन्हें परपेशासन करते थे। उनके पास अपनी जागीरों से केवल राजर से कर्तित करने का अदिकार था। यह राजिस उनकी नौकर उनके लिए एकत्तित करते थे जबकि भिस्वयम्त देश्ट के किसी अन्न भाग में सेवारत रहते थे अकबर के सासनकाल में जागेरों का सावधानी पुर्वक आकलन किया जाता था ताकि इनका राजिस मनसाथदार के पेतन के तक्रीवन बरावर रहे और अंगे के सासनकाल तक पहुशते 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 इस्तिती बद्रे थे अब प्राप्त राजिस मनसाथदारों के पेतन से बहुत कम था मनसाथदारों की संख्या में भी अत्यदिक बिद्धी हुई थी जिसके कारण उन्हें जागीर मिलने से पहले एक लंबा इंतजार करना पड़ता था इन सभी कारणों से जागीरों की संख्या में कमी हो गई फेल सुरू की जागीर जागी रहने पर यह कोशिस करते थें कि विचितना राजिस वसूल कर सकें कर लें अपने साथसल काल के अंतिम बरसों में और रंजिव इन पर इल्वा उतनों पन्यनतन नहीं रख पाए इस कारण किसानों को अत्यदिक मुसीवत का सामना करना पड़ा चित फायर अपने सभारों के साथ एक मनसब्दार अभिया एक लिख रहा है साजा की राजकाल एक नीचे की एक चित के विख जहांगीर के समय वेश्टाचार को दिखाए गया वेरश्ट अपसर रिस्पत लेते हुँ एक अधिकारी गरीब किसान को सजा देते हुँ बात करते हैं चप्त और जमीदार मुगलों की आमदानी का प्रमुक सादन किसानों की उपसे मिलने वाला राजकाल अधिकतर इस्थानों पर किसान ग्रावी कुलीन यानि की मुख्या या इस्थानी सरदारों के मत्रम से राजकाल देते थे समस्त मत्यस्तों के लिए चाहे बेस्थानी अग्राव के मुख्या हो या फिर सक्ति साली सरदारों मुगल एक सब्स जागीर जमीदार का प्योग करते थे हैं अकबर के राजस्त मंत्री रोडल मल ने दस साल यानि की 1570 से 1580 की काला ओदी के लिए किरसी की पैदावार कीमतों किरसी बोमी का सावधानी पूरबक सरविक्षन किया एक इन आकड़ों के आधार पर फितेग पसल का नगत के रोब में कर राजस्त निश्चित कर दिया गया फितेग सुवे प्राथ को राजस्त मंत्रों में बाट बाटा गया फितेग की हर पसल के लिए राजस्तर की अलगलग सूची बन लगी राज़र से पराप्त करने की इस विवस्था को उनलोग जट कहा जाता है यह विवस्था उनी स्थानों पर पिछलित थी जहां मुगल विसासने करदिकारी भूमी का निरिक्चन कर सकते थे सावधानी पूरवक उनका हिसाब रख सकते थे ऐसा निरिक्चन, गुजराद और बंगाल जैसे प्रांतों में संभव नहीं हुपाए। कुछ चेत्रों में जमीदार इतने सक्थी साली थे कि मुगल पिसासकों द्वारा सोसं किये जाना कि इस्तिती में विविद्रो कर सकते थे। कभी-कभी एक ही जाती के जमीदार और किसान मुगल सत्ता की खिलाप मिलकर विद्रो कर देते थे। सत्रहवी सिदाबदी के आकर में ऐसे किसान विद्रों ने मुगत समराज के इस्थाइद को चनोती दिनु अकवर नामख और आइने अकवरी अकवर ने अपने करीवी मित और दरवारी अवुल फजल को आदिश दिया के उसके सासंकार का इतियास लिखें अवुल फजल ने यह इतियास तीन जिल्दों में लिखा इसका सीर सक है अकवर नामख पहली जिल में अकवर के पूर्ड़ों का बयान और दूसरी अकवर के सासंकार की गठनाओं का विवरन और तीसरी जिल्द है आइने अकवरी इसमें अकवर के पिसासं गराने सेना राजस और समराज के भूगोर का विवराव मिलता है। इसमें समकालीन भारत के लोगों की परंपराओं संस्कीतियों का भी विश्थत बढ़ने। आईने अकवरी का सबसे रोचक आया, विवित पेकार की चीजों, फसलों, पैदावाग, कीमतों मल्द, तूरी, राजस का सांख किये विवराना। अबोल भजल से अकवर नामा लेते हुए अकवर लेते हैं। बात करते हैं अकवर की नीतियां और नजदीक से एक नजर। फिसासन की मुख अभी लक्षण अकवर नजदारित किये थे। इनका विश्थत अब वर्डन अबोल भजल की अकवर नामा विश्थेस का आईने अकवरी में मिलता है। अभूल भजल की अमसार समराज कई प्रांतों में बठा हुआ था जिने सूवा कहा जाता था। सूवे की पेसासक को सूविदार केती थे। जो राजनितिक और सैनिक दोनों प्रेकार की कार्यों का निर्वाह करते थे। विटेक प्रांत में एक बित्ली अधिकारी भी होता था यो दीवान कहलत था। कानून और वेवस्था बनाए रखने के लिए सूविदार को अन आवसरों का था। सहयोग प्राप्ता जैसे की बख्सी, सैनिक बेतंदारी, सदर, धार्मिक और धार्मात किये जाने वाले कार्यों का मंत्री, होजदार, सैनानाय, कोतबाल, नगर का उलते अधिकारी था। जहांगीर के दर्वार पर नूर जहां का प्रभाब। मेहर निसा आने 1611 में जहांगीर से विवार किया। उसे नूर जहां का किताब मेरा। नूर जहां हमेशा जहांगीर के प्ति अत्य दिक बभादार रही है। उसको समय समय पर स्रयोग देती लेए नूर जहां के संवान में जहागीन ने चांदी के सिख insp के जिसमें एक और उसके स्वह्म् के किताब उतकी थे सब्सकार दूसरी यह व से दूसरी व है यह बात रानी वेगं नूर जहां की नाम से घडा हुआ था है बाइं ओर दिया गया दस्ता भी नूर जहां द्वारा जारी किया आदेश फर्माने। चोकोर मुहर बताती है कि उदात और महान महराने। नूर जहां पादसाय वेगम का आदेश। गोल मुहर के अनसाद साय जहां जहांगीर पिरताब से महरानी चंदमा जैसी बिर्भव साली बन गए। हम कामना करते हैं कि नूर जहां पादसाय स्युग का सरवुत्तम महला बनी। जहांगीर साथ करी वाक्ता नूर जहां का प्रमान। महलाएं स्तुरों से ही तगड़ी रही हैं तागत बर रही हैं बस समाज में दिखाए गया है उन्हें कमजोग वरना देखिए कितनी महलाएं तागत बर हैं मतांदता ऐसी बैख्या या कत्तन जिसे अधिकार पूर कहकर यह आजा की जाए कि उस पर बिना कोई पिसन उठाए उसे सुईकार कर लिया जाएं। अकवर के अभिजाद बड़ी सेनाओं का संचाला करते थे और बड़ी मात्रा में वे राजस खर्च कर सकते थे। जब तक वे वभादार रहें समराज का काल समुद्धा पूर्वा चलता रहा है। परन्तु सत्रहे भी सिताथदी के अंतर कई अभज्यातों ने अपने सुथान से ताने बाने बोल लिये। समराज के पिती उनकी वभादारी उनके बिजी हितों के कारत कमजोर पड़ी। 1570 में अकवर जब पतेपुर सिक्री में था तो उसने उले में उलेमा, ब्रह्मरों, जेसोईट, पदारीयों जो रोमन केतो लिखते और जर्दुस्त धरम के अनुयाईयों के साथ धरम के मामलाँ पर चर्चा के सुनकी। ये चर्चाएं इबादत खाना में कुई थी। अकवर की रोची विवन वैक्तियों के धरमों और रिती रिवाजों में थी। इस विचार विमस से अकवर की समझ बनी की जो पिद्वान, धार में कृती और मन, मत्तांदात्ता परवल्दिते थें, वियक्सर कट्टर पिर्जा की बीच विभाजन और आसामंजस पैदा करती थी। ये अनुभाव अकवर को 16 एकुल सर्वत्त सांती की विचार की ओर ले गे थी। सहसुट्णूं तक ये धाना विविन धरमों के अनुवयाईयों में अंतर नहीं करती थी। की भी इस विचार पर आधारिज सासन दरश्टी बनाने में अकवर की मदद की सासन की सिध्धान्त को जहांगीर और साह जहाने भी अपनाएं। कावस वसिष्ट जैसे कुछ लेखनी है संस्क्रित गिरांतों का अनुवादकार के लिए चुना गया। रजयम नामा जो महाभारत का फार्सी अनुवाद है मैं महाभारत की गटनाओं का विच्थत चिंदांकन किया गया। अकवर की सुलह एकुल नीती कावस उनके पुत जहांगी ने इस विकार बड़न किया। ये सुरी ये अनुकंपा के विच्थत आंचल में सभी बर्गों और सभी धर्मों की अनुवादकार की एक जगए है। इसलिए उसके विसाल समराज में जिसकी चारों और की सिमाय की वद समुद्ध से ही निर्दारित होती थी। विरोधी तरह मों की अनुवाईयों और तरह तरह की अच्चे बुरे विचारों के लिए जगए थी। जहां आस सहिश्टूता का मार्ग बंध था। यहां सुन्नी और स्यार एक ही मर्जिन में एकट्टे होते थी। इसाईव और यहुदी एक ही गर्जे में प्रातना कर देती। उसने सुसंगत तरीके से सारविक सांती सुलह एकुल की सिद्धान पर पालग किया। सत्रह भी सताथी में और उसके पश्चात मुगल समराज की इस्तिति क्या रही है। उसे भी अम लोग जान लेते हैं। मुगल समराज की फिसासनेक और श्यानिक को सल्टा की पशल्सरोर आलतिक और वाडिचिक संब्रिदी में बित्धी हुई। विदेशी यात्रियों ने इसे वैसा धनी देश बताया। जैसा कि किसे काहानियों बर्डित होता रहा है। परंतु यही यात्री से पिचुर्ता के साथ मिलने वाली है। दरितिता को देखकर विश्मत रहे गए। सामाजिक आसमानता साथ दिखाई पड़ती है। साह जहां कि इस आसनकाल के 20-20 वे वर्ष के दस्तावेजों से हमें। पता जलता है कि ऐसे मंसब्तार जिनको उच्छितम पद प्राथ था। कुल आठ जार मैसे 445 सी थे। कुल मंसब्दारों की छोटी संख्या 5.6 पितीसत थी। पितीसत कोई समराज के अनुमानत राजस का 1.5 पितीसत स्वैम उनके वाउनके सवारों के वितन के रूम में दीया जाता। मोगल समराज और उनके मंसब्तार अपने राजी का बहुत बढ़ा वितन और बस्तूओं पर लगा देते थी। इस कर्चे से सिल्व कारों और किसानों को लाभ होता था। क्योंकि विवस्तूओं और फसल की पूर्दी करते थे। पदन्तू राजस भार्द इतना था कि प्रात्मे कुदपादों को किसानों किसानों सिल्वी कारों के पास निवेश के लिए बहुत कम धन बस्ता था। इन वैसे जो बहुत गरीब थे मुश्कल से पेट भरबाते थे। विवस्तपादन सकती बढ़ाने के लिए अत्रिक साधनों और भोजारों और अन्न बस्तूओं में निवेश करने की बात सोच ही नहीं सकते थे। ऐसी अर्थ विवस्ता में जान्दा धनी, किसान, सिल्व, कारों के समोग ब्यापारी और महाजन, जानलाव उठा दे थे। मुगलों के कुलीन बार्ग के हाथों में बहुत धन और संसाधन थे। जिनके कारां 17 भी सत्ताथी सधी के अंति बसों में बेत्यदिक सत्ती साली हो गए। इन में से कुछ नहीं नए बन से स्थावित किये और हैदरावाद अवब्द जैसे प्रांतों में अपना नेत्र जमाया। यक फी वे दिल्ली के मुगल समराट को स्वामी की रूमे मानता देती रहे। तदापी 28 दर्दी तक समराट के समराज की कई प्रांथ अपने सुतंत राजनितिक पहचान बना चुके थी। इनके बारे में हम दस्वेत जहाय में विश्थार से बढ़ेगी। राजा और रानिया शुलेवी सदी में मुगलों के दलगवग समकालीन संसार के विभिन भागों में कई राजा रानिया थी। इनमें से ओटोमन तुर्की के सुल्तान सुलेमान 1520 से 1556 सामेल। उसके राज में ओटोमन राजी का विश्थार यूरोप की योड हुआ। उसने हंगरी को अपने राज के साथ मिला लिया और ओश्टिया को घेल लिया। उसकी फोजों ने बगदाद और एराग भी हतिया लिया। मुरग को तक उत्रे अपीका का बहुत सब हिस्सा ओटोमन सर्था को मानता था। सुलेवान ने ओटोमन नौ सेना को पुनर गठन किया। पूर्वी हुमत सागर के इलाके पर इस नौ सेना के प्रभुत की बज़े से इस्पैन के साथ उसके पिती स्वर्दा हुई। आरब सागर में इस नौ सेना ने पुर्थगारियों को चुनोती दी। समराठ को अलकानूनी कर खिताब दिया गया। क्योंकि उसके साथ निकाल में बड़ी संख्या में नियम कानून बनाए गया। इन नियमों का लक्ष यह था कि बढ़ते हुए समराज के विविन छेत्रों को ध्यान में रखते हुए फिसासनिक तरीकों का मानगी करण हो जी। ताकि किसानों को बेगार और भारी करों से बचाया जा सके। आगे चलके सत्रवी सताथी में आटो माच छेत्रों में जब सारविजनेक स्वास्त का पतन हुआ तो सुलेमान कानूनी की काल को आदर सासनकाल की रूम में याद किया जानी लगा। अगवर की अनसमकाली सासकों के बारे में पता लगाई। इंगलेंड की सासक रानी एलिजा बेर्थ 1558 से 1603 एरान का सभावित सासक साह अब्बास। इनसे कई ज्यादा विवाद रूसी सासक जार इवान चतोर्थ बैसल एविच जो इवान दी टरिवल नाम से को विख्यात था या भी कुछ है। कुश्टन्स दिएगा हैं तो देख लेना ठीक अभ्यास के लिए हैं। तो इसमें आव 것을 ने मत्मूर सभ्दों की प्रिवासा दिखीं, मुगलग समR Muchas, मंदसव, चावीधार क्या होते हैं, जाद क्या है, सवार क्या है, सुलय पोल क्या नीति है, जिस्टदिकार क्या है, सहदायादं, डईतिक्री बूट्जड क्या है, जमेदार क्या है इन्ही परिवास इन्ही सब्दों की हमें परिवास जानी है इन्ही सब्दों की मयारी जो भी कॉंसेट है किलियर हो गए तो बस हमारी NCEIT खतम हो गए ठीक है और याद रखिए आपकी NCEIT टेलीग्राम पर डाल दिये गई थी और पहले की जो चार आपकी वुक्स है उन्हें भी हम लोगों ने डाल दिये टेलीग्राम पर ठीक है आगे पाले पर चेप्टर में हम लोग बात करेंगे सासक और इमारते हैं सासक और इमारते हैं देखें नवस्का दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCEIT कप्चह साथवी की हमारा दीद भाग दो की नाम से जो आपकी बुक्स है उसे हम लोग देख रहे हैं तो इसमें बता दें आपको कि अभी तक हम लोग चार्ज एक्टर अपने खतम कर चुके हैं कितने चार्ज एक्टर आज बात करेंगे पांच बेच्टर के वारे में सासक और इमारते हैं सासक देखेंगे और इमारते हैं यार्खना ने आपको इन्हें एक कहानी की तरह सुनना हैं क्योंकि अगर सुरूं से आप लोग तिमा तो कुछ भी समझ में आने वाला नहीं है और सांती रखें दहर रखें अगर सुनेंगे तो आराम से समझ में आजाएगा क्योंकि इसमें ऐसा वही वी टेंस नहीं है जो आपको समझ में नाज सासक और इमाद करें चित्त एक यह देख़ा है कुत्व मीनार के पहले छज्जे को पिदर्शित करता है कुत्व बुद्दिन एवक ने लगवक 1199 में इसका निर्माण करवाए था छज्जे के निच्चे छोटे महवाव तथा जियामितिये रोप रेखाओं द्वारा निर्मे नमूने को देखे देख ले क्या को चज्जे के नीचे अविलेकों की दो पट्टियां देखाई दे रही एविलेक अर्वी में गौर करें कि मेनार के वाहरी हिसा घुमाओ दाल तथा कौड़िये है ऐसी सतर पर अविलेक लिखने के लिए काफी परिश्व देता कि आपसकता होती थी सर्भादिक योग कारीगर ही इसकार को संपन्न कर सकते थी याद रखें कि 800 बहस्पूर किवल कुछ ही हिमारत में पत्तर या फिर इंटों की बनी होती थी तेरे भी सताक्ती में कुत्व बुद्दीन सुद्ध कुत्व मीनार यसी कि इमारत का देखने वाला वालों पर क्या प्रिभाब पड़ा होगा कुत्व मीनार पांच मंजिल इमारत थे अभिलेकों की बट्टियां इस की पहले चंजे के नीचे हैं इस इमारत की पहली मंजिल का निर्माड कुत्व बुद्दीन एवक्त तो था सेश मंजिलों का निर्माड बारे सो उन्तीस के आसपास इल्तुतमिश द्वारा करवाए गया कई वर्सों में यह इमारत आंधी तुफान बुह काम की वज़े से छती गिस्त हो गई थी अलावत दीन ख़ली मुहम्मद तोगलग और फिरोज साज तोगलग इब्राहिम लोदी ने इसकी मरम्मर कर आठवी और अठारेवी सताब्दी के भी चिराजाओं तथा उनके अधिकारियों ने दो तरह की इमारतों का निर्माड किया पहली तरह की इमारत में सुरक्चित, संरक्चित तथा इस दुनिया और दूसरी दुनिया में आराम बेराम की भब जगें के लिए महल मगवले थी दूसरी शेनी में आपके मंदीर, मश्यद, हौज, कुए, सराय, बाजार जैसे जैसी जनता के उपयों की इमारत थी राजाओं से यह पेक्चा की जाती थी कि वे अपनी प्रजा की देखवाल करेंगी तथा प्रजा के उपयों को राराम के लिए इमारतों का निर्मार करवात कर राजा उनकी पिसंसा पाने की आतर करते थी इस तरगी निर्माट कर ब्यापारियों समित अन्य विक्तियों की द्वारा किये जाते थे। बेमंदिरों, मवजिनों, कुउंगों का निर्माट करवाते थे। केरे परंतु घयलू इस्थापत ब्यापारियों की विसाल हवेलियों के आउसेश अठारवी सतापती से ही मिलने सुर्मूर। आगरे के किले का के निर्माड में लगासना अकबर द्वारा निर्मित आगरा के किले का निर्माड दो हजार पत्थर काटने बालों, 2000 श्रिमेंड बच्चूना बनाने वालों और 8000 मजदोनों की आवसकता पड़ी अधी रजना भूतल से उपर किसी भी बवन का भाव होता है अधी रजना अभियांत की कौसल तथा निर्माड का इस मारकों से हमें उनके निर्माड में पेप्त सिल्फ विज्ञान का भी पता जटता है छट का ही उधारन ले लिजिए हम चार दीबारों के आसपास लगडी की सहतीरों अध्वा एक पत्थर की पट्टिया रखकच्छत बना सकते है लेकिन यह कार उस समय बहुत कटिन हो जाता है जब हम एक विज्चित अधी रजना बाले पिसाल कच्छत निर्माड करना चाहते हैं इसके लिए अध्विए परिस्कृत कोशल किया जरूरत होती है सातिवी और दसवी सतावदी के मद्द वास्तुकार भावन में और अधिक कमरे दर्वाजे और खिर्किया बनाने लगें छत दर्वाजे और खिर्किया अभी भी दो उर्द्वादर खंबों के आसपास आरपार एक अनुपरस्थ सहती रखकर बनाय जाते हैं वास्तुकला की असली अनुपरस्थ टोड़ा निर्माड कहलाएं आटवी से तेरेवी सतावदी की मंदरों मध्यितों मकवनों तथा सीडी ता कुवों जिसे बावली कहतें सजुड़ी भावनों के निर्माड मैं इस सहली का पुरियोग किया गया हनुबरस्थ टोड़ा निर्माड राजिस्तान की बूदी में इसके रानी जी की बावडी उन पचास बावडीयों में सबसे बड़ी थी जिसका नहवाण पानी की आगस्ताओं की पूर्ती के लिए किया गया अपनी इस्तापत सुन्दर्दा की बिख्यात इस बावडी करने नवाण 1699 जी में रानी नाथा वद्जी ने जो बूंदी की राजा अनिरुद्य सिंग की रानी थी ने की किया था ठीकर करवाया और चित दो का दिल्ली की कुपत अल्ग इस्था मस्जित का रहर्वी जतापदी 的 करण जी जो धो घॉपाय कि मेह औराके निरुमार में अनुपर्श्च्ट पुडा तकने का इस्तिमाद है ठीकर बात करते हैं ग्याहरेवी सताप्दी के प्यार में मंदिन निल्वाट यह चित तीन खा में चित तीन खा का तीन चित का सिर्फ की इस्तुति में बनाए गए कंदरिया महादेव मंदिन का निल्वाट चंदेल राजबंसों के राजा धंगदे द्वारा नौसो निन्यार्वय में किया गया था चित तीन खा मंदिर की यूजना है एक अलगवे द्वार से इसके प्रवेश भाग और मुख सभाभावन महामंडव चिसे बूत जहां नेत का आयोजन होता था तक पहुंचा जाता थ पिर में खुद देवता की मूर्ती मुख मंदिर में रखी जाती थी यानि की गरवग्रय में रखी जाती थी धार्मिक अनुष्टान इसी जगे संपन किये जाती थी इसमें किबल राज्या उनका निकृत्तम परिवाद तथा पुरोवित एकृतित होते थी खजराओ संभू मेराज कीया मंदिर सबलित थी जहां सामान जन्मानस को जाने की अन्मती नहीं थी यह मंदिर सुप परिस्कृत उत्केन मूर्तियों से अलंकृत थी चित चार तंजाबुर के राजिसोर मंदिर का सिखर उस समय की मंदिरों में सब से उचस था इसका निर्मार कार आसान नहीं था क्योंकि उन दनों कोई क्रेंड नहीं थी सिखर के सीज़ पर इनब्वेड टन का पत्थल ले जाना इतना भारी होता था कि उसे बैक्ती अपने आप उठा कर नहीं ले जा रहे था इसलिए इसकाम के लिए वास्थूकारोंने मंदिरों के सीष तक पहुचने के लिए चढ़ाई दार रास्ता बनवाया रोलर द्वारा बहारी पत्रों को इस रास्ते से उपल ले जाया गया इस काम के लिए चार किलोमीटर से जाना लंबा पत्र तेयार किया जाता था जिसकी चड़ाई बहुत खड़ी नहीं थी मंदिरों पर मंदिर बन जाने के बाद इससे गिरा दिया गया लेकिन उस चेत के लोगों ने मंदिर निर्माड के अर्वा को काफी समय तक याद रखा आज भी मंदिर के पास के एक गाउं को चारू पल्लम कहा जाता है जिसका रत होता है चड़ाईदार रास्ते का गाउं वारह भी भी सताद्धी में दो प्रुद्धों भी किये हिम सहली समद्धी परिवतन दिखाई पढ़ने लगी दरवारियों और केड़कियों के उपर की अधीर रचना का भाल कभी कभी महरावों पर डाल दिया जाता वास्तुकला का यह है चापा का रूप था महवराव कभी सुद्ध रूब महराव की मत्में डाट अधीर रचना की भाल को महराव की आधासला पर डाल देती चित पांच खा महराव का विसे द्रूप अलाई दरबाजे का महराव प्यारम एक चौदेवी सदी में कुबबत अल इसलाम मश्चित दिल्ली और चित सिर्फ आगरा के लिए में जल्दवार निर्मार को दिखाती इस चित का लिए इसे अकबार नामा से लिया गया है निर्मार कार में चूना पत्तर सिमेंट का प्रियो बढ़ गया या उच्छ साड़ी की सिमेंट होती थी जिसमें पत्तर के टुकड़ों कि मिलानी से कंक्रेट बंदी थी इसकी वज़ाई से विसाल धाचों पर निर्मार सरता उत्तेजी से होने लगा चित्त छे में निर्मार इसतर पर नजर डाल लें क्या फरक परता है नजर यह ज़िए बात करते हैं मंदिरों और मश्जिदों और होजों का निर्मार बहुत सुन्द तरीके से किया जाता है क्योंकि वे उपासना की स्थल थी बेयक्ट्ने सरक्षक की सक्ति धन बेवाव तथ दर्सन करते थे उधारन के लिए राज राजिसों मंदिर को लिया जा सकता है एक अविलेक से इस बात का संकित मिलता है कि इस मंदिर का निर्मार राज राज देव ने अपने देवता राज राजिसों की उपासना ही दूर किया था ध्यानने की राजा और उसके देवताओं की नाम काफी मिलते जुदते, राजा ने इस तरह का नाम इसलिए रखा, क्योंकि यह नाम मंगलकारी था, और राजा स्वयं को इस सुर्व के रोम में तिखाना चाहता था, दार्मिक अनुष्ठान के जरिये मंदिर में एक देवता राजा राजत्यों दूसरे देवता राज राजिस्तुरों का सम्मान करना था मुगल एक साही वास्तु सिल्पी मुगल बासा साह जाहा के इतिहास कार्मे सासक को समराज बगधरम की कार साला का वास्तु सिल्पी बताया सभी विसालत मंदिरों का निर्माट राजाओं ने करवाया मंदिर के अन्न लगू द्युपता सासक के सहयोगियों तथा अधी नस्तों के देवी देवता थे यह मंदिर सासक और उसके सहयोगीयों द्वारां सासित विसका एक लगो रूपत ही था जिस तरह से भी राज किये मंदिरों में एकट्टी होकर अपने देवताओं की वासना करते थे एसा पितीत होता था मानो उन्होंने देवताओं के नियाय पिरिये सासन को पिद्वी पर ला दिया अपनी नई रातानी सहा जहार नावाद मैं सहा जहार द्वारा बरवाई गी जामी मस्ची देखिए जी मक्का की और संकेत को केवला कहते हैं टेवर याव रखे मुसल्वान, सुल्टान तबात साय स्वयम को भगवान के उतार होने का दावा तो नहीं करते थे किन्तु फारसी दरवारी इतियास कारूं इतियासों में सुल्टान का वड़न अल्ला की परच्छाई के रूम में हुआ है दिली की एक मस्चित के अविलेक से पता चलता है कि अल्ला ने अलाउत दीन को साज़क इसलिए चुना था क्योंकि उसने अतीत के महान विधी करता हूं मूसा और सुलीमान की विशिष्टाय मुझूद थी सबसे महान विधी करता और वास्तुकार अल्ला स्वयम था उसने आविवस्था को दूर करके विश्व का सजंग किया तथा एक विवस्था और संतुलन कायम किया सत्ता में आने परपितेक राजवन्स के राजा ने सासक होने के अपने नेतिक अधिकार पर और जोड़ाला उपासना के स्थानों के निर्बार ने सासकों को इस्तुल के साथ अपने घनिष्ट संबन्दी की उद्गोषना करने का मौका दिया ऐसी उद्गोशनाय तेजी से बदलती राजनिती के संदर में महत्तोगेण कर लीती थी सासकों ने विद्वान तथा घनित धरम निष्ट ब्यक्तियों को भी आसर विदान किया और अपनी राध्धानियों तथा नगरों को महत्तोगेण सांसकेते केंदरों के रूम में परिवर्टे करने का प्रयास किया इन सब के उनके सासंतता राजी को ख्याती मिली जल का महत्त फारसी सब्थ आवाद और आवादी आप सब्द से निकले जिसका रत होता है पानी आवाद सब्द उस जगहें के लिए इस्तिमाल होता है जहां बसावट हो इसका एक अनरत खुसाली भी है आवादी का जन्चंक्या एवन संब्रिधी दोनों भी है ब्यापक समझ यह थी कि नियाय पिये राजर का राज ऐसा होगा जहां पसाली होगी जहां परियात बरसा होगी इस तरह होजों और जलासें के निर्माड दोरां बहु मूल पानी उपलग्द कराने की कारी की बहुत पिसंसा की जाती थी सुल्दान इल्दुत में इसने देहली एकोई ना की एकदम लिकट एक बिसाल तालाव का निर्माड करके प्यापक सम्मान प्राप किया इस बिसाल जलासे को वोज ए सुल्दानी अत्वा राजा का तालाव कहा जाता था क्या आप इसे अध्यातीन के मार्चित एक में ढून सकते हैं सासक प्रया सामन लोगों के लिए बड़े और छोटे भोजों तालावों को निर्माड करवाते थे कभी-कभी में मंदिर या मस्चिद गुरुद्वारा कहसा होते थे यह हर मंदर साहव सवन मंदिर उसका पपित सहुवर है अमरस्वर में ठीक है पंजाम में मंदिरों को क्यों नश्ट किया गया थे राजा मंदिरों का निर्माड निसकती धन संपदा और इसुर की पिति निश्ठा के बिदर्चन ही तूप रद्दे थे ऐसे से मैं यह बात आश्च जजनक नहीं लगती है कि जब उन्होंने एक दूसरे की राज्यों पर आकमल किया तो उनों ने प्रेया ऐसी इमारतों का पर निसाना साधा नवी सितापदी के आरब में जब पान राजा स्री बंदब ने स्री लंका पर आकमल कर राजा सैन पिथम को पराजित किया थे उसके विशा में बहुत विच्चू बाई इतिहास कार धम कीर्थी ने लिखाए कि सार की बनी बुद्ध की मूर्ती और बेवेंड मट्पों में रखे सौनी की बितमाई इन सभी को उसने चप्त कर लिया संगिली सासक के आत्मा भियान आत्मा भीमान को इससे जो आघात लगा उसका बदला लिया जाना सवभाविप्ता अंगले संगिली सासक सेंदुतिय ने मूर्ती को ढूंट लेका लें और बापस लाने हितू महत्फों प्रयास मुगल चारवाग हुमाईक मगबले का चारवाग दिली में ठीक रेका है कसमीर में साली मार भाक का सेंदी दा चारवाग ने लालमाहल बारी में चारवाग को तटिय भाग की रूम में अपनाएगे उसी तरह ग्यारवी सुतादी ग्यारम में जब चोल लाजा राजिंद विथम ने अपनी राध्दानी में सिब मंदिर का निर्मार करवाया था तो उसने पराजी सासकों से जब की गई उतकरिष्ट की दिमाओं से इसे भर दिया एक अधोरी सुची में निमने चीज़ें समले थी हैं चालोपकों से प्राप्त एक सूर पीठी का एक गड़ेस मूर्ती तथा दुरगा की कई मूर्तिया पूरवी चालोपकों से प्राप्त एक नंदी मूर्ती उडिशा के कलिंगों से प्राप्त भेरों सिब का एक रूप है भहरवी की एक पितिमा तथा बंगाल के पालों से प्राप्त काली की मुर्ति. गजनी का सुल्टान महमूद राजे दुपितम का समकाली था. भारत में अपने अभियानों के दोरा नोसने पराजित राजाओं के मंदरों को आपवित किया, उनके धन और मुर्तियों को लूट लिया, उस समय सुल्दान महमूर कोई बहुत महत्कुन सासक नहीं था, लेकिन मंदरों को नश्ट करके खास तोर से सौमनात का मंदिर, उसने एक महान इसलामी युद्धा के रूम में स्रेप प्राप्त करने का प्रयास किया। उन्हें लूट करते थे, अब बात करते हैं बाग मकबरी के लिए, मुगलों के दीन वास्तुकला और अधिक जटिल होगी, बावर हुआयो, अकवर जहांगी, विसिस रोप से साह जहां, साहित कला और वास्तुकला में बहत्तीगत रूची लेते थे, अपनी आत्म कथा में ब बनाने में अपने रूची का बढ़न किया है, अकवर ए बाग, अकसर ए बाग दीवार से ग्रेव उते थे, तता किंतिम नहरों द्वारा चार भागों में बीवाजित, आयताकार हाथे में इस्तित थे, और चारिक बागों की उजना और उनकी बनाने तता खाका तियार करने में बावर ने अपनी रूची का बाइडन किया, चार समान हिस्तों में बटे हुए होने के कारण इस चारवाग के लाए, चारवाग बनाने की परंपरा अकवर के समय से शरू हुई थे, कुछ सरवाधिक सुन्दर चारवाग को कस्मीर आगरा, दिल्ली में स जहांगीर और स सहांजहाने बनवाय था, अकवर के सासनकाल में कई तरह की मत्पून, वास्तु कलात्मा नवाचार गयों, इनकी पेड़ा अकवर के वास्तु सिल्फियों ने उसके मत्द एसी आई, पूरवज तैमूर के मकवरों से लिए, हुमायू के मकवरिय में सबसे पहली बात देखन उंचा था, उंचा महराबता प्रवेश्टवार मोगल वास्तु कला के मत्पून रोप में बन गए, यह मकवरा एक विसाल उपचारिक चारवाक कीमत में रिश्दित था, इसका निर्वाड आठ सुरवों, अत्वा हस्त बेहिस्त की परंपरा में हुए था, जिसमें एक कें जिंद्री एकक्ष, आठ कमरों से गिरा हुआ होता था, इस इमारत का निर्वाड लाल बलुगा पत्तर से हुआ था, इसके केनाडिक सफेज संगमरबर से बने थे, चित्त दस काबूल में चारवाग का खांका बनाती समय, बावर 1590 की एक जित्तकारी ध्यान ने कैसे रास्ते पर एक दूसरे को काट दी नहरे, चारवाग योजना की विसिस्ता बनाती है, यह आपके दिल्ली में दीवाने, आम में सिंगासन का चच्चा, इसका निर्मार 1688 में पूरा किया गया, साह जहां की सासनकाल के द्वरान, मुगल वास्तुकला के विभिन तत्त, एक विसाल सदभावना, सब्ध, भावपून संसलेशन में लिया गया, मिला दिये, साह जहां की सासन मे अनुवरत, निर्मार कार चलते रहे, विसेस रूप से आगरा और दिल्ली में, सार्वजनिक और व्यक्तिकर सभावितू, समारों, कच्चा, दीवाने खास, दीवाने याम, कि योजना बहुत सावधानी पूर्ण, उर्वक बनाई जाती है, एक विसाल आगन में, अंगन मे इस्तित के दरवाद, चेहल सुतून, अत्पर चारीश खम्मों के सभाववन भी कहलाते थे, साया के सभाववन बिसिस रूप से, मुश्जित से मिलते जुलते बनाए गए, उसका सेंगासन जिस मंच पर रखा था, उसे प्रयार केवलान, नवाज के दोरान, मुसल्मानों क सामने की दिसा कहा जाता था, क्योंकि जिस समय दरवाद चलता था, उस समय पितेक बैठती, उस ओर की मुहिं करके बैठता था, इन वास्तू कलात्मा अभील अक्चनों का इस ओर इसारा था, कि राजा पित्वी पर इस्वर का पिती निदी, पित्रा दूरा, उत्केडे अध्वा बलुआ पत्थर पर रंगी, ठोस पत्त्रों को दबा कर बनाएगे सुन्धर, तधा अलंकर नमूले। आर्पीयस को गेड़ा बजाते हुए चित्तित किया गया था, ऐसा बाना जाता था कि आर्पीयस का संग्धी, आक्रामक, जानवरों को भी सांत कर सकता था, बेसांती पूर्वक एक दूसरे के साथ रहने लगते थे, सान्या के सारविजनिक सभाभवन का निर्मान यह सूच करता था, कि नियाय करते समझ राजा उचे और निर्मान सभी पकार के लोगों के साथ समार बेवार करेगा, सभी सदभाव के साथ रह सकेंगे। सासन के आरंबिक बरसों में सायजा की राथानी आवराती, इस सहर में विशेष्ट बरगों में अपने घरों का निर्मान यमना नदी के तड़ पर करवाया था, इनका निर्मान चारवाग की रजना के ही समार उपचारिक बागों की बीच में हुगा था, चारवाग की उज नदी तटों के पास बाग के विल्कुल किनारहों पर होता था, साज्या ने अपने सासन की भव्यतम वास्तु कलात्म को पलग दी, ताजमायर के नक्से में नदी तटों बाग की युजना अपनाई, यहां सफेद संगमर्मर का मकपरा नदी तट के एक चबूत्रे पर था, त नदी पर सभी अभी जात्वों की पहुँच पर नियंतरहेतू साज्याने इस वास्तु कलात्म को विक्सित किया, दिली में साज्यानाबाद में उसने यहाज सहे निर्मित कर वाय उसमें साही मेल नदी पर इस्तित्ता केवल विल्छिष्ट कृपापराफश्त अबी जही जैसे उसके बड़े बेटे दारा से को कुई की नहीं आगरा का ताजमहल है जिसका नम्याद 1643 में पुरा हुआ आगरा का ताजमहल देख लिए यहीं से दर्शन कर लिए चित 14 एक नक्से से आगरा के नदी तट बाग का सहर पुनर कल्पित दिस से ध्यान दें कि कैसी है उना के तुनूर तटों पर अभी जातों के बाग महल इस्तित ताजमहल बायूर और चित 15 में दी गई दिल्ली की साह जाहनाबात की यूजना की तुलना आगरा की यूजना से करना है यह आपका चित 1850 का साह जाहनाबाद का एक नक्स है वह आसा का निवास इस्ता है सहर कापी घना बसा हुगा लगता है लेकिन क्या आपको यहां कई बड़ी बाग भी दिखाई देते हैं क्या आप मुख मार्ट पर जामी भर्ष्चित दूए सकते हैं इसमें यह यह अन्य सभी को अपने घरों का निर्मारी अमना नदी से दूर सहर में करवाना पड़ों बात करते हैं चित वा समराज आठवी वा अठारवी सताथी के बीच जल निर्मार संबन्ती गतिवितियों में बड़ोत्तरी हुई तो विभेन चेत्रों के बीच पिचारों का भी पर्याप्त आदान पिदाने हुए एक चित की परंपराय दूसरे चेत द्वारा अपना ही उधारन के लिए बिजयरंगर की वास्तु कलात्माः सहली का बहुत बंड़ा प्रभा सो मतुरा की नेकर घ्रस्तित बिर्दावन में बने मंदिरों की वास्तु कलात्माः सहली फट इपसिकोर स्हली के Mookल महिलों में न embarrass से बहुत मिलती उती विचाल समराजियों की निर्भार न बीभीन चित्त्रों उन मुगल सा तक अपने भवनों के निर्माण में चेत्री है वास्तुकलात्मक सहली अपनान में विस इस रोख से दक्च के उधारन के लिए बंगाल में इस्थानी है सासकों ने चप्पर की जोपड़ी की समान दिखने वाला चत का निर्माण करवाई मुगलों को यह बंगला गुम्मद इतना पसंद आया कि उन्होंने अपनी बस्तुकला में इसका प्रयोग किया अन्य चेत्रों का प्रभाव भी सफ़श्टा अक्बर की राजदानी पतेव पर सिक्री कि कई इमारतों पर गुजराद ब मालवा की वास्तुकलात्मक सेलियों का प्रभाव परता है बिंदावन में गोविन देव की मंदिर का दुरुनी भागे इस मंदिर का निर्मा लाल बलुगा पत्थर से हुआ दो पित्ती छेदी महरावों पर ध्यान दे जिन से इनकी उन्होंची बीद्रिचत का निर्मा किया वास्तुकलागी यह सेलिए उत्तरपुर्वी इराद से जाने के बाद भी उनके आसा में विक्सित वास्तुकलात्मक सेलिए नियंतर पेव में रही अन्न सासकों ने जब भी स्थापित करने का प्रयास किया यह सेलिए अपनाईगी चित सब्तरे भतेव और सिक्री के जोदावाई यहांका फतेवु सिक्री के जोदावाई महल में चट के विस्तार को समाल में दिखराया है समाल ते अलंकरत स्थम या टेग यह गुजराच चित की वास्तुकलात्मक परंपराओं से प्रभावित हैं आस्मा चूते चर्च वारवी सताब्दी से प्रांस में आरंबित भावनों की तुल्ला में अधिक मुचे बालके चर्चों का निर्मार प्रया सुगा बास्तु बला कि यह सेली गोथिक नाम से जाने जाती हैं इस सेली की विशिष्टाएं हैं नुकिले उँचे में वराव रंगीन काच का प्रयों जिसमां प्रया वाइविल से लिए गये द्रसों का चित्रन ओडते हुए पुस्ते दूर से ही दिखने वाली उँची मेनार हैं गंटी वाले बोज बाद में चर्च से जुड़ी इस वाद बहस्तु कलात्मक सेली के सरवोत क्रेश्ट ग्यातोधार्णों वैसे एक पेरिस का नाट्रेडम चर्च हैं बारेवी और तेरेवी सिताप्नियों के कई दस्कां में इसका निर्माड हुए ठीक है यह आपके लिए कुछ कुश्टन्स दिए रहता है अब भी आसके लिए टेलीग्राम पर डाल दीती है ठीक हुआ से डाउनलूड कर लेजिए तो यह था हमारा माजवा चेप्टर अहांगी बात करेंगे हम रूप चटवे चेप्टर के बारे में इसमें देखेंगे नगर व्यापारी और सेपीज नमस्का दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहते थे N T E I T कक्षा साथवी की हमरा आतीद सेकेंड की नाम से जो आपकी वुक्स है उसके बारे में हम लोग देख रहे हैं तो याद रखना कक्षा चटवी की सभी वुक्स हमारे लिए जो है मत्पूर्ती देख चुके हैं और कक्षा साथवी की सामाजिक एवं राजनितिक जीवन भाग दो के बारे में देख चुके हैं और यह हमारी हमारा आतीद भाग दो के बारे में बात कर रहे हैं तो इसमें हम लोगों में अभी तक आपके पांच चेप्टर खतम कर चुके हैं पांचवा चप्टर खतम किया था सासक और इमार्ति इसमें बात करने वाले हम लोग नगर, ब्यापारी और सिल्वी जन एक बात को मैं बारबार करता है आप हूँ और कहता रहूँगा कि इसे एक कहानी की तरह सुनिये पर चाहे पढ़िये क्योंकि इसमें अगर दिमात लगाओगे विल्कुल भी समझ में नहीं आने बाला है क्योंकि इसमें कोई भी ऐसा सब्द नहीं है यो आपको समझ में ना है अगर आप हरवड़ा के पढ़ोगे याद देखोगे विल्कुल आपके समझ में नहीं आएगा तिसे कहानी की तरह पढ़ना है एक मद्य युगीन नगर की यात्रा पर आया कोई यात्री उस नगर की बारे में कैसी आकांच्याएं रखता होगा या इस बात पर निर्वा करता है कि वह नगर किस पिकार का था क्या हुआ एक मंदिर नगर था या फिर एक पिसासनिक कैन्द एक वाडिजिक सहर या फिर एक पत्र नगर अथवा किसी यन्य पिकार का सहर था वस्तुता कई नगर तो एक साथ अनेक पिकार के थे वे पिसासनिक नगर थे और साथ-साथ मंदिर नगर होने के साथ पर वाडिक्जिक कारकलापों और सिल्व उत्पादन के कैंद्वी थे। मद्द और दच्छें भारत में ब्यापार और सिल्व कारी उत्पादन के कुछ प्रमुक कैंद्वी यह आपकर काबुल, पुस्कर, अजमेर, ब्रिंदावन, मुरिष्टीदाबाद, कलकत्ता, सौमनात हो गया, एहम्दाबाद हो गया, बीदर हो गया, यहीं गोलकंडा हो गया, यहां मदूरे, औरेयू, तंजावुरें, महावलिपुरम, मद्रास्तिरूपति, यह आपके हम भ आपने चोलवंज के बारे में पढ़ा थे, आईए हम अपनी कल्पना के घोड़े पर सवारप पर, चोल गार्याओं की रातदानी, तंजावुर, जैसा कि वह एक हजार वर्स पहले था, कि यात्रा पर चले, बस में बारंग मही ने बहने वाली, कावियनी नदी, इस सुंद लोग नगर के वास्तुकार कुंजर मलन, राजराज पेरुद, पेरुद, चन की वास्तुकला की पिसंसा करती हुए नहीं तक थे, हमें वास्तुकार का नाम इसलिए पता है, कि उसने गरब से अपने नाम को मंदिर की दीवार पर उत्कीन किया, मंदिर के भीतर एक विसाल स से दिंगिस्ता पे थे, इस मंदर के अलावा नगर में अनेक राजमहल भी है, जिनमें कई मंदख बने हुए हैं, राजा लोग इन मंदखों में अपना दर्वाल लगाते हैं, यहीं से भी अपने अधिनस्तों के लिए आदिश जारी करते हैं, नगर में सैन सिवर भी बने ह नगर उन बाजारों की हल्चल से बढ़ा हुए है, जहां अनाज मसालों, कपड़ों और आभू सुनों की बिक्री हो रही है, नगर के लिए जलकी आपोर्ती, कुओं और तालावों से होती है, तंजाब और और और्स के निकटवर्ती, नगर, उरेईू के सालीम, बुनकर मं पंद्र के उस्साव के लिए जंडे, जंडियां बनाने का कपड़ा, राजा और अभिजात बरक के लिए बढ़िया सूतिवस्त और जन साधारान के लिए मौटा सूतिवस्त तियार कर रहे है, यहां से कुछ दूरी पर स्वामी मलाई मेस्तु, अत्वा मूर्ती का उत्तमक मूर्तियां तथा लंबे सुंदर घंटा धातु की दिव बना रहे हैं, बात करते हैं मंदिर और तीज इस्थाम, तंजाब और एक मंदिर नगर का भी उधारन है, मंदिर नगर नगरीकर्ण का एक अतेंथ महत्कून के तीरोप पिस्तुत करते हैं, नगरीकर्ण नगरों के विकास की पिल्क्रिया हैं, मंदिर अक्सर समाल और अरुजविवस्था दोनों के लिए अतेंथ महत्कून होते हैं, सासक बेविन देवी देवताओं के पिती अपनी भक्ती भावों दर्सानिकली मंदिर बनाते थे, बेमंदिरों को भूमी धन अनुदान में देते थे, जि परवत सव मनाये जाते थे, मंदिर के दर्शनारती भी दान दच्चना दिया करते थे कासा गंटा धातू लुप्त मौम तक नेगी कासा एक मिस्ट धातू उती है जो तामे और टिन यानि के रौगे के मेल से बन दी है गंटा धातू में रौगे कानपाद, टेन कानपाद किसी भी अनकिस्मे कांसे से अधिक हुरता है या गंटे जैसी द्रौनी उत्पन करती है चोल कालिन कास मूर्थी लुप्त मौम तक्नीक से बनाई जाती थे इस प्रेविधी के तंतरगत स्तरपितम मौम की एक पिधिमाप बनाई जाती थी इसे चिकन मिट्टी से पूरी तरह लीप कर सूखने के लिए छोड़ दिया जाता था जब वह पूरी तरह सूख जाती थी तो उसे गरम किया जाता था और उसके मिट्टी के आवरण में एक छोटा सा छेत बना कर उस छेत के रास्ते सारा फिगला हुआ मौमबार निकाल लिया जाता था फिर चिकनी मिट्टी के खाली सांचे से उसी छेत के रास्ते पिली हुई धातु भल दी जाती थी जब वह धातु ठंडी होकर ठोस हो जाती थी तो चिकनी मिट्टी के आवरण को सावधानी पूरवग हटा दिया जाता था उसमें से निकली पीदमा को साफ करकी चमका दिया जाता लैगा समय की साथ बड़ी संख्या में पुरोवत पुरोयत, पुजारी, कामगार से भी ब्यापारी, आदी मंदिर, तथा उनके दर्सनार्थियों ये तीरत यात्रियों की आवसक्ताओं को पूरा करने के लिए मंदिर के आसपास बसते गए इस पिकार मंदिर नगरों का भी कास हुआ, इसी रीती से मंदिरों के चारोर अनेक नगरों का आरविभाव हुआ, जैसे मद्यपिदेश में भेल स्वामिन, भेल साथ या विदी साथ गुजरात में सौना, कुछ अन्वात्पून मंदिर नगर तमिलानु में कांची पुरम औ मादूरे और अन्दगरेश में तुरुपति, तीर्ष्थ इस्थल भी धीरे धीरे नगरों के रूम में बिक्सित हो गए, ब्रन्दाबन, उत्तरफ्रेश, तिरुवन मलाई या कतमिलानु, ऐसे नगरों के दो धारन है, आज में राजिस्थान, वारेवी सताप्ती में सूबा मुख्यालय बन गया, यह नगर धार्मिक सहस्तित का एक उत्करष्ट उधारन पिस्थ उत्करता है, सोपिसित्थ, सोफी संद, ख्वाजा, मुईनुजदिन, चिस्ति, जहां बारेवी सताप्ती में बस गए थे, उनके दर्शनारती एबं सिधालूर, सभी बंतों मत के पुगा करते थे, आजमेर के पास ही पुस्कर सरोवा है, जहां पराचीन का से ही, तीर्टियाती ही आती रहे है इस इस इस्तल, छोटे नगरों का संजाल, आठवीस दापदी से ही महादीब में अनेक छोटे-छोटे नगरों का संजाल विछने लगा था, संभावता उनक मंड, पिका, बाद में जिसे मंडी कहा जाने लगा होती थी, जहां आसपास के गाउंवाले अपनी उपज बेंचने के लिए ला देते, उनमें ऐसी गलिया थी, जहां दुकाने एक बाद एवं बाजार थे, जिने हट, बाद में हट कहा जाने लगा, इसके अलावा बिंड, बिन निपकार के कारिगरों, सिल्पीयों, जैसे कुमारों, तेलियों, सक्कर बनाने वाले, ताड़ी बनाने वालों, सुनारों, लोहारों, पत्थर तोडने वालों, आदी के अलग-लग बाजार होती थी, कुछ ब्यापारी तो नगर में इस्थाई रोप से बसकर अपना का इतने, और दूरबर्ती स्थानों के उत्पाद, जैसे खोड़े, नमक, कपूर, केसर, फान सुपारी, और ताली मेर्च, जैसे मसाले, बेंचने के लिए आते थी, देखिए, नगर का एक बाल्यार का चित, आपके यहां इस तरह की लगते हैं, आप लोग बता सकते हैं, आप लोगों ने इस तरह की अगर आपकी तरफ अभी भी मेला लगते हैं, क्योंकि कई जगर एक दिन इस्थाइब कर दिया जाता है कि मंगलबार हूँ करियार, सनीवार कोई भी दिन उस दिन को आप बाजार लगता है लोग बाहर से आप ती में यह अपने सामार बेंचनेंगा चलिए बताईए अगर आपके यह लगता है इस तरह अगे वाप करते है आमतोर पर कोई सामन्त यानि परवर्थी काल का जमीदार इन नगरों में या इसके आसपास किले बंदी कर महिल बना देता था ऐसे सामन्त ब्यापारियों, सिल्बकारों तथा उनके ब्यापार की बस्तुओं पर कर लगा देते और कभी-कभी इन करों का जमीदार उन इस्थानिये मंदरों को प्यदान कर देते थे जिनका रह्मार स्वयमून के द्वारा या धनान्या ब्यापारियों द्वारा कराया गया घुदतर ऐसे अधिकारों का अविलेकों में किया गया है जो आज भी पाए जाते हैं ये चिताप का लपड़ी पर नकासी करता हुआ एक कारी गए बाजारों पर कर यह राजिस्तान से प्राप्ते एक दस भी सदाप्दी के अभलेक का सारान से जिसमें बेज सुल्क दिये गये हैं जो मंदिर फ्रादिकारियों द्वारा वस्तूओं के रूम में बसूल किये जा सकते हैं सक्कर गुड रंग धागा रुई नारियल नमक सुपारी मक्खन तिल तेल और कपड़े पर कर लगाए जाते थे इसके अलावे ब्यापारी पर धातू की चीज मेचने वालों आस अउकों तेल पसू चारे और अनाज के बोरों पर भी कर लगाए जाते थे इन मेंसे कुछ करत बस्तू रूम में और कुछ अन नगद रूम में कुछ आपके बस्तू के रूम में ले लिये जाते थे और कुछ नगद बात करते हैं बड़े और छोटे व्यापारी व्यापारी कई पेकार के हुगा करते थे उनमें बाजा बंजारे लोग भी सामिल थे कई ब्यापारी बिशिस रूप से गोड़ों की ब्यापारी अपने संग बना दे थे जिनका एक मुखिया होता था और वह मुखिया उनकी योड़ से गोड़े खरीदने के एक चुक योद्दाओं से बाचीत करता था चुकि ब्यापारी को अनेक राज्यों तथा जंगलों से उपकर गोड़ना पड़ता था इसलिए वे आमतोर पर काफले बनाकर एक साथ याध्रा करती थे और अपने हितों की रक्षा के लिए ब्यापार संग गिल्ड बनाती थे दच्छन भारत में आठवी सिदापती और परवर्ती काल में अनेक ऐसे संग थे उनमें सबसे पिसे दिथा मडी ग्रामन और नाना देशी ये ब्यापार संग प्रायदीप के भीतर और दच्छन पूल एसिया तथा चीन के साथ साथ भी दूर-दूर तक ब्यापार करते थे इसके अलाबा चिट्टियार और मारवाडी ओसवाल जैसे संदाय भी थे जो आँगे चलकर देश के इधान ब्यापारी समू बन गए गुजराती ब्यापारियों में हिंदो बनिया, मुसलिम, बोहरा दोनों संगडाय सामित थे बेदूर-दूर तक लाल सागर की बंदरगाओं बफारस की खाड़ी पूर्व अफीका, दच्छनपूर्व एसिया चीन से व्यापाज करते थे बेन पतनों में कपड़े, मसाले बेंचते थे बदले में अफीका से सोना और चान्दी, दाथ, दच्छनपूर्व एसिया और चीन से मसाले, टिन, मिट्टी के नीले, वर्तन और चान्दी लाते थे पश्मी तटके नगरों में अर्वी, फारसी, चीनी, यहूदी और सीरियाई, ईसाई बस गए थे लाग सागर के बंदरगाहों में बेंचे जाने बाले भारतिय मसाले और कपड़ी इतालवी ब्यापारियां द्वारा खरीते जाते थे वहाँ से भी उन्हें आगे एउरोपिये बाजारों में पहुचाते थे उनसे ब्यापार में बहुत लाग होता था उस निकटी बंदिये जलवायों में उगाये जाने बाले मसाले, काली मिर्च, दालचिनी, जायपल, सौन्ट आदी इउरोपिये बेंजनों के मत कों अंग बन गए थे भारतिये सूती कपड़ा बहुत लभावना उर्दा था इस चीज़ें ही इउरोपिये ब्यापारियों को भारत तक खीच लाइं समय के साथ साथ ब्यापार और नगरों का प्रोप किस पिकार बदला इसके बारे में हम सीख आँगे पढ़ने बाले आपको पता होना चाहिए जो भी यापकी यहाँ, इसी केरी आये थी वह राज़ करने के लिए नहीं आये थी सुरू में, वह ब्याबार करने के लिए आये थी इससी काबल काबल अपने पहाडी और बिसम भूध्रस के साथ सोलेवी सताप्ती सिराजनेतिक और अवाडिजिक दिर्ष्टी से महत्पूर बन गया काबुल और कंधार सोपिसेंट रेसम मारगों से जुड़े हुए थे साथी गोडों का व्यापार भी मुक्रोग से इसी मारग से होता था सत्रहभी सताप्ती महीरों के एक सौधागर जो बैप्टिष्टे टेवनियर ने अनुमार लगाया था कि काबुल में गोडों कव्यापार पिती वर्स तीच जार रूपे का होता था जो उन तेनों में एक बड़ी भारी रकम समझी जाती थी काबुल से मेवे, खजूर, गलीचे, रेसमी और कपड़े, ताजेपल, उन पपलात कर लाए जाती थी और महादीप तथा अन भावों में बहंचे जाती थी इसके अलावा गुलाम भी बिक्तरी के लिए लाए जाती थी बात करते हैं नगरों में सिल्प, बीदर के सिल्पकार, ताबे तथा चांदी में जड़ाई के काम के लिए इतने अधिक पिस्द थी बीदर के सिल्पकार की सिल्प का नाव ये बीदरी पढ़ गया पंचाद अर्ताद विस्करमा समदाय जिसमें सोनार, कसेरे, लोहार, राजमिस्तरी बड़ाई सामल थी मंदरों के निर्मार के लिए आवस्त थी इसके अलाबा में विदराई मैदों, बड़े-बड़े भावनों, तालावों और जलासें के निर्मार में भी अपनी महत्कुन भून का अधान करती थी इसी पकार सलियार, केकोलार जैसे भूनकर भी सम्रद्य साली समदाय बन गए थी वे मंदरों को भारी दान तच्चनान धिया करती थी बस्त निर्मार से सम्मंदित कुछ अन्यकार जैसे कपास को साफ करना, कातना, प्रणना भी सुतंत बेवसाय बन गए थी जिनके लिए विसे सगता की आवस्ता होती थी पीतल की चित जो आपका चाहरे हैं ये पीतल की मौम बत्ती दान पर खाला आवरन चित पाच सौल का बॉड़र बात करें सहरों के बदलते हुए बात करें कई सताफ्तियों के लंबे समय में एहम्दाबाद गुजराद जैसे कुछ नगर बढ़े ब्यापारिक केंदों की रूम में बिक्सित हो गए लेकिन तन्जावर जैसे कुछ अन नगर पहले की अपयक्छा बिस्तार तथा महत्त की दिर्ष्टी से सिकुड़ गए इसी काल में पश्चम बंगाल में भागी रती नदी के तट पर इसित मुर्षी दावा रेस्मी बस्तों के प्रमों ख्यंद की रूम में उबरा था वर्ष 19 बर्ष 1704 में कब 1704 में बंगाल की राध्धानी बन गया लेकिन इसी सतापदी के दौरान उसका सितारा डूग गया क्योंकि वहां के बुनकर एंग्लेंड की मिलों सिबन कर आये सत्य कपड़ों के साथ पित्ती यह उता में टिक ना सके बात करते हैं हमपी मसूली पटना और सूरे हमपी की वास्तुकला का संदर यह हमपी के आदे की टूटी पुई दीवार से बोच का दिश से ठीक ए जिस चित हमपी नगर किष्णा और तुंगवद्दा नदियों की घाटी में सित्य यह नगर 1336 में इस्थापित विजय नगर समराज का कैंदिस्तल था हमपी के सांदार खंडरों से पता चलता है कि उस सायर की किलेवंदी वो चिकोटी की थी किले की दीवारों के निर्बाण में कहीं भी गारे चुने जैसी किसी भी जोडने वाली मसालों का प्रियोग नहीं किया था सिलाखंडों को आपस में पसा कर गूता गया था कि देखिए कुछ भी कह लीजिए लेकिन सबके कारियर कुछ दिमाग वाले तो होते हैं बड़े क्योंकि अभी देखिए कोई भी मकान बना रहा है सौसा नहीं चल रहा है गिर जाटता है तब से अभी तक किले खड़े हुए है कोई परकनी बढ़ रहा है कुछ तो कला थी उन पेज ने 16 भी सतापती में हमपी नगर का वाइडन इस पेकार किया गवासे आने वाले लोग जिस प्रवेश द्वार से बुजरते हैं उस द्वार के भी तर राज्या ने एक अतन सुद्रन प्रचार प्राचीर वद नगर बसा रहा है जो दीवारों और बुर्जों से सुर उसके भी तर उसे रित्मे से बनाए गए बहुनों की अतन सुद्र कतार हैं जिनकी सब छतें सपार्ट हैं अपने सासंकाल में बिजय नगर के सासकूने जलासें नहरों के निर्माड में काफी रोचिली मालदेवी नदी के उबर 1.37 किलोमीटर लंबी मिट्टी के बांध व बीच एक विसाल पिस्तत बांध का निर्माड बिजय नगर के निकट एक विसाल जील के निर्माड के लिए किया जहां से जल्पू जलसेतू और नहरों द्वारा बगीचों और खेतों की तक सिचाई के लिए पहुंचाय जहता था आँगे बात करते हमपी की वास्तुकला विशिष्ट पकार की थी वहां के सावी साही भवनों में भव महराव और गुम्मत थे वहां इस्थम्मों वाले कई विसाल कच थे जिनमें मूर्थियों को रखने के लिए आले बने गुए थे वहां सुनेजित बांभगीचों में लिए थे जिनमें कमल और क्रोंडों की आर्थी वाले मूर्थिकला के नहुने थे पंद्रवी सोलेवी सताप्दी के अपने सम्रदकाल में हम पी कई वाड़िचे और सांस्किति गती बितियों से गुंजाय मान रहा रहता था उन दिनों के हम पी के वाजारों में मुसलिम, स जिट्टियों, पुर्दगालियों जैसे यूरोपिय व्यापरी के एजेंटों का जंगट लगा रहता था हम पी के बिट्टल मंदिर का पत्तर का रहते के देखिये मंदिर सांस्किति गतिविधियों के केंद होते थे देवदासियां बेरुपाक्ष मंदिर के अनेक इस्तम मात्री बर्व कहलाता है उन दिनों हमपी में अतेयन्त महत्कून परव माना जाता था पुरा तत्विधों ने उस महानवनी महानवमी मंच्की को खोज निकाला जहां राजा अपने अथितियों का स्वागत सदकार करता था अधीनस्त व्यक्तियों ने नजराने वभार किया लिया करता था वहीं बिराज मानवकर राजा नेथ एवन संगी तता मल यूद की कारेक्टरम भी देखा करता था 1565 में दक्किनी सुल्तानों गॉल्पुंडा बीजापूर एहमन नगर बराब बीदर के सास्कों के हातों बीजय नगर की पराजर के पाल हम्पी का बिनार सोगे वाडिजिकेंद क्या होते हैं वाडिजिकेंद एक ऐसा स्थान जहां विभिन उत्पादन केंदरों से आने व सक用 प्ष्च्ण का प्ष्चिम ब्रविजव की और कुछ समय बाद के एहमदवाद के सास Gobierno गुजरात में प्ष्च्णि मी व्यापार क्या होडिजिकेंद बल गया सूरत और मुझे की खाड़ी से होकर क्वश्चन मेसिया के साथ व्यापार करने के लिए मुख द्वार था सूरत को मक्का का पेसासन पिस्थान द्वार भी कहा जाता था क्योंकि बहुत से हजयात्री जहां से यहीं से रवाना होते थे मक्का के लिए सूरत एक सर्व देशी ये नगर था जहां सभी जाती हों धर्मों के लोग रहते थे सत्रह भी सतापदी में वहां पुर्दगारी हों डचों और अंग्रेजों के कारखाने एवां माल गोदाम थे अंग्रेज इतिहास का ओविंगर टन ने 1689 में सूरत बंदरगा का बढ़न करते हुई लिखा कि किसी भी एक बक्त पर भिन भिन देशों के बहुस्तन एक सो जहाज इस बंदरगा पर लंगर डाले खड़े देखे जा सकते थे सूरत में ऐसी अनेक दुकाने थी जो सूती कपड़ा थोग और फुठकर कीमतों में फ़र बहंची बहंचती थी सूरत के बस्त अपने सुनहरे गोटा किनारियों जरी के लिए बिस दे थे उनके लिए बश्चे मेसिया अफीका और ईवरोब में बायार उपलब थे राज ने विस के सभी भावों में से इन नगर में आने वाले लोगों की आवसक्ताओं को पूरा करने के लिए अनेक विस्तरामग्रे बना रखे थे वा भबबभवन असांग मनुडञ्यक स्था सूरत में काठिया बाड़ी सेठों तथा महाजनों की बड़ी-बड़ी सहुकारी कंपनियां थी वो लेखनिया की सूरत से जारी की हुन्डिया, हुन्डियों को दूर दूर तक मिस्से से काहिमा इराक से बसरा और बेल्जियम में एंट पर्प की बाजान में मानता थी हुन्डि क्या है आके? हुन्डि एक ऐसा दस्ता वीजे जिसमें एक बेक्ती द्वारा जमा कराए गई रखम दर्ज रहती थी हुन्डि को कई अन्यन पिस्तुत करके जमा की गई रासी प्राप्त की जा सकती है किन्तु सत्रह भी सताथी के अंतिम बत्सों में सूरत का भी अंध पतन पैरा हुए इसके कई कारण थे मुगल समराज के पतन के कारण बाजारों तथा उत्पातक ता की हानी पुर्द गालियों द्वारा समुद मारवों करने अंतर बंबई वारतमार में मुंबई से एपीतीयस प्रदा जहां 1668 में अंग्रेजी इस्टिद्निया कंपनी ने अपना मुख्यालाई इस्थापित कर लिया आसूरत एक मत्पूर्ण वज्जिक कैंद्र जोकिम भरा दौर मसूली पतनम के लिए चनोती मसूली पतनम या मचली पतनम नगर किष्णारदी के देल्डेशलम में बिकार की गद्धिवधियों का नगर था वॉल्लेंड और एंग्रेण्ड दोनों देशों की इस्ट इंडिया कंपनीयों ने मसूली पतनम पर नियांतर प्राप्त करने का फ्रेयातर किया क्योंकि तब तक वय आत्टक का सबसे महत्कून पतन था अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपनी के एक गुमास्ते बिल्यम मैथ वाल्ड ने 1620 में इन सब्तों में मसूली पर्टनम का बैडन किया यह गोल कुंडा का मुखपतन है जहां परमपूज इस्ट इंडिया कंपनी अपना एजेंट रखती है यह एक छोटा नगर है पर घहना बसा हुआ है बिना किसी चार देवारी के और खराब तरीके से बना हुआ है ना ही यह अच्छी जगह है इसके सभी जलप्रोत सरोत खारे पानी के पहले गरीब मच्वारा नगर था आंगे चलकर जहाजियों के लिए लंगर डालने की सुद्धा हो गई है जिससे ब्यापार लोग यहां रहने लगे तो चुकि हमारे तथा फॉलेंड के निवासी यहां इस तरफ पर आते जाते लहते यह उनके लिए निवास यह वर्स्ता करता है गुमास्ता यूरोपीय ट्रेडिंग कंपनी की ब्यापारिक गतिविदियों के प्रभारी अधिकारी आपके गुमास जिससे कि वहां का व्यापार पूरी तरह इस्ट इंडिया कंपनी के हांतों में ना चला जाए वेवन ब्यापारी समुखों गोलपंडा के कुलीन बर्वों फार्स्ती सौधागरों तेलगु कॉमटी चिट्यार और यूरोपीय ब्यापारियों ने नगर को घनी आवादी व विदार मीर जुम्ला ने जोगी स्वयम एक सौधागर था हॉल्लेंड वासियों और अंग्रेजियों को आपस में वेडाना शुरू कर दिया 1686 सतासी मुगल वासार औरंग्जेम ने गोलकुंडा को मुगल समराज में मिला लिये अब यूरोपीय कंपणियों के सामने अन्नवेकल रूपने की समस्या आपड़ी वी कंपणियों की नई नीति के अंतरत केवल इतना ही परयाप्त नहीं था कि पतन भीतरी प्रेश के उत्पादन के अत्मनों के साथ वो संबंद बना रखें बलकि इस बात पर की भी आवसकता मैसूस की लिए कि कंपणियों के नए केंद एक साथ राजिन के प्रिसासनिक और व ब्यापारी बंबई वर्थमान मुंबई कलकात्ता वर्थमान कोलकात्त मद्रास्प ब्रमवन ब्रत्मान में देशे चन्ने ही चलें तब मसूली पतनों अपने ब्यापार और समरिदी दोनों ही खुबया और अठारवी सताथी के दवरां उसका अधबतन हो पर है आज वाए चोटे से जीन से नगर से अजिक कुछ भी नहीं है बात करते हैं नई नगर और व्यापारी 16 भी और 17 भी सताप्ती में एवरोप के देश व्यापारी उद्देशों से मसालों और कपड़ों की तलास में लगे हुई थे जो इवरोप और पश्चमीद एसिया दोनों जगे लोग रिये हो गए थे अंग्रेजों, हॉलेंड वासियों और फ्रांसीसियों ने पूर में अपनी वाडिजिक गतिव दियों कभिश्थार करने के लिए अपनी अपनी इस्ट इंडिया कंपणी बनाई फ्यारम में तो मुल समुद्री व्यापार पर अपना नयंतर इस्थापत करने के लिए नौ सक्ति का फ्रेव किया और भारतिय व्यापारियों को अपने एजेंटों के रूम में कार करने के लिए मजबूर कर दिया अंत्ता अंग्रेज और महादीप में सरवाधिक सपल वाडिचिक एबं राजन धुलाई, रंगाई, आधी कलंदा अपना दे लिए इससे इन सिल्पों का बहुत विस्तार हुआ बारतिय वश्तों के रूप में रंग, रोटी जाएं, अधीकारी परिस्कर्ट होते गए किन्तु इस काल में सिल्पी, सिल्पकारों को कि सतद्दा गड़ने लगी सिल्पी जन पेसगी की प्रेडाली पर काम करने लगी, जिसका रतियाय था कि उन्होंने जिन एउरोपिये एजेंटों से पहले ही पेसगी ले ली थी, उन्हीं के लिए उन्हें कपड़ा बुनना होता था अब बुनकरों को अपना कपड़ा या बुनाई के नमूने बेंचने की सुतनता नहीं थी उन्हें तो कंपनी के एजेंटों द्वारा नेधारे बिज्याइन के कपड़े उन्हीं की मांग के अमसार पनाने पड़ते थे अठारगी सिताप्ती में बंबई, कलकत्ता और मद्रास नगरों का पुदैबगा जो आज किरमुक महानगर हैं सिल्फ और वाडिजिक के बड़े-बड़े परिवर्तन आई जब उनका जैसे कारीगर और सौधागर यूरोपीय कंपटी उत्वारा इन नगर नए नगरों में इस्थाफित बिलेक टाउंस में इस्थाफित इस्थानानतित हो बिलेक यानी देशी ब्यापारी और सिल्फ जनों को इन बिलेक टाउंस में सीमित कर दिया गया है जब गोरे साथ को ने मद्दरास में फोर्ट सैंट जॉर्च और कलकत्ता ने फोर्ट सैंट बिलियम की सांदार कोटियों में अपने आवास बना गई अठारवी सिताप्दी में सिल्फ कलाव अततान वाड़िजिक की अप कहानी ये हम अंगले कक्छाटवी में पड़ेगे थे प्रारवी कुन्नीस भी सिताप्दी में बंबई की एक सरण बासको डीगामा और किष्टोफार कॉलंबस पंदरवी सिताप्दी में एउरोपिय नापकुन्द्वारं समुद्रे मार्ट खोजने की अभूदवोर कार किये उनमें से अनेग नाविक भारतिय उम्मादीप तक पहुचने कमार्ग खोजने और मसाले प्राप्त करने की इच्छा से फेरे थे पुर्दगाली नाविक वासको जी गामा अटलांटिक महासागर के साथ साथ यात्रा करती हुए कैप और गोड़ वाप से निकल कर हिंड महासागर को पार करके भारत पहुंचा उसे अपनी पहली यात्रा को पूरा करने में एक बर्स से भी अधिक समय लग गया वह बर्स 1498 में काली कट पहुंचा अंगले वर्स पुर्दगाल की राधानी लिसबन लोट गया इस समुद्री यात्रा के दान उसके चार में से दो जहाज नश्ट हो गया एक सो सब्सक्र यात्रियों में से किवल चंवन जीरत बची इंप तेक्ष खत्रों के बाप्चु जो मार्ट खुले या खुजे गए भी अतेन्त लाफकारी से दुगे इसके बाद तो अंग्रेज, हॉलेंडवासी और फ्रांसीजी नाविकों ने भी उसका अनुसरण करना प्यारा कर दिया बहारत पहुचने के लिए समुद्री मार्गों की खोज एक अनुट टूपर इडाम निकला जिसके किसी को आसार नहीं थी एक इटली वासी, केश्टो पर कोलंबस ने बहारत पहुचने के मार्ग होजने के लिए अट्रलांटिक महासागर को पार करके पस्टिम की ओर यात्तागा करने का निश्यट किया उसका सोचना था कि पितवी गोल है, इसलिए हुए पस्टिम की ओर से भी भारत पहुंच सकता वर 1452 में वेश्ट इंडीज के तट पर पहुंच गए वेश्ट इंडीज का नाम इसनी ब्रहांती के कारण पड़ उसके पीछे, इस्पैन और पुर्दगाली की नाविक और विजेता भी वहां आते रहे, उन्होंने मत्थ और दच्चिन अमेरिका के बड़े-बड़े भागों को अपने कबजे में कर लिया और अक्सर उन पिदेशों की पहली वाली बस्तियों को नश्ट कर दिया यह आपके कुछ कुश्चन थे, अब भिहास के लिए ट्यूर से लगाते रहे, पीडियाफ टेलिगरम पर डढ़ लिए वहां से इतना वजोट रहे, इसमें आप लोगों ने देखा है, मंदिर नगर, नगरी केंट, बिसकर्मा, वड़िचिकेंट, ब्लेक टाउन क्या है इस तरह है कि जो भी आपके सब्द उभा गरें, उन पर ध्यान दिया करिए, क्योंकि इन ही सब्दों के को समझाने के लिए आपको इतनी कहानी सुनाई जाती है तो यह आपका छड़वा चर्टर था, नगर व्यापारी और सिल्पी जन, आँगे बात करेंगे, साथवे चर्टर में जन जाती है, खाना वदोस्ट और एक जगे बसी कोई समुदाय के बारे है नमस्कार दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे, NCEIT कर्च्छा साथवी की हमारा अतीत भाग दो के बारे में, तो इसमें अभी तक हम लोग 6 चेप्टर आपके खतम कर चुके हैं, साथवा चेप्टर हमें बात करनी है, जन जातियान, खाना वदोस्ट और एक जगे बसे हुए समुदाय के बारे में, याद रखिए बार बार मैं यही दोहराता रहा हूं, कि इसे जो भी आपकी NCEIT हैं, इसे एक बार आपको कहानी के तरह सुनिए या फिर चाहे पढ़िए लेकिन एक बार जरूर अच्छे से पढ़ लिए, एंड तक पढ़ते रही है, अगर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, थिर भी एंड तक पढ़ते रही हैं, क्योंकि हम अगर बीच में हड़ बढ़ाएंगे, तो बिल्कुल भी समझ में नहीं आने वाले हैं, ठीक है? तो तो इसमें ऐसा कोई टम्स भी नहीं है कि जो समझ में ना हा सके तो आप लोगों को एक बार अगर मन से बढ़ रहे हैं तो मुझे लगता है एक बार में ये 85-90 परसेंट आपके जो भी कॉंसेट हैं केलियर हो जाएंगे जैसा ये अध्याय दो, तीन और चार और में आपने देखा कि किस विकार राज्यों का उठ्थान और पत्थन हुआ है इस उठापटक के बीच की ही कलाओं, दस्तकारियों और उत्थपा तक गतिविधियों की नई किसमें सहरों और गाओं में फल्प हो रही थी एक लंबे अंतराल में कई महत्थपूर राजनेते सामाजे और आर्थिक परिवर्तन हुए लेकिन सामाजी परिवर्तन हर जगे एक समान नहीं थे क्योंकि अलग-अलग किसम के समाज अलग-अलग तरीकों से बिक्सित हुए ऐसा कैसे और क्यों हुगा यह समझना मत पूले जन्जातिय नित संताल संताल भी बोलतें से इस जन्जातियों देखिए इस उम्माधिप के बड़े हिस्से में समार्च और नीमनुसार पहले से ही बिवाजित था ब्रह्मणों द्वारा सुझाय गैनियम बड़े बड़े राज्यों के राजाओं द्वारा सुईकार किये गये थे इससे उंच और नीच तथा अमीर और गरीब के भी कफातला बड़ा दिल्ली के सुल्तानों और मुगलों के काव में सैणिवर्द समाज जाना जटेल हो गये वड़े शहरों से परे जन जातिये समाज अलवत्तराम दूसरे तरह की समाज भी उस समय मौजूद थे वो महादी के कई समाज ब्रह्मणों द्वारा सुझाय गये सामाजिक नेमों और करमकार्णों को नहीं मांते थे नहीं भी कई आसमान बरगों में विवाजिक थे अक्तर ऐसे समाजों को जन जातियां कहा जाता रहा है पितेक जन जाती के सदस्त नातिदारी की बंधन से जुड़े होती थे कई जन जातियां खेती से अपना जीवों को पारजन करती थे कुछ दूसरी जन जातियां के लोग सिकारी, संगराग या पसुपालक थे प्रया भे अपनी निवास इस्थान की प्राक्तिक संसानों का पूरा पूरा इस्तिमाल करने के लिए इन गतिविदियों का मिला जला रोप अपनाते थे कुछ जन जातियां खाना वद्रोस थी बे एक जगह से दूसरे जगह गूमती रहती थे जन्जातिये समुल सेवत रूप से भूमी और चारा गाहों पर नेंतर रखते थे और अपने खुद के बनाये नीमों के आधार पर परीवारों के बीच इनका बटवारे करती थे इस उमाधीर के विवेन निस्तों में कई वड़ी जन्जातियां खली पूली समंतरी जंगलों पहाड़ों प्रेगिस्थानों और दूसरी दुर्गम जगों पर निबास करती थे कभी-कभी जाती विवाजन पर आधारित अधिक सकती साली समाजों के साथ उनका टगराओ होना थे कई मायनों में जन्जातियों ने अपनी आज़ाधी को बरकरा रखा और अपनी अलहदा संस्किती को बचाए लेकिन जाती आधारित और जन्जाती समाज दोनों अपनी विवित किस्म की जरूतों के लिए एक दूसरे बद निरवर्त थे टकराओ और निरवर्ता के सम्मण में दोनों तरह के समाजों को धीरे धीरे बदलने का काम भी किया जन्जातियों लोग कौन थे समकाली नितिहास कारों मुसाफिरों ने जन्जातियों के बारों में बहुत कम जानकारी दी है कुछ अब बात को छोड़ दें तो जन्जातियों लोग भी लिखित दस्तावेज नहीं रखती थे लेकिन समर्द दिती रिवाजों और वाचिक मौके परंपराओं का भी संरक्षन करते थे यह परंपराओं हर नई पीड़ी की कुछ बिरासत में मिलती थे आज की दिहास का जन्जातियों पर दिहास लिखने के लिए इन वाचिक या परंपराओं को इस्तिमार करने लगी जन्जातियों लोग भारत की लगभर हर्चेत में पाय जाती थे किसी भी एक जन्जाति का इलाखा प्रभाव समय के साथ साथ वदलता रहता था कुछ सकती साली जन जातियों का बड़े इलाकों पनियतर था पंजाब में खोकर जन जाती पंजाब में लोग की खोकर जन जाती है 13 वी और 14 वी सदी के दोरान बहुत पिरवाव साली थी यहां बाद में गखर लोग जाना माजबूर थे उनके मुकिया कमाल खानगफ खर्ण को वादसाय अकवर ने मनसबदार बनाये था मुल्तान और सिंद में मुगलों दवारां अधीन कर लिये जाने से पहले लंगा और आरगोन लोगों का प्रिवुद अतेंद विस्त चित पर था उत्तर पश्टे में एक और विसाल इवब सकती साली जन जाती थी बलोच ये लोग अलग-अलग मुखियों वाले कई छोटे-छोटे कुलों में बटे दिए थी पश्टमी हिमालाय में गड्टी-गड्रियों की जन जाती रहती थी वो महादीब के सुदूर उत्तर पूर्विभाग पर भी नागा अहों कई दूसरी जन जातीयों का भी समोग था पिर मुख भारती जन जाती के चित जिसे आपका भील हो गया लंगा जन्जूरा खोकर गखर बलूची अरगोन समाज कोली जाटवास भील कोली काट्रों कोरुगा कुरागा बेतर आपको गौंड बैगरस खौंड कोयास गौडवाना याद रखिए कि आपको हल तरह से आपका अनक्सा योगी आपका भारत करें इसे याद होना चाहिए हल तरह से कोई ट्रिक मत बनाजिए एक सेड़ी से आप लोग राज्यों का किरम याद रख लीजिए ठीक है चुंकि जो हमें लोग मैप देखते हैं उसमें हमें अंदाजा दो रहना चाहिए कि कह कुंसा देश हमाना राज्य कुंसा बुंडा खोज खासी नागा ठीक है तो हमें अपना राज्यों के सभी का किरम देख लेना है और अच्छे से याद कर लेना है कुल परिवारों या घरों के एक ऐसी समों को कुल कहते हैं जो एक ही पूरबच की संतान होने का दावा करते ह जन जातीय संगतन प्रा नातिदाली या कोल समंधी निश्टा पर आभारे होते हैं मौजूदा बिहार और जिहारखंड के कई इलाखों में बारवी सदी तर चेर सरदार सहीं का उदय हो चुका था वात्साय अकवर के पिसिद्ध सैनापती राजमान सिंग ने 1591 में चेर ल लेकिन बेड पूरी तरह अधीन नहीं बनाएगे और अंग्जीब की समय में मुगल सैनाओ ने चेर लोगों की कई जनों पर कप्जा कई या इस जन जाती को अपना अधीनस्त बना लिये इस छित में रहने वाली जन जातियों में मुंडा संथाल या संथाल यग पी एउड उस भीसा और बंगाल में भी रहती थी पारनाटक और महरास्ट की पहाडियां कोली बरात कई दूसरी जन जातीयों के निवास थां थे कोली लोग गुझरात के कई इलागों में भी रहती थे कुछ और दच्छन में कुरोग, कुरागा, बेतर, मारवाद, दूसरी जंजातियों के विसाल आवादी थी पहिलों की बड़ी जंजाती पश्चिमी और मद्भारत में फैली भी थी सोलेवी सदी का अंत आत्या थे उन में से कई एक जगे बसे हुए खेती हैर और यहां तक की जविदार बन चुपे थे तब भी भीलों के कई को सिकारी और संगहट बने रहे मोजूदा चतिसगड मत्विदेश महराष्ट और आंद गरिस में गौंडलो बड़ी तादाद में फैली गुए थे राज में भीलो भीरन का सिकार देख दीजे भारत को बाहरी दुनिया से जोड़ती थे यहां मेवा एकट्टा करके उसे उंटों पर लादा जाता था मत्देशिया के ब्यापरी ऐसी वक्तुमें भारत लाते थे और बंजारी एवं अन्न ब्यापरी उन्हें इस थानिया बाजारा तक महुच जाते थे खाना बदोस और गुमनतु लोग कैसे रहते थे खाना बदोस चरवाहे अपने जार्गों के साथ दूर दूतर गूमते थे आपने देखा होगा अगर आप ग्रामिट चित में जहां इस तरह की खात्यान की व्योस्ता हो तो आप उन्हें आते हैं बेड़ा आती हैं लेके लोगा नहीं आते हैं आपके तरव गूमने आते हैं गर्मिएों के मौसम में यही हैं खाना बदोस गुमन तुजी से बोलते हैं दो उनका जीवन दूद और अन्न पसुचारी उत्वादों पर निर्भर था विखेती हर गरहस्तों से अनाज कपड़े वरतन और ऐसी ही चीजों के लिए उन गी इत्यादी का वीने में भी कलते थे कुछ खाना बदोस अपने जानवरा पर सामानों की लोलाई का काम भी करते थे एक जगह से दूसरी जगह जाते आते इस सामानों की खरीब फरोग भी करते थे खाना बदोस और भर्माडसील समूग खाना बदोस गुमंतु लोग होते हैं, उनमें से कई पसुचारी होते हैं, वो अपनी रेवर्ण और पसुगंद के साथ एक चारागय से दूसरे चारागय गुमते रहते हैं, इसी तरह दस्तकार फेरी वाला, नितक गायक, अन्य तमास भर्माडसील समूग अपना काम दना करते करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह की यात्रा करते हैं, खाना बदोस और भर्माडसील समूग दोनों अकसर उस जगह लोट कर आते हैं, जहां उन्होंने पेछले साथ दौरा किये था, बंजारा लोग सबसे मंधियों ब्यापारी खाना बदोस्ते, उनका कारवा टांडा कहला करते हैं, सुद्दान अलादी खिल जिए, बंजवराओं का भी इस्तिमाल नगर के बाजारों तक अनाज की डोलाई के लिए करते हैं, बातसा जहांगी ने अपने संस्मर्णों में लिखा है, कि बजारी बिभिन इलाकों से खाध्यानों के दवरान, बेब मुगल सेना के लिए खाध्यानों की ढूलाई का काम खरते थे, किसी विसाल सेना के लिए एक लाख बैल अनाज ठोते होंगे बंजारे 17.11 में भारत आने वाले एक अंग्रे जीब्यापारी पीटर मंडी ने बंजारों का बर्डन किया, सुबहे हमारी मुलाकात बंजारों की एक टंडा से लिए, जिसमें 14,000 बैल थे, सारे पसूर गेहूं और चावल जैसे अनाजुन से लदे होए थे, एक बंजारे लोग अपने साथ लेकर चलते थे, एक टंडा में कई परिवार होते थे, उनका जीने का तरीका उन भार वाहुकों से मिलता ज़ता था, जो लगातार एक जगए से दूसरी जगए जाती रहते, गाय वेल उनके अपने होते थे, कई बार भी सौधागरों के द्वारा बहारे पर न आनेगा होते थे, वहां से भी किसी चीज लाल लेते थे, जो किसी और जगए मुनाप्य के साथ बैची जा सकती, टंडा में छे से साथ सो तक लोग हो सकते, वे एक दिन में छे से साथ मील से जाना सफर नहीं करते, यहां तक कि ठंडे मौसम में भी, अपने गाय वेलों पर से सामान उतारने के बाद, वे उन्हें चड़ने के लिए खुला छोड़ दे थे, क्योंकि यहां जमीन परयापत और उने रोखने वाला कोई नहीं थे, कांस, मगरमच, कुट्टिया, कॉंड जन जाती उडिशा दोर, कई पस उचारी जन जाती हैं, मवेजी और घोड़ों, जैसे जानवरों को बालने पास, पोसने और संपर्न लोगों के साथ उन्हें बैचने का काम करती थी, छोटे मोटे फेरी वारे, फेरी वालों की पेवेन नजातियां भी एक गाउं से दूसरे गाउं पहमण करती थी, इलोग रस्ती, सरकंडे, कीचिय, खुस की चटाई, मो विच्चुक लोग भी गुमंदूर वदागरों का काम करती थी, नर्दकों, गायकों और अन्न तमास विजिनों की भी जातियां थी, जो विभिन नगरों गाउं में कमाई के लिए अपनी कला का फिदर्शन करती थी, बात करते हैं बदलता समाज नई जातियां और शेडिय जैसे जैसे अलत विवस्था और समाज की जरूरते वरती गई, नए उनरवाले लोगों की आवस्तकता पड़ी, वायडों के भी तर छोटी छोटी जातियां वरतने लगी, वधारन के ब्रह्मबणों की निक बीच नई जातियां सामने हैं, दूसरी ओर कई जातियां और साम बड़े, राजमिस्त्री, खुवी, ब्रह्मबणों द्वारा, जातियुक्रू में मानता दी गई, वर्ण की बज़े जाति समाज के संगटन का अधार बन दे, जाति पर विचार में उस, वरत्मान तमिलावडों के त्रू चिड़ापली तल्लुक में, इस्थित, विया, कि बारवी सताप्दी के अविलिक में, ब्रह्मबणों की एक सभा के विचार में उस का बैड़न मिलता है, बेरत्कारों, साब्देकर्द रद बनाने वाले, लोग की सामाजी की स्थिती पर विचार में उस कर रहे थे, उन्होंने इस जाति के कामकाज तर किये, जैसे मिवा बरवनाना सामरी थे, ग्यारवी और वारवी सदी तक आते आते चत्रियों के वीच नए राजपूत गोत्तों की तागत में काफी इजापा भूए, बेहूर, चंदिल, शालुक और दूसरे बंस परंपराओं से आते थे, इन्हों से कुछ पहले जंजातियों में आते थे औ शासकों ने सकती साली राज़ों की निर्माण में अपनी संपता का इस्तेमाल किये। सासकों के रूम में राध्पूत गुत्तों को के ओधय के उधारन कर जन जातिये लोगों ने अनुसरन किये धीरे धीरे बेरमणों के समरतन से कई जन जातियां जाती बेवस्ता कहस्ता बननी लेकिन केवल पिर्मुक जन्जातियां जातिये परिवार इसासक बर्व में सामिलों पाई उनकी बभू संख्या कावादी समाज की छोटी जातियों में ये जगह बना पाई दूसरी तरफ पंजाब सिंध और उत्तर पर्चमी सरहत कि प्रवुत्य साली जन्जातियों ने काफी पहले इसलाम को अपना लिया था बेजाती विवस्था को नकारते रहे सनातनी हिंदू ध्रम के द्वारां पिस्तावित गयर वराभी वाली सामाजिक विवस्था इन इलापों में बड़े पिर्माने पर सुईकार नहीं कियो एक गौंड मढला राज्यों की उत्पत्ति और जन्जातियों लोगों के बीच हुआ सामाजिक बदलाव से गहराई से समन्दित है हमारे इतियास की इस मत्पूर्ण हिस्से को दो दाण नीचे और लिखेता है गौंड गौंड लोग गौंडवाना नमक विसाल बन्पिदेश में रहते थी वेश्थानांतरीय किरसी अथाथ जगे बदल बदल कर खिती करते थी विसाल गौंड जन्जाती कई चोटे चोटे कुलों में भी बठी होई थी पितिकुल का अपना राजा या राय गुतत था अपनकाल की एक इतियास का अकवरनामा में उल्लेक थे کہ गड़ कठंगा गौंड राजा में सतरजाग गाउं थी इन राज्यों की पिसासन धो के अन्दिक्त हो रही थी राज्यों में गड़ों में बेभाजित थे हर गड़ किसी खास गौनकुल कि नेदर में था ये पुनाहा 84 गाउंँ की काईओं में बेभाजित होते थे जिन्हे 84 आजाता थी चावायान बरवुतों में होता था जो बारे बारे गाउं को मिलाकर बनते थे बड़े राज्यों के उधर ने गौंड समाज की चरित को बदर लान। उनका मूल बरावरी वाला समाज धीरे धीरे आसमाज आसमाज समाजिक बर्भों में विवाजित हो गया। ब्रह्मड लोगों ने गौंड राजाओं से अनदान में भूमी बरावत की परेदिक प्रवावसाली बन गई। गौंड सरदारों को अब राजपूत के रूम में मानता प्राप्त करने की चाहत हुए। इसलिए गंड कटंगा की गौंड राजा अमंदासने संगराम साय की वबादी धारन की। उसके पुत्व दलपत ने महोगा की चंदे राजा साल वहान की पुत्री राजपुमारी दुर्गावती से बिवाई गी। दलपत की नित्यू कम उम्मे में हो गई राणी दुर्गावती बहुत योग थी। उसने अपने पांस साल के बुर्थ बिरीना राएन की नाम पर सासन की कमान समा दी। उसकी समय में राज का बहुर अधिक विस्तार हुए। 1565 में आशिक खान की नित्यूत में मोगल स्यानाव ने गड़ कटंगा परहामला किया। राणी दुर्गावती ने इसका जम कर सामना किया। उसकी हार हुई और उसने समर्पर करने की वज़ाए मर जाना बेतर समझे। किसने राणी दुर्गावती ने उसका पुत्त भी तुरंतवाद लड़ता हुआ मारा गया। एक नक्कासी दरवाजा गौंड जन जाती बस्तर मद्धिश में। इस्थानात्रित खेसी क्या होती है। किसी बनपरांद के पीड़ों और जहाडियों पहले काटा और जलाया जाता है। उसकी राख में ही फसल वो दी जाती है। जब यह जमीन अपनी और बटता खोजीती है तब जमीन का दूसरा टुकड़ा साप किया जाता है। इस तरह से फसल उगाई जाती है। ठीक है इस्तानात्रित क्रिसी में। इसे जूम क्रिसी भी बोलते हैं कहीं पहीं। गड़ कटंगा एक समरद्य राजी था। इसने हाथियों को बढ़ करने और दूसरे राज्यों में उनका निर्यात करने के ब्याबार में खासा धन्त कमाया। जब मोगलों ने गौन्डों को हराया तो उन्हें उन्हें लूट में फेस कीमती सिक्के और हाथी वहतायात में हत्या लिये। उन्हेंने राजी का एक बढ़ा भाग अपने कपजे में ले लिया। और सेस भी नारायन के चाचा चंदर साह को दे दिया। गड़ कटंगा के बतन के बाब जूद गौन्डराज को समय तक चल दा रहा लेकिन वे कापी कमजूर हो गए और बाद में अधिक सक्ति साली बुंदेलों और माराटों के इकलाब उनके संगर्स आसपल गई। अब बात करते हैं अहोम जिनजाती के बारे। अहोम लोग मौजूदा म्यानमाद से आकर तीरवी सदी में ब्रह्म पुत्र घाटी में आवसे। उन्होंने भुईया भुस्वामी लोगों की पुरानी राजनितिक विवस्था का दमन करके नए राज की स्थाफना की। सोलेवी सदी के दौरान उन्होंने चुटियों और कोच हाजों के राजियों को अपने राज में मिला लिया। उन्होंने कई अंजन जातियों को भी अधीन कर लिया। अहोम ने एक बड़ा राज बनाये। इसके लिए 1530 के दसक में ही। इतने बरसों पहले अगने अस्तों का इस्तेमाल किया। 1660 तक आते आते वे उच्चस्तरिये वारूद और तोपों का निर्मान करने में सक्ष्मोगे। अहोम। लेकिन अहोम लोगों को दच्छे पश्चन में कही आकमण का सामना करना था। 1620 तक में मीड जुमला की नेतित में मोगलों ने अहोम राजी पर हमला किया। बहादुरी से सामना करने के बाद जुए अहोम लोगों की पराजय हुए। तेकिन उस्चेत पर मोगलों का पित्यक्च निर्टन जानद समय तक पना नहीं रह सका। अहोम राज, बोगार, बेगार पर निर्टन राधियों के ये जिन लोगों ने से जवरन काम किया जाता था एक पाईक कहला देगा। अहोम राज में एक जन्गरना की गई थी। इत्यक गाउं को अपनी बारी आने पर निश्ची संक्या में पाईक बेजने हुते थी। और सत्रवी सता दी का पूर्वार पूरा होते हुती के सासन खासा केंदीकेट हो चुका। यहां का पूर्वत्तर थी। यहां बंगलादेश हो गया हुटान, मैपाल, म्यानमाद, यह इंगारों खासी जैंतिया, यह सभी चन जातिया, नागा। लगवक्स अभी वायस के पुरस, यह दिखे दोरान सहना में अपनी सेवाएं प्यदान करते थे। दूसरे समय में विद्बान से चाहिए वबस्ता, इत्यादी के निर्मार्ट या अन्न सारवजनिकारेयों में जोटे रहते थे। अहों लोग चाबल की किती, नई तरकी से भी अमल में लाई, यह है आपके कान के आउसन, कभोई नागा जन जाती, मड़ी को दवारां बनाए, ठीक है? अहों समाज, कुलों में विवाज इता है, जिसे खेल कहा जाता है, वहां दस्तकारों की बहुत कम जाती हैं थी, इसलिए अहों चित में दस्तकार निकटवर्ती चित्रों से आई थी, एक खेल के नेतर में प्रयार कई गाउं होती थी, किसान को अपने ग्राम समदाय के द्वारा जमीन दी जाती थी, समदाय की समित्थी के बगएर राजा तक इसे वापस नहीं ले सकता थी, शुरुवात में हम लोग अपने जन जाती हैं देवदाओं क सिर्व सीम, कि काल में हिंदु धरम वहां का पिधान धरम बन गया, लेकिन अहोम राजाओं ने हिंदु धरम को अपनायने के वज़त, अपने पारंपरी आस्थाओं को पूरी तरह से नहीं छोड़ों, अहोम समाज, एक अतन्त परिस्कित समाज था, कभियों और विद्यान को अनुदान में जमीन दी जाती थी, नाठ करम को पुरुसान किया जाता था, संस्कित की मत्मूर कृतियां का इस्थानी वासा में अनुवात किया गया था, पुरंजी नामक इतिहासिक कृतियों को पहले अभूम वासा में और फिर असमिया में लिखा गया था, निसकर्ष जन्जातियों लोग एक दूसरे के साथ लगाता संपर्ग में आती रहें इस आधान्पितान ने दोनों तरफ के समाजों में अनुपूर और बदलाव की पिक्रियाद चलाई बहुत सी पेविद्ध पिरकार के जन्जातियां थे और उन्होंने पेविद्ध पिकार की जीविकायें अपनाईए। कलांतर में उनमेंसे कई जाती आधारी समाल में सामेल हो गई। लेकिन कईयों ने जाती व्यवस्था और सत्व, सनातनी हिंदू धर्म दोनों को ही नकार दिया। कुछ जन्जातियों ने सु संगटित के साथने के व्यवस्था वाले विर्श्थित राजी की इस्थाथना की। एकतर इस तरह से विराजनतिक रूप से तागतवर्थ हो गए इससे उन्हें बेक्तर और अधिक जटिल राज्यों और समराज्यों के साथ संगर्ज की इस्तिती में लाग खड़ा करती है। मंगोल, मंगोलिया में, इतिहास में सबसे पर सिद्ध, परसूचारी और सिकारी संगर्ण जन्जाति आपकी मंगोलों की थी। विम्बत देशिया के घास के मैदान और इस्टैपी और थोड़ा उत्तर की और विबन परांतों में बसे हुए थी। 1206 में चंगेच खाने मंगोल और तुर्की जन्जातियों में एकता पहना करके उन्हें एक 37 साली सैन बल में बल में बदलाद। अपनी मित्तियों के समय कोई एक सू बिष्तत पिदेश का सा सकता। उसके उत्रादिकारियों ने एक विशाल समराज खड़ा गिया। अलग अलग समय में इसके अंतर रूस, पूर्वी ईरो, चीन तता मत्पूर्व का खासा बड़ा हिस्सा सामित था। मंगोलों के पास संगेटित सेन ये उनपे सासन के विश्तता है थी विविन जाती हैं और धारिमिक समय पे समय थन पर आधारिक थी तो ये थाकर साथवा चेट्ट। जन जाती हैं, खाना वदोस्त और एक जवे बसे हुए समधा है ये आपके लिए कुछ है अभ्यास के लिए कुश्टिशन्स है करते रहना त्रियाद रखिए पीडी अब आपके उसी पर ड़िए टेलीग्राम पर बीच सब्त वर्ड देखा हैं लोगों ने जाती देखिए टंड़ा देखा है, गड़, 84, बरवुद, गुईया, पाई, खेल, बुरेंजी, जनकड़ना, आधी की परिवासा हम लोगों ने जानी है और इनी सब्दों की हमें परिवासा अगर हमें मालू चल जाता है कि आखिए सब्दों की अरद क्या होते हैं तो हमारा पार्ट हमने हमने अच्छे द्यान से पढ़ा है अगर इनके सब्दा आपको समझ में नहीं आता है इनकार तो आप लोगों को एक बार और पढ़ना चाहिए जिससे यही कॉंसेप्ट है इनी को किलियर करना है हमें कोई ज्याता नहीं बनना है बस हमें उन सब्दों की परिवासा होने चा हम एक बात करेंगे इस सुर से अनुराग इस सुर से नवस्ता दोस्तों चलिए हम लोग बात कर रहे हैं कि NCEIT कच्छा साथवी की हमारा अतीत भार दो के बारे में तो इसमें अभी तक हम लोग साथ चेप्टर आपके कतम कर चुके हैं साथवा चेप्टर था आपका जग्यातियां खाना वदोस्त और एक जगे बसे हुए समुदाय इसमें बात करेंगे इस सौर से अनुराब याद रूखिए मैं बार-बार यही दोराता रहा हूँ कि आप लोग इसे कहानी की तरह सुनना है या फिर कहानी कीता है पढ़ना है क्यूंकि इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको समझ में ना है वह से एक बार अगर आप लोग मन से पढ़ते हैं तो ठीक आपने चार आप लोगोंने को पूजा पाट करते अत्वा भजन केतन या कबाली गाते या चुपचाप इसमें के नाम का जाप करते हुए देखा हुआ आपने यह भी गौर किया हुआ कि उनमें से कुछ तो इतने भाव विवोर हो जाते हैं कि उनकी आँखों में आसु भराते हैं इसमें के पिती ऐसा प्रैम भाव या गहरी भक्ती और विवेन पेकार के भक्ती ततना सोपी अंदोलन की दैने जिनका आठ भी सताब्दी से उद्भय होगा आपने देखा होगा यह जो है अगर आप लोग बोलता हूँ कि अगर ग्रामी प्रेश्ट भूमी से आप लोगें कि आपने देखा होगा किसी घर में रामायट चल रही हो तो जब सीथा अखरन होता है तो कई महलाएं होती है गर रोने लगती है कि भावोग हो जाती है ठीक है तो ठीक है वो अपना मेंटर है आप बात करते हैं परमेसोर का विचार बड़े बड़े राच्चियों के उदाय होने से पहले बिन बिन समोग के लोगों लोग अपने देवी देवताओं की पूजा करते थे जब लोग नगरों के विकास और व्यापार ततर समराच् साथ आते गए तब नए नए विचार विक्सेत होने लगी यह बात ब्याबक रूप से सुईकार की जाने लगी कि सभी जीवधारी अच्छे तथा बुरे करम करते हुए जीवन मरण और पुनल जीवन के अंधता चक्रों से गुज़रते हैं इस पकार यह विचार भी गहरे बैट गया था कि सभी व्यक्ति जनम के समयवी एक बराबर नहीं होते हैं यह मानता की सामाजी विशे सदिकार किसी उच परिवार अत्वा उंची जाती में पैदा होने के कारण मिलते हैं कई पंडित पूर्ण गरंतों का विशेता अनेक लोग ऐसे विचारों के कारण जिनके अनसार व्यक्तिकत प्रियासों से सामाजीक अंत्रों को दूर किया जा सकता है और पुनर जैनम के चक्क से चुटकारा पाया जा सकता है कुछ अनलोग परमेसुर संबंदी इस विचार से आकरसित में कि यदि मन उस्थ भक्ति वाव से परमेसुर की सरड में आ जाए तो परमेसुर व्यक्ति को इस बंदन से मुक्त कर सकता है स्री मत भागवत गीता में बैक्त यह विचार सामान में संब इस वी की प्यारंबिक सताज्दियों में लोग प्रिय हो गया दिसत धार्मिक अनुष्ठानों के माध्यम से सिव विष्णू दुर्गा के को परम देवी दिवताओं के रूम में पूजा जाने लगाता है साथ ही साथ साथ भिन भिन चेत्रों में पूजे जाने वाले देवों वदेवियों को सिव विष्णू या दुर्गा का रूम माना जाने लगा इसी पिक्रिया में इस्थानिय में थक तथा किस्से कहानिया पुराणे कथाओं के अंग बन गए पुराणों में पूजा की जिन पदितियों की अनुसंसा की गई थी उन्हें इस्थानिय पंग्तों में भी अपनाया जाने लगा आँगे चलकर पुराणों में भी इस बात का गोलिक किया गया है कि भक्त भले ही किसी भी जाती का पाती का हो वह सच्ची भक्ती से इसों की किर्पा कर सकता है भक्ती की विचारदारा इतनी अधिक लोग पर यह हो गई कि बद्धों और जैन मता और लंबियों ने भी इन पिस्वासों को अपना लिया जट देख देख रहे हैं आप लोग भगवत गीता कि किसी दच्चम भारतिय पांडूली पी से लिया गया यह पेश्ट है आप लोगों को बता दें अभी कुछी दन पहले मैं एक लेक्चर देख रहा था तो किसी ने बोला था उसमें कि हमारा सरीर तो नश्ट हो जाता है लेकिन जो आत्मा होती यह जो हमारा सरीर हम लोग नहीं देखते हैं जो भी आप कहले हिज ज सई त्रिचा है आप लोग हम अन्ड कह लीजें गूरु कह लिजें बोले जो भी हम करती हैं यह हमारी आत्मा को भगत न पढ़ता है ऐसे कुछ बता रहा था कोई घ्यानी जो भी हो आप प्लोग्रा, तो मुझे समझ में द्वाया वो सही बोल रहा है कि मेरा सरीर तो गलत रास्तों पर चला की ख़तम हो जाएगा राख हो जाएगा यह लेकिन जो करम घरम हमारा सरीर का बाह है उसकी सजा हमारी आत्मा को मिलती क्योंकि आत्मा ना तो कभी मलती है वह आजरम है ठी ओर किसी नकूंचा था मुश कि अभी की गलत राष्टे पर चल कर जल्दी सपलता बोड़ा जाती है और रही रास्तों पर क्लियर भी नहीं होती है सभलता मिले या न मिले लेकिन मेरा पर्सणल भी उते हैं कि हमें सही राश्ते पर चलना चलिए कुछ भी मिले हांत लगे सफलता लगे या अपने लिए क्योंकि इस टाइम में सफलता गलत राश्मां पर सफल चल कर सफलता पाना बहुत नौर्मल है और असी से पचासी परसंट लोग यही करते हैं लेकिन आपको सही रास्ता हो चुणना क्योंकि एक बार जिंदगी मिले लिए कुछ ना तो हमें ले जाना है वांके उपर ना तुम्हें ले जाना लेकिन जिस दिन मरो उस दिन कम से कम अपने आप में सिकायत पुना रहे कुछ मैं तो कहता हूँ इस तरह जिंदगी जियों कि अपने जो भी किरदार मिले तुम्हें घर में परिवार में जिंदगी में वो अपने तरफ से सौ पर्सेंट दोसमें बाकी छोड़ दो सामने वाले पर ठीक है इससे यह रहता है कि हमें अपने आप से सिकायत भी नहीं रहती हुआ है कि मानों जोंट दुनिया बोल रही तुम तो कम से कम सच पर डटे रहो है कि घावत नहीं है कि सच परेशान हो सकता लेकिन वराजित नहीं आंगे बात करते हैं तच्छिन भारत में भक्ति का एक नया पिकार नैनार और अलवार साथवी से नौवी सताथी के बीच कुछ नए धार्मिक आंदोलनों को पदवर भावंगा इन आंदोलन का नितत नया नयनारों सैव संतों और अलवारों वेशनों संतों ने किया ये संत सभी जातियों के थे जिनमें पुलेया और पनार जैसी आस इसपस समझी जाने वारे जातियों के लोग भी सामिल देश में बेबॉद्दों और जैनों के कटू आलो चक्ति और सिब तता विश्नों के पिति सच्चे प्रह्म को मुक्ति कमार बतते हैं उन्होंने संगम साहित तमिल साहित का प्राचितम उधारन और सामान सन यानी इसभी सदी की प्यारम विक्सताफियों में रच्चे थें बिसमाहित प्यार और सूर बीड़ा के आदासों को अपना कर भक्ति के मूलों में उनका समाबेश किया थे नैनार और अलवार गुर्मट कर साधू संद थे जिस किसी स्थान या गाओं में जाते थे वहां के स्थाने देवी दिवताओं पी विसंसा में सुंदर कविताय रचकर उन्हें संगीतवत कर दिया करते थे नैनार और अलवार कुल मिलाकर 63 नैनार ऐसे थे जो कुमार आइसपस कामगार किसान सिकारी सैनिक ब्रहमर मुख्यार जैसे अनेक जातियों में पैदां होई थे उनमें सर्वाधिक पिसिद थे अपपार समंदर सुंद लार मडिक वसागल उनके गीतों के दो संकलन थे तेवरं त्रू आचकुन अलवार संद संख्या में बारे थे विक भी भिन भिन पिकार की प्रिष्ट मूमी से आये थे उनमें से सर्वाधिक पिसिद थे फ्री अलवार उनके पुत्रि अंडाल तोंडर रडी प्रोडी अलवार नम्मा लवार नम्मा लवार उनके गीत दिव फिरवंदम से मैं संचलित है धार्मिक जीवनी संत, जीवनी लेकन, संतों की जीवनियां का लेकन था मड़िक वसार, मड़िक सागर किये कांस्पी दिमारी देखेंजी, दस्वी से बाहरवी सदियों के वीच, चोल और पांडव, राजाओं ने उन अनेग धार्मिक इस्तवरों पर विसाल मंदिर बनवादी, जहांकि संत कभियों ने यात्रा की थी, इस पेकार भक्ती परंपरा की, परंपरा और मंदिर पूजा की बीच, गहरे संबन इस्तापित हो गए यही हुए समय था जब उनकी कभिताओं का संकलन तेयार किया गया था इसके अलावा अलवारों तथा नयजनारों संतों की धार में जीवनिया भी रच्ची गई आयम भक्ती परंपरा इतिहास के लेकन में जीवनियों का सिरोत की रूम में उपयोग कलते हैं भक्त और भगवान मडिक को सावर की ये प्रचन, मेरे हाड मास्क के इस गेड़ित पुतले में तुम आये, जैसे ये कोई सोने का मंदिल हो, मेरे किपालों पिरवो, मेरे बुद्ध, विसुद्धितम रधन, तुमने मुझे संतावना देकर वचा लिया तुमने मेरा दुख, मेरा जनमित्यू, कष्ट और माया मोर, हल लिया, और मुझे मुक्त कर दिया मैं आप लोग रामायड सुनते हैं, रामायड देखते हैं, धार्मिक में इतना बिली रहते हैं, लेकर वो अपने आउपर कभी भलो नहीं करते हैं, इन चीज़ों, मैंने देखा हैं, कई जगे कि मतलब आदमी उससे परचित है, उसे जान रहा है, फिर भी वो उसे एकसिप नहीं कर रहा है, उसके इस रास्तों पर नहीं चलना चाहरा है, आदमी पता नहीं किस उसमें रहता है, दो या परमानेंट तो किसी को नहीं रहना है, इतना तो पक्कात समझ लिए, ठीक है, मुझे तो यहीं समय नहीं रहता है, जो लोग बोलते ही कि मैंने उसे पागल बना दिया, उसे जुट बोल कर कुछ, या क्या पा लिया? अगर कोई हमारे उपर आगवंद करें की भरोसा कर रहा है, हम उससे जूट बोलना है, और कुछ पाले हैं, अँथ दुनिया के सबसे अमीर बन जाओ आप या सब कुछ पाल सब तरह की सपन क्या तुम संतुष्ट हो इस संतुष्टी थोड़ी है कि इनसान है है हम कोई भगवान नहीं है इसलिए भरोसा इस तरह की जो भी चीज है समझते रहिए और अपने आप से मिलते रहिए या कितने महान है दर्शन और भक्ति भारत की सरवादिक प्रभावसाली दर्शनेकों में से एक संकर का जनम आठवी सताप्ती में केरल पेजेस में हुआ था बे आदवेद बात के समर्थर थे जिनके अमसार जीवात्मा और परमात्मा जो परम सत्त हैं दोनों एक ही हैं उन्होंने ऐसे इच्छा दी कि ब्रह्मा जो एक मात्त या परम सत्त है वर निर्गुण और निराकार हैं संकर्ने हमारे चारहोर के संसार को मिथ्या या माना माना माया माना और संसार का परित्यात करने हल्था सन्यास लेने और प्रहम्मा की सही प्रकिति को समझने और मोक्ष प्राप्त करने के लिए ज्ञान के मारू को अपनाने का उपदेश दिया रामानों 11 स्थाप्ति में तमिलाडू में पैदा हुए थे वे विश्णु भक्त अलवार प्रांतों में से बहुत प्रभावित थे उनके अंसार मोक्ष प्राप्त करने का उपाय विश्णु के पिति अनन्य भक्ति भाव रखना है भगवान विश्णु की किरपा दरिश्टी से भक्त उनके साथ एकाकार होने का परमानन्द प्राप्त कर सकता है रामानुज ने विश्टा वेट के सिध्धान्त को इत्ती पादित किया, जिसके अंसार आत्मा परमात्मा से जुड़ने की इत्पाद भी अपने अलग-अलग सत्ता बनाए रखती है, रामानुज के सिध्धान्त ने भक्ति की नहीं धारा हो, बहुत पेरिक किया, जो परवल की आंदोलन और मंदिर्पुजा की भी क्या समय थी, इसके परवड़ाहम सरूप जो पित्ती किरिया हुई, वह वह बासवन्ना और अलमा, अलमा पिरभू और अक महादेवी जैसे उनके साथियों द्वारा प्यारम किये गए बेरसिव अंदोलन में, बहुत अंदोलन में इ करनाटक में प्यारम गुए था, वीर सेवों ने सभी व्यक्तियों की समानता की पक्ष में और जाती तथा नारी के पिती बेवार के बारे में ब्रह्मडवादी विचारधाराट विरूत अपनी पिरभल तरग पिस्तुत की इसके अलावा विस सभी विकार की करमकानों और म पीचे कुछ बचन या कथन दिये गया, जो बासवन्ना के बताये जाते हैं, धनमान लोग सिर्फ के लिए मंदिर बनाते हैं, मैं क्या एक गरीब आदमी क्या करूंगा, मेरी टांगे खंबे हैं, सरीर तीत मंदर हैं, सिर्व उपरी छत है, सोने की बनी हुई है, जरा सुनो नदी संगम के फिर्वों, खड़ी हुई चीजों, चीजें कभी गर जाएंगी, लेकिन चलने वाला सदा चलती रहेंगी, महराष्ट के संथ, बात करते हैं, महराष्ट के संथ, तेरेवी से सत्रेवी सिताब्दी तक महराष्ट में अनेका नेज, संथ कभी हुई, जिनके सर बिठल मराकी भासा में लिखे गर्गियों, आज भी जनजन को पेरिद करते हैं, उन संतों में सबसे मत्मून थे ज्ञानिसोत, नाम देव, एक नाव, तुकाराम, तथा सक्खुबाई, जैसे इस्तरियां, तथा चोखा मिठा का परिवाद, जो आज पस समझी जाने वाली म महार जाती का था, भक्ति की ये चित्रिय परंपरा पांदरपूर में बिठल विष्णु का एग्रूप पर और जन्न मन की हिदय में दिराजमान बेक्तिकत देव संबन्दी विचारों पर खेंदे थी, महराट के ज्ञानिसोत नाम देव, एक नाव, तुकाराम जैसे वैश पर जोल दिता, विठल संपदाय को भक्ति की सक्ति साली उपादान की रूम में उदय हुआ, तथा लोगों में कापी लोग प्रिये पूर, इन संद कभीयों ने सभी पिकार के करूंकानों, पवित्ता की ढोंगों और जनम परादारी सामाजिक अंतरों का वेरत किया, यहां के साथ रहने, विनम्मता पूर्वक्त, जरूरत, मन साथी व्यक्तियों की सेवा करते हुए, जीवन बिताने को अर्धिक पसंद किया, उन्होंने इस बात पर बल दिया, कि असली वक्ति दूसरों के दुखों को बाट कर लेना है, इससे एक नए मानुदाबादी विचार का जैसा कि इस ओपिसे ते गुजराती संद, नलसी में एता ने कहा था, कि पैस्णों जन्तों, तेने कईये फीर पर आई जाने रहे, सामजिक विवस्ता पर प्रसन ने चाने, यह संद तुकाराम का एक अभंग मराटी वक्तिवीत है, जो देन दुखियों, पीड़तों को अपने दिल में से लगाये रखना रखता है, वह एक दास के साथ भी अपने पुत्त जैसा बेवार करता है, तुकाराम का कहना है कि मैं यह करते करती, कभी नहीं ठपूंगा कि ऐसा व्यक्ति स्वयम इस्वर है, जहां चोखा मिठा के पुत्त द्वारा रचत एक अभंग द करती है, इसके लिए मेरे फिर्गोर तुम्हें सरम आनी चाहिए, तुम तो हमारे गार में खा चुके हो, तुम इसके कैसे इंकार कर सकते हो, चोखा का बेटा, कर्मा मिला पूचता है, तुमने मुझे जिन्दगी क्यों दे, नातपंती, सिद्ध और ही होगी, पता है, हम लोगों ने देखी हो, इसी कहानी का रूप देखर हमें, यही समझाने के कोशिस की गई है, एक अच्छा इंसान क्या होता है, क्या करना चाहिए जिन्दगी में, आपने देखा होगा, सीख नहीं लिए हो आप पनने दवर करता है, लेकिन आपको, आपके अंदर माना होत इंसानियत, जगाने के लिए ही सब एक अच्छा मानौब, अच्छा रास्ता चुनने के लिए, ही हमें सब कुछ पढ़ाया जाते हैं, लेकिन हम भर बोल रहा है, कि वो हम लोग एकसेप्ट ही नहीं करते हैं, अपने उपर फॉलोवी नहीं करते हैं कुछ, चलाया चलते रह आगे बाद करते हैं, इस काल में अनेक ऐसी धार्मिक समगू उपरे, जिन्होंने साधान तरग्वितर का सहारा लेकर, रूडी वादी धरम के करमकानों और अन्न वनावटी पहलूओं तथा समाज विवस्था की आलूचना की, उनमें नात्पंती, सिध्धाचार जाने की अनुवूती ही मोग्च का मार ले, इसके लिए उन्होंने योगासन, पेणायाम और चिंतन मनन जैसी क्रियाओं के मांद्यम से, मन और सरीर को कट्वो फिसिक्चित तरी सीचन देने की आवसक्ता वा बंदिया, ये समूँ आम तोर पर नीची कही जाने बाले, जात अधार तियार किया, जो आगे चलका को तरी भारत में लोगपरिये सक्ती बना, ये आपके हैं, आपके आसपास तपस्तियों का समूँ, इसलाम और सोफी मत्र, संतों और सोफीयों में बहुत अधिक समानता थी, यहां तक कि ये अभी माना जाता है, कि उन्होंने आपस में क आसवी करते हुए, इसलाम के पिती प्रेम और भक्ती तथा सभी मनुस्तों के पिती दया भाव रटने पर बल देती थे, इसलाम ने एक के सुरवाद यानि एक अल्ला के पिती पूर समार्ट्रमन का दर्टा से पिचार किया, आठवी और नभी सतापती में धार्मिक बिद् पवित्य कानून, सरिया और इसलामिक धरम साथ्तों के बिभन परियूंगों को विक्सित किया, इसलाम दीरे दीरे और जटिल होता गया, जबकि सुफियों ने एक अलग राश्ता दिखाया, जो इसल के पिती बेक्तिकत समर्पन का बल दिया गया, सुफी लोगों ने मुस् पिकार जोड़े रहना चाहते थे, जिस पिकार एक प्रहमी दुनिया की परवाय के लिए अपनी प्रेद्मा के साथ चुड़ रहना चाहता है, संद कभियों की तरह सुफी लोगी अपनी भावनाओं को बैक्त करने के लिए काब रचना किया गयते हैं, गद में विस्तित सा प्रादी के नाम फुल लेखने हैं, नात्पंतियों और सिद्धों और योगियों की तरह सूफी भी यह मानते थे कि दुनिया के पिती अलग नजरिया, अपनाने के लिए दिल खुल, साफ, सिखाया पढ़ाया जा सकते हैं, उन्होंने किसी ओलियाय पी को देख, देख इस परकार अध्यात्मत सोफी उस्तादों की पीडियों, सिलसलाओं का पदुरुभाव हुआ हैं, इन में से हर एक सिलसला, निर्देशों, बद्धार में किरियाओं का थोड़ा बहुत अलग तरीका अपनाते हैं, यह हैं आपके अननदित सोफी, कस्मीर में 15-16 सदी मैं सो सोफी बात के रिशी पंद का उदय हुगा, इस पंद की इस्थापना सेख नुईदीन वली जिने नंद रिशी के नाम से भी जाना जाता है, नेकी, जिसने कस्मीर के लोगों के जीवन पर गहरा प्रवाव डाला, रिशी संतों को समर्पित कई इसमार कस्मीर के कई भावों में आए जाते हैं, ग्यारवी सतापती से अनेक सोफी जन मत देशिया से आकर हिंदुस्तान में बसने लगी, दिली सतनत की स्थापना के साथे पिक्रिया उस समय और भी मजबूत हो गई, जब महादीब में सरवत बड़े-बड़े अनेक सोफी केंद विक्सित हो गई, चिस अमेर के ख्वाजा मुनुद्दिं, चिस्ति दिली के कुत्व बुद्दिं, भक्तियार का की पंजाब के बावप्री, दिली के ख्वाजा निजामुद्दिं और या गुलवर्ग के बंदानवाज गिसूद राज, यहापकी कुरान की पांडूलिपी से लिया गया एक सोफी सस्था जहां सोफी संथ अक्सर रहती थी उसी क्या कहती थी खानकार, सोफी संथ अपने खानकाहों में विसेज बैठकों का आहिजन करते थी, जहां सभी पेकार के भक्तगण, जिनमें साही गहरानों की लोग, तथा अभिजात और आम लोग भी सामिल होते थी, इन ख आसी बाद मांगने थे, मांगते थे, अत्वा संगीत तथा नेत्त के जल्सों में भी सामेलोकर चलते थे, अकसर लोग यह समझते थे कि सोखे ओलियाओं के पास चमतकारी सकती होती थे, जिनसे आम लोगों को वीमारियों तकलीपों से चुटकारा मिल सकता थे, सोखी संथ की दरगार एक तिर्चस्तल बन जाता था, यह सभी इमान धर्म की लोग हजारों की संख्या में एकटे हो देते, सभी पेश्ट भूमियों के वक्त दरगार पर जाती है, इस तरह है, मालिक प्रभू की कुछ, जलालुत दीन रूमी, तेरवी सदी का महान सुफी सायल था, वह इसायों की सुली पर नहीं था, मैं हिंदू मंद्रों में गया, वहां भी उसका कोई नामस्दान नहीं था, ना तो वह उंचायों मिला नहीं खायों में, मैं मक्का की कहभा भी गया, वह वहां नहीं मिला, मैंने उसके बारे में दार्षनेक एविसन्ना से सूँचा, वह आपको बता दें, कोई भी धार में गयनतों, किसी भी आप जाती के हो, पिर चाहिए आप लोग मुसलिंगों, इसायों, किसेनों, भिंदों, जैनों, किसी भी गरंथ में ऐसा नहीं लिखाएगी, आप किसी के साथ गलत करिये, इस सब्ध कहीं नहीं लिखाया है, जिस अभी 21 स सधी बली चल रहे है, हम लोग आगे चले जा रहे है, समय तो आगे बढ़ रहा है, यह लेकिन अपनी कहां जा रहे है, मानवता से अठके, मानवता इंसनियाट, सब गिर्ती जा रही है, जो हम धरम गरंध रचे गया है, यह किसली रचिए है? हमें अच्छा बनाने के लिए अच्छा करने के लिए हमारे अंदर इंसानियात हो मानवता हो सब बता हो कुछ हम दर दी हो इसलिए तो सभी जो भी आपके गरंते हैं इनमें जिस तरह हजारों नदियान निकलती हो जाके समुद में मिलती हैं इसी तरह यह हल तरह से अपने अपने गरंत हो मैं उन्हें समझाया है कि तुम्हें क्या करना है लेकर हम गरंत कहा हमारे तो 21 सदी में जा रहा है न एक बात ख्याद रखिए मुझे पता नहीं कि दुनिया कैस में इस起ल स्क debattu को लेकिन इतना की दियर है कि मैंपने नोट मैं सही राश्तों पर चलूँँगा मुझे मंजल मिलती है सवक्पलता मिलती है यह बिल्गुलनी में सोचके शी नहीं हो और मैं जहीं पर चलूँगा जो मेंगे वो मुझे मन्यूर है क्योंकि हमसे पहले कई इंसान हुए और डूब गयाश उनका नाम भी पता नहीं किसी हुए जो भी करिए अच्छे से करिए इंसानियत की तरह है और क्या उखाड लेंगे भाई मैं अगर आज ना सुनूँ मैं उल्टा सीधा चलूँ मैं किसी के साथ भी गलत करूँ किसी से विजून बोलूँ क्या उखाड लूगा कुछ नहीं एक दिमाग में ऐसा टाइम लेते रही ह अब इस घंका आप फिरीं तो क्या तुमारे मन में हैं पात-दस मेट मलते रही है अपने आप से आखिर आप हो क्या किस दिसा में जा रहे हूं वह भी तो देखते रही है कि आप दोड़े पड़े हुए हैं आपको खुद पता नहीं है कि मैं इंसान बचा हूं या हैवान देखते रहे हैं अपने आप से बिलते रहे हैं तो उत्तर भारत में धार्मिक बदला तेरही सधी के बाद उत्तरी भारत में भक्ति आंदोलन की एक नहीं लहर है यह एक ऐसा युप्था जब इसलाम ब्रहमडवादी हिंदु धरम सुम्हीमद वक्ति की विभिंड धाराओ ने और नात्पंतियों और सिद्धों तथा यूगियों ने परस पर एक दूसरे को प्रवावित किया हमने देखा और राज्यों का उद्वार हो रहा था लोग अपने लिए नए नए विवसाय और नए नए भूमिकाएं खोज रहे थे ऐसा लोग बिसेश रोप से सिलिफी किलसर ब्यापारी मुझदूर इन नए संत्रों की विचार को सुनने के लिए एकट्टे हो जाती थे थे फिरे बेग उनका प्रिचार करते थे चैतन्य सोलेवी सताप्दी की बंगाल में बंगाल के एक भक्ती संत थे उन्होंने किष्ण राधा के पिति निश्काम भक्ती भाव का उपदेश दिया इस जित में आप उनके अन्वाईयों के एक समूब को आनंद में नास्ते काथते हुए देख सकते हैं उनमें से कवीर और बाबा गुरू नानक जैसे कुछ संतों ने सभी आन आडमबरों पूर रूडिवादी धर्मों को आसुखार दिया कर दिया तुलसी दास और सुवधार्श जैसे कुछ अन संतों ने उसे में विद्दमान विश्वासों और पदितियों को सुईकार करते उने सब की पहुंच में लाने का प्रतन किया तुलसी दास ने इस सुर को राम की रूम में धारण किया अब दी पूर्भी उत्तर पिदेश की बोली में लिखी गई तुलसी दास की रचना राम चरित उनके भक्ति भाव की अभी वैक्ति और साहित ती कृति दोनों ही दृष् में संगेत हैं एबं उनके भक्ति भाव को अभी वैक्त करती हैं असम के संकर्देव परवर्ति पंद्विस्ता थी जो इनी के समकाली थी वेविश्णों की भक्ति पर बल दिया और असमिया भासा में कविदाएं और ना कर लिए जिनोंने ये नामगर कविदापाट और प् जैसे दादू 16-23 अबदी में मेरा हो गए 16-27 अबदी नरसी में 15-25 अबदी गुजराथ बावा गुरु नानक सता 15-16 अबदी रामदास हो गए 16 दास हो गए एकनात तुकाराम पुरंदादास रामदास चैतन संकरदेव नामदेव जडेशुर वासवन्ना मडिक सागर रामानुज नमलवाद ठीक संकरदेव की भक्ति का साथ एक सरण नाम धरम एक सर्वोच सत्ता के पिती समरपन की नाम से जाना गया संकर देओ की सिक्षाएं भगवद गीता तथा भगवद पुरान पर आधारे थे उन्होंने ग्यान की प्रसाव के लिए सत्त या मठों की स्थापना को पुरोज साहिद किया उनकी प्रमुक रचना में के तनगोस सामिल था इस परम्परा में दादु दैल रविदास और मीरा भाई जैसे संत भी सामिल थे मीरा भाई एक राजबूस राजकुमारी थी जिनका विवास 1620 दावती में मेवार के एक राश्ति गराने में हुआ था मीरा भाई रविदास जो आजपस जाती के माने जाते थे कि अनवाई बनवे पेकेष्ण के पिती समद्पित थी और उन्हों ने अपने गहरे भक्ति वाव को कई बंजनों में अभीवेक्त किया उनके गीतों ने उच्छ जातियों के रिती रिवाज रितीयों नेमों को खुली चुनोती है एक गीत राजिस्तान बागुजरात के जन साधारण में बहुत लोग पिरिये थे हुए इन संतों में से अधिकाल्स का विशिष्ट अभिलेच्छन यह है कि इनकी कितियां छित्रिय वासाओं में रचिवे इन्हें आसानी से गाया जा सकता है इसलिए बेहद लोग पिरिये हुए पिरी दर पिरी मौकिक रूप से चलती रही फ्रया इन गीतों के पिसारण में सरवादिक निल्दन सरवादिक वंचिन बच्चे समगाय और महलाओं की भूंक्या रही पिसारण की पिक्रिया में इस सभी लोग अकसर अपने अनवाव भी जोड़ दिते थे इस तरह आज मिलने वाले गीत संतों की रचनाय तो हैं ही साती सात इन पीडियों की लोगों की रचनाय मानी जा सकती है जो उन्हें गाया करते थे वे हमारी जीत्तियाकती जल संस्किती का अंग बनले है भक्ती संतों का एक मात्पून युगदान संगीत के विकास में था बंगाल के जैद्देव ने संस्कित में गीत कुविंद की प्रचना की जिसमें हर गीत एक विसेश राग और ताल में प्रच था संगीत पर इन संतों का एकमात फूर प्रभाव बजन कीतन और अभंग का पिर्वयोग था इन गीतों में इन गीतों में जो मनो भावनात्मक अनमभव परबल देते थे जन्मानस को ध्यान जाना आकर से करते थे राणा के राजमाहल से परें मीरा द्वारा रचागया गीत लोक लाज कुला मरजादा जग में माजेक डा रख्यान री महल अटारी हम सब त्यागे त्यागयो थारो वसनों सहर राणा जी थि क्याने राकों में आसू बैर भिक्रो प्यालो रनम बेज्ज्या पिवा मीरा असा बारना बाखो भयो गरल अमरत जीओ पियो राणा थे क्योंकि क्योंने राखों महसू बैर मीरा भाई तो भक्ती होनी चाहिए तो मीरा जैसे बात करते हैं कभीर कभीर संभावता 25-26 सदी में हुए थे वे एक अतेंत प्रभाव अत्यदिक प्रभाव साली संद्थे उनका पालंपोर संट बनारस में और उसके आसपास के मुसल्वान जुलाहा यानि बुनकर परिवार में हुए थे उनके जीवन के बारे में हमारे पास बहुत कम विस्वस्निय जानकरी है हमें उनके विचारों की जानकरी उनकी साखियों उटपदों के विसाल संग्रह से मिलती है जिनके बारे में कहा जाता है कि इनकी रच्वावन तो कभीर नहीं की थी पर उन्तु एक वंतु भावन सच्छे पिर्गु की खोज में कभी की एक रचन अलह राम जीओं तेरे नाय बंदे उपरी मिहर करो मेरी सान क्या ले माटी हुए सुब मारो क्या जब देले नहा वाए जो करे मस्कीन सतावे गून ही रहे चपाए ब्रहमड ब्यारसी करे 24 काजी मारम जों ग्यारस मासे जुदें क्योंकि ये एक ही माही समाल पूरवी दिसा हरी कावासा पश्चिम अलय मुकावा दिल की खोजी दिले वीतरी ये है राम रहिमान करगे का काम करते हुए कभीर सहब कभीर के उपदिस पिर्मुक धार में परंपराओं की फूर एवं पिचंग आस्वी किती पराधारी थे उनके उपदोस्व में ब्रहमड वादी हिंदु धरम और इसलाम दोनों की बाहे आडंबर पूर्ण पूजा के सभी रूपों का मजा खुड़ाया रहा उनके काभी की भासा बोलचाल की हिंदी थे जो आम आद्मियों द्वारा आसानी से समझी जा सकती थे उन्होंने कभी-कभी रहस मई भासा का भी प्रियुक किया जिसे समझना कटिन होता था कभी निराकार परमेसुर में विश्वास रखते थे उन्होंने यह उप्देश दिया कि भाक्ती के माध्यम से ही मोग्च यानी मोग्थी पराप्त हो सकती हिंदू और मुसल्मान दोन लोग उनके अनुवाई हो गई बाबा गुरू नानक दिरू कभीर के पिक्चा बाबा गुरू नानक की बारी में हम कहीं अधिक जानते हैं तलोवंडी पाकिस्तान में ननकाना साहब ने जन्मिल लेने बाले बाबा गुरू नानक ने करतारपूर रावी नजी कितर पर डेरा बावन नामक में एक कैंद इस्थाविट करने सुखे ले भाजुनों को गाया जाता था उनके अनवाई अपने अपने पहले धर्म या जाती अत्वा लिंग बेद को नजर अंदाज करके एक सांजी रसोई में कट्टा खाते पीते थे इसे लंगर कहा जाता था बाबा गुरू नाम से उपासना और धार्मिक कारियों के लिए जो ज 1549 में अपनी मित्यों के पूरो बाबा गुरू नानक ने एक अनवाई को अपना उत्तरा दिखारी चुना इसका नाम लहना था लेकिन गुरू अंगत के नाम से जाने गए गुरू अंगत नाम का महत यह था कि गुरू अंगत बाबा गुरू नानक की अंग माने गए गुर लिपी गुरु मुखी में लिखा गया गुरु अंगत के तीन उत्रादीकारियों ने अपनी रचनाएं नामक के रूम के नाम से लिखे इन सभी का संग्रे गुरु अर्जुन ने 1604 में किया इस संग्रे में सेख परी संथ कभी भकत नाम देव गुरु तेख बहादूर जैसे सोखियों संथों और गुरुओं की बाणी जोड़ी गई 1776 में इस बेह संग्रे को गुरु तेख बहादूर के बुत्र बाउत्तरादिकारी गुरु गोविन सिंह ने प्रमाडिक किया आज इस संग्रे को सिक्खों के पभित गरंथ गुरु गरंथ साहिप करूं में जाना जाता है गुरु गरंथ साहिप की ये आरंबीक पांडु 16 सिताफदी में बावा गुरु नानक की उत्रादिकारियों की निदत में उनके अनवयाईयों की संख्या कभिस्तार गुआ। एक अनवयाई कई जातियों के थे परंथ इन में ब्यापारी किर्शक शिल्वकार जाना थे। इसकी वज़ाए यह हो सकती है कि बावा गुरु नानक इस बात पर बंदिया करते थे कि उनके अनुयाई गरस्तों और उप्वियों की वाउतफात्कों वे पैसे से जुड़े हों। अनुयाईयों से यह आसा भी की जाती थी कि वे नए समुदाय के सामान कोस में युगदाने। सत्त्रहभी सताथी युकि पैरम में से केंद्रिय गुरुद्वारा हरमंदर साहर स्वण मंदिर की आसबार रामदास पुल सहर अमरस्तों बिक्सित होने लगाता। इस आसन में ये बस्तुता स्वायत था कि आध्मनी इतिहासकारे स्योग में के लिखे कि सिख समुदाय को राज्जी के इंतरत राज्यमान दे। मुगल समराट जहांगीर इस समुदाय को एक संभावित खत्रा मानता था। उसने 1606 में गुरु अर्जन को मित्तु दंड देने का आदिश्ति है। 1720 स्ताप्दी में सिख कांदोलन का राज्यमितिक इंस्तुरूं हो गया। जिसका दूर्गावी पैड़ा अभियाग हुगा कि 1699 में गुरु गोविन सिंग ने खाल्षा पंद खाल्षा संस्था की इसका निर्माणी किया। खाल्षा पंद की नाम से जाना जाने बालत सिख समुदाय अब एक राज्यनितिक सत्ता बन गया। 16 वी और 17 सताथियों की पहली हुई बदलती हुई इत्यासिक परिस्तितियों ने सिक आंदूलन के विकास को प्रभावित किया। सुनूसे ये बाबागुरू नानक की विचारों कर सिक आंदूलन का पर गहरा प्रभावावा। उन्होंने एक इस्वर की उपासना के महत्त पर जोड भी उन्होंने आगरेट या कि जाती, धरम, लिंग, बेद, मुक्ती प्राप्त के लिए कोई मायने नहीं रखते हैं उनके लिए मुक्ती किसी निस्ट क्रेड, आनन्द की इस्तिती नहीं थी बलकि सक्रिय जीवन वितीत करने के साथ सामजी विती बद्दिता कि नेंतर कौशिसों मैं यह नहीं थी अपने उपदेश के सार को प्यक्त करने के लिए उन्होंने तीन सब्दों का प्रेयोग है नाम, दान, इस्नान नाम से उनका तत्पर सरी उपासनां से था, दान का तत्पर था दूसरों का भलाय करना और इस्नान का तत्पर था आचार उचार की पवित्ता आज उनके उपदेशों को नाम जपना, केरित करना, वंड चकना के रूम में याद किया जाता है इस तरह बाबा गुरू नानक के समानता के विचारों, के सामाजी के राजिंतिक मायने थी सायद इसी बात से हमें बाबा गुरू नानक और उनके अन्वयाईयों के इतिहास और कभीर अभीदास, इवन दादू जैसे संतों, उनके अन्वयाईयों जिनके विचार गुरू, विचार बाबा गुरू नानक के विचारों के काफी करीज थे के इतिहास में भरक को समझने में मदद बनती है मार्टन लूथर, धरमसुदार आंदूरू, सोलेवी सदी के समय इरो में भी एक थार में अन्वता जो यानी पुथल-पुथल का काल था तब इसाई धरम में अनेक परिवर्दन हुए, जिन्हें लाने वाले मात्पून नेताओं में मैंसे एक आपके मार्टिन लूथर थे लूथर ने एमसूस किया कि रोमन कैथोलिक चर्च की अनेक आचार विवार बाइविल की सिक्षाओं के विरोध जाते लूथर ने लेटिन भासा की वज़ाए, आम लोगों की भासा की प्रियोग को पुरुसान किया, बाइविल का जर्मन भासा मैनुबात किया, बेदन्ड मोचन की उस पिर्था की और विरोधी थे जिसके अंतर के पाप कर्मों को छमा कराने के लिए चर्च को दान जी दिया जाते हैं, छापे खाने के बढ़ते हुए प्रियोग से उनकी रचनाओं का व्यापत रूप से पिर्चार विसार उगर, अनेक प्रोटेक्स्टेंड हिसाई संबदाय अपने वह लूथर की जर्मन भासा में अनुबादित वाई भी लखा एक सीव सकते टेश्ट, यह आपके लिए कुछ है, अब पहास के लिए कुश्च देगे हैं, वैसे भी टेलिग्राम पर डाल दीएंगे, इसमें बात की हम लोगने, संत के बार, मत के बारे में भगती, सोखी, खान का है, इन स मैं इसलिए बार-बार यही कहता हूँ, आप जो भी काम करिए, कुछ भी काम, अरे उस पर सो परसेंट दीजे ना भाई, समझ रहे हैं, मेरा यह मिलकूर देश नहीं है, कि आप लोगों का मन है, आप किसी भी रात्ते के चुन सकते हैं, उसमें आप लोगों को कोई रोक नह रहने चाहिए, ऐसा नहीं कि मैं अगर इस रास्ते पर चल रहा हूँ, तो मुझे इसी से कुछ सिकायत रहे जाए, ऐसा कभी भी जंदिगी में नहीं रहना चाहिए, आप जो भी काम कर रहे हैं, उसमें सो परसेंट आपको संतुष्टी मिली चाहिए, लाष्ट में, और जी किसी के साथ आप लोग दोगा रहे हैं, या किसी को नीचा दिखा रहे हैं, उस समय भी सोच लीजिए, कि उपर वाला क्या दिखता होगा, सोचता होगा तुम्हारे बारे में, ठीक है, समझते रहे हैं, आप लोग जो भी, लाष्ट पर डाम तो सब का है, आपको नेधारित आप यह अच्छी तरह से जानते हैं कि लाष्ट पर डाम क्या है हमारा, तो यह आठवा चेप्टर था इस दोर से अनुराव, नौबे चेप्टर पर बात करेंगे, छेत्रीय संस्कतियों का निर्माड, छेत्रीय संस्कतियों का निर्माड दिखेंगे, नमस्का दोस्तों, तो चली हम लोग बात कर रहे थे, N-C-E-R-T, कर्चा साथवी की हमारा आती, बात दो के बारे में, तो इसमें हम लोग अभी तख आठ चेप्टर खतम कर चुके हैं, नौबा चेप्टर में देखना हैं, नौबा चेप्टर है हमारा, छेत्रीय संस्कतिय निर्माट, वैसे मैं वही बात दखराऊंगा, कि बिल्कुल टैंसन फ्री होगा, इसे एक दो बार सुनिए, आपका कॉंसेट केलियर हो जाएं, इसा भी जो भी आपकी दिख्यते हैं, लेकिन बस इसे एक तरफ से सुनिए, ऐसा नहीं कि बीच में हरवडाईए, क्योंकि हर बढ़ाने से ना तो कोई काम होगा, और नहीं हो सकता है, इसलिए इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, अगर आप लोग एक दो बार मन से सुनते हैं, या पढ़ते हैं, तो आराम से समझ में आ जाते हैं, बहुती साधान सब्दों में लिखी गई है आपकी किताब, लोगों का ब इसका आरत होता है कि वह तमिल अतवा उडिया भासा बोलता है, और तमिल लाडू या उडिशा में रहता है, इसी तरह से हम इतेक छेत के कुछ खास किस्म के भोजन, वस्त, काग, नेत, संगी और इस चितकला से जोड़ा करते हैं, कभी-कभी हम इन आसमस्ताओं को मान कर च स्कित में, किन्तु बेरने विन चेत्रों के भी विवाजक सीमाओं के बनने में समय की भूमिका रही है, जिने हम आज चेत्रिय संस्कितियां समझते हैं, बेसमय के साथ साथ बदलती हैं, और सचतु यह है कि आज भी बदल दनी हैं, ए चेत्रिय संस्कितियां जटल पिक्रि समान्पिलाने एक दूसरे को संपन्द बनाया है। जैसा कि हम देखें गोइए कुछ परमपराओं तो कुछ बिसिस चेत्रों की अपनी हैं जबकि कुछ अन्वि'Tन चेत्रों में एक समान पितीत होती हैं, परन्तु इसके अत्रिक्त, कुछ अनपरंपराएं एक खास एलाकी से, पुराने रीती रिवाजों से हैं, तो निकलती हैं परन्तु अन्न चेत्रों में जाकर उन्होंने एक नया रूप ले लिया है। चेर और मल्यालम भासा का विकास आईए भासा और चेत के विकास बीच अंतासमन्द के उधार्ण से अपना विसलेशन प्यारब करें महोदय पुरं कचेर राज प्राइदीब के दच्छडी पष्ट में भागमेंड जो आज के किलर केरल राजिकारी किर्सा है नौवी सिताप्दी में इस्थाप्ट किया जए संभावता मल्यालम भासा के इस एलाके में बोली जाती थी साथ को ने मल्यालम भासा एवनलिती का प्रयोग अपने अविलेखों में किया वस्तुता इस भासा के प्रयोग और महादीब के सरकारी अविलेखों में किसी स्चेत्रिय भासा के प्रयोग के सबसे प्रयोग उधारनों में से एक साथ साथ चैर लोगों ने संस्क्रित की परंपराओं से भी बहुत कुछ गेंड़ किया केरल का मंदिर लंगमंच जिसकी परंपरा इस एक तब खोजी जा सकती है संस्क्रित के महाकाव्यों परादारित था मल्यालम भासा की पहली साहित्ति कित्या जो लगवग बारवी सताब्दी की बताई जाती है पित्यक चुरूप से संस्कित की लड़ी है यह भी एक काफी रोचकतत है कि चौदेवी सताब्दी का एक गरंथ लीला तिलकम जो ब्याकरन तता काबसास्त बिसेट है मड़ी प्रवालम सेली में लिखा गया था मड़ी प्रवालम का साथ्दी करत होता है हीरा और मुगा जो यह दो भासाओं संस्कित अथा चेत्रिय भासाओं के साथ साथ प्रयोग की और संकेत करता है साथक और धार्मिक परंपरा है जगनाथी संपदा है आन्न चेत्रों में चेत्रिय संस्कितियां चेत्रिय धार्मिक परंपराओं से विक्षित हुई थी इसी पिक्रिया का सबुत्तम धारन पुरी उडिशा में जगन्नात संपदाय जगन्नात का साफद्रिगता थे दुनिया का मालिक जो विश्णु का पर्यावाची है आज तक जगन्नात की काश्ट विद्मा इस्थानिय जनजातियों लोगोंद्वारान बनाई जाती है जिससे एक अहतात पर निकलता है कि जगन्नात मूलता एक इस्थानिय देउता थे जिन्हें आगे चलकर विश्णु का रूप माल लिया गया यहां की बालवद सुभद्रा और ज रज्गननलाजन भर्बन ने पूरीय में परोसॉत्तम जगन्नात के लिए एक मंदिर वनवार नेका निश्चे किया उसके बाद 1413 में राजा अनंग भीम दितीये ने अपना राच परोसॉत्तम जगन्नात को अःविट कर दिया और सुन को जगन्नात का लिए पितिनित नि सामाजी क्ता राजलिक्तिक मामलों में भी इसकी सत्का बढ़ती गए जिन्होंने भी उड़ीशा को जीता है जैसे मोगल समराथे अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपनी सब ने इस मंदिर पर अपना नियंतर इस्थापित करने का प्रयातन किया है वे सब यह मैसूस करते थे कि मंदिर पर नियंतर प्राप्त करने से इस थानी जनता में उनका सासन सुईकार हो जाएगा यह आपका जगन्ना मंदिर पुरी में वड़ीशा है तो राजपूत और स्थोर वीजता की परंपरा है उननीस भी सिताप्ती में बेटिस लोग इस पुष्छेत को जहां आज का र प्रमुक रोग से राजपूत ही रहा करते थे लेकिन यह बात आंतिक रोग से ही सत्त है ऐसे अनेक समोह थे और आज भी है जो उत्तरी तदह मद्दवर्ती भारत के अनेक चित्रों में अपने आपको राजपूत कहते यह भी सच है कि राजपूतों के अलावा अनलोग भी रहते थे तदा की अक्सर यह माना जाता है कि राजपूतों ने राजिस्थान को एक बिशिष्ट संस्किती पिदान की है इस संस्कितियां परंपराओं परंपराएं वहां के सास्कों के आदर्सों तथा अभिलासाओं के साथ घंडिश्टता से जुड़ी हुई थी लगबब आठवी सताथी से आज के राजिस्थान के अरिकांस बागपर बिभिन परिवारों के राजपूत राजाओं का सासन रहा है पितवी राज एक ऐसा ही सासक था एस सासक ऐसे सूरवीरों के आदर्सों को अपने हिदाय में सजोए रखते थी जोनोंने रर्षित में बहादुर इसे लड़ते हुए अक्सर मित्तिवू का फ्वरण किया मगर पीठ नहीं दिखाई राध्पूर सूरवीरों विकानेर के राजमा राज सिंह है की कहानिया काब्दों और गीतों में सुरक्षत ये विसे शुरूप से प्रिसीक्षत चारण भट्वारा गाई जाती है एक का अब बेवंगीत ऐसे सूरवीरों की स्मिति को सुरक्षत रखते हैं और उनमें यायासा की जाती थी कि वे अन जनों को भी उन सूरवीरों का अनुसरन अनुकरन करना के लिए पेरित एवन प्रोसाहिन करेंगे साधरन जन भी इस कहानियां से आकर्षत होते थे इन कहानियों में अक्सब नाटकी एस्तितियां स्वामी भक्ती, मित्ता, प्रेम, सौर्व, क्रोध, आधी प्रवल संबेवों का चित्रन होता थे चाहिस्तियों को भी इन कहानियों में इस्थान प्राप्षता जी हां कभी बे जगड़े के कारण के रूम में बित्मान हैं जहां पूरोस इस्तियों को जीतने के अध्मान की रख्षा के लिए आपस में लड़ते थें कहीं-ईभी चत्यत किया गया है इस्तिय आपने सूरवीर पतियों का जीवन मर्ण दोनों में अनुतरन करती ती सती पित्था यानि भिढ़हों द्वारा अपने पित्त्तक मिर्तक पतियों की च जिता पर जिंदा जल जाने का पित्था कभी कुछ कहानियों में उलिख पाये गए इस पेकार जो सूर लोग सूर वीता के आदर्सों पर पालन करते थे उन्हें अक्सर इस आदर्स के लिए अपने जीवन का बलिदान करना होता थे वह अच्छित जिंद जिसकी चर्चा अद् तरफ्दिस में उडिशा, पुरिये जगन्ना एक बार फिर मैं बोलूँगा आप से कि आप इन सभी राज्यों का करम याद रख लीजें नीचे तक पूरा क्योंकि अगर आप लोग रटेंगे ट्रिक मरेट ये ट्रिक मरेट वहां सूटेवल होती है जहां आप लोग वंड कि अगर आप से पूंचता है कि करक रेखा या पूंच लेता है मानक समय रेखा कहां से गुजलती है तो आप बता सकें करक रेखा के बारे में आप लोगों को बता गुजरात, राजिस्तान, मत्यप्यदेश, इसमें जहार कंड़ है आपका, 36 गड़े, पश्ये मंगाल, ति चित्रिय सेमानतों से परे, कथक नित की कहानी, यदी सूर वीड़ता की परंपराई, भिन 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 चित्रों में, भिन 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 रूपों में मिल सकती है, तो नित के विसे में भी यही सच है, आए नित के एक रूप, कथक के व्यास को देए, यह नित से लिए उत्तर भार के लिए किया जाता है कथक मूर लूप से उत्तर भारत की मंद्रों में कथा यानि कहानी सुनाने वाले बालों की एक जाती थी एक कथाकार अपने हाव भाव तथा संगीश से अपने कथा वाचन दो अलंकेत किया करते लिए पंद्रवी तथा सोलवी सताबदियों में भक्ती आंदोलन के प्रसार के साथ कथा के एक विशिष्ट नित्थ सैली का रूप धारन करने लगा राधा किष्णे के पुराणिक आख्यान कहानिया लोग नाट के रूम में पिस्तुत किये जाते थे जन्हें लोग राचलीला कहा जाते थे राचलीला में लोग नित्थ के साथ कथाकर के मूल हाव भाव भी जोड़े होते थे मुगल बात्सार मुगल वात्साम और उनके अभी जातों के सासनकाल में कथक नित्थ राजदरवार में पिस्तुत किया जाते थे जहाए इस नित्थ ने अपने बरत्मान आवी लक्चें अर्जित किये प्रुआ है एक विशिष नित्थ सेली के रूम में विख्सित हो गया आगी चलकर एक दू परफ्राओं अथाद गहरानों में फूला पलग एक राज़िस्थान जैपुर के राजदरवारों और लगनों गया अवद के अंतिम नवाब वाजद अली साय के सरक्षन में एक प आज की पंजाब, हर्याणा, जम्मू और कस्मीर, बिहार ना मद्ध्यदेश की निकटवर्ती इलापों में भी पक्की तोर पर सस्थापित हो गया यह आपका लचमन मंदीर खजरा हो है इसकी पिस्तिती में कलश्ट तथां, दुत्पद संचालन, उत्तम बेजबूसा और खाहानियों के पिस्तिती करन एवं अभीनाय पर चोड़ दिया जाने लग अनेक अन्य सास के तिक गतिविधियों पीतर है कतर को भी 19 भी तथा 20 जतापियों में अधिकांस बेटिस पिसा को ने नापसंद किया, फिर भी यह जीवित बचा रहा और गड़िकाओं द्वारा पेस किया जाता रहा, सुतंता प्राप्ती के बाद तो देश में किसे च्छे सास्तिय नित को रूपों में मानता मिलई, सास्तिय नित, किस कलार रूप को सास्तिय माना जाकता, इस विसन का वक्तर देना अक्सर बहुत कठन होता है, क्या हम उस रूप या सैली को सास्तिय बहते हैं, जिसका वीशत विसन धार्मे को, अत्वा क्या हम उससे सास्तिय इसलिए बानते हैं, क्योंकि उसके लिए अत्य दिक कौसल की आवस्ता होती है, जो कई वर्सों के लंबे इसी क्यों किया जाते हैं, और उसमें विविन्न नताओं कुप रोशाहन नहीं किया जाते हैं, यह ऐसे विसन हैं जिन पर हमें विच्यार करने की आवसते हैं, या भी याद रहे कि बहुषत ऐसे नित रूपों में जिनने लोग नित की सेंडी में रखा गया है, विशश्त जाती हैं जने सास्तिय रोपों का विश्षिष्ट लक्षन बतायागे। यक भी सास्तिय विसले सांट कप्रियों उनकला रोपों की शिष्ष्टता का सूच हो सकता है, फिर भी यह सब हमिशा सब सही नहीं होता है। अन्य नित रूप चिने इस चित में सास्तियम आना जाता है निमलेकित में भरत नाट्टम तम्यलाणू कथक कली केरल पुडिसी पुडिसा कुची पुडि आंधिक देद मड़ी पुरी मड़ी पुर में ठीक कथक नित त्यांग नाए एक दरवारी चित में बात करते हैं सणरक्षों के लिए चित कला लगू चित्रों की परूपण एक अम्परण चित्र की किया जाते है प्राचिंतम लगू चित्र तालबद्टों अत्पा लखडी की तख्तियों पर चित्थित किये लिए इन में से सरवादिक सुन्दन चित जो पष्चि मारत में पाए गए जैन गिरंतों को सचित बनाने के लिए प्रयोग किये गए थे मुगल वास्ता है अखवर्व जहांगी साहा जहां ने अंतिम खुसल चितकारों को संरप्चन बिनार किया थे जो परात्मिक रूप से इतिहास और काव्यों की पांटू लिफियां लिफियां चितित करते हैं एक पांटू लिफियां आम तोर पच्चतक रंगों में चितित किया थे थे और उनमें दर्वार की देश लड़ाईयां, सिकार की देश सामाजिक जीवन के अन्न पहलू चित्तित किया जाती थे, अक्सर उपहार की तोर पर इन चित्रों का आधान पिदान किया जाती थे, ये कुछ गिने चुने लोगों बात्साय उनके घनिष्ट जनों द्वारा ही द अनीक चित्कार मुगत दर्वा चोड़कर नए वरने वाले चेत्री राज्यों के दर्वारों में चले गया, पैडाम सरूप मोगलों की कलात्मत रूचियों ने जच्छन के चित्री दर्वारों पुराजिस्थान के राजकूती राज़दर्वारों को प्रभाविक किया, लेकिन इसके साथ ही उन्होंने अपनी विशेष्ट विशिस्ताओं को सुरग्चित रखा और उनका विकास भी किया, मुगल उधार्णों का नुसर्ण करती हुए सास्मुद था उनके दर्वारों के दिर्श्चितित किर जाने लिए। इसके साथ मेवाड, जोद्प, बूंदी, कोटा, किसंगर, जैसे केंदों मैं फुराणिक कथाओं तथा काब्यों के बिसे कभिच, चित्रन, बरावर जारीगा। ऐसा ही एक अन्नचित था आदूनिक हिमाचल के दूस, केल्थर विर्द, हिमाले की तलटीगा। होली केलते हुए महाराणा, ग्रामजीन, सेगंड, राजपुद, लगुचित, कोटा में। सत्रहभी सताथी के बाद बाले वैल्सों में इस चित में लगुचित कला की एक महत्र, की एक साहिस पूर्ण, इबन भाव, प्रवन, सैली का विकास हो गया। जिसे बसवाली, सैली कहा जाते हैं। यहाँ जो सबसे लोग प्रिय पुस्तक चित्रिती है, वैती भानूदत की रैस मंजरी। 1749 में नादिर साहिए कि आकमर और दिली विजय के फैडाम सुरूर मुगल कलाकर मैदानी इलाकों की अनिश्चिताओं से बचने के लिए पहाडी चित्रों की और पलाएन कर गये। किष्ण और राधा उनकी सक्यों पहाडी लगुचित कामनों के एक दिपन। उन्हें वहाँ जाते ही आसेदाता तेयार मिले। जिस पे फलस्वरूप चित्कारी की कांगडा सेली विक्सित हुए। 18-20 सिदापती के मदभार तक कांगडा के कलाकारों ने एक नई सेली विक्सित कर ली। जिसे लगूचित्कारी में भी एक नई जान दाल दी। उनकी पेडा का सरूर उहां के ब्याश्वरूप परंपराने थी। ठंडे नीले और हरे रंगों से। सहे कौमल लगों का प्रियों और विसेव कों विसेव का कांगडा सेली की विसेश्था थी। याद रहे कि साधारन इस्तिपरसों की भी बर्तन, बर्तनों, दीवारों, कपड़ों हर्स आधी पर अपनी खलाक्तियां चितित करते थे। कला के इन नमूनों में कुछ ही बचपाते थे। इसलिए विक्स विप्रीश्थ लगुचित राजमेलों में साधारी पूर पर रखे जाते थे। जिससे भी सदियों तक सुरवचित रही। बंगाल एक छेतरी बहासा कभी करते ह। ज Yani जैसा कि हमने प्यारम में देखा है कि हम अक्सर छेतरों के नाम वहां के निवासीयों द्वारा बोली जाने वाली बहासा की अनुसार निर्दारित करते इसलिए हमें एमाल लेते हैं कि बंगाल में लोग हमी साथ बंगाली ही बोलते थे किन्तु याई एक दिल्चक्त बात है कि आज बंगाली संस्कित से निकली भासा मानी जाती है परमपिक इसापूर भी पितम सचतावदी किमत भाब के संस्क्रित गरंथों के अध्यन से यह पता चलता है कि बंगाल के लोग संस्क्रित से उपजी भी भासाएं नहीं बोरते थे तो फिर नहीं भासा का उद्वाव कैसे बुए सबसे पहली बंगाली रामाइड के तालपत की पांडूलीफी का एक पेश्ट है यहाँ इसापूर भी इसापूर चौती तीसरी सताफदी से बंगाल और मगत दच्छन भी आद की वीच वाड़िजिक संबन्ध इस्थापित होने लेग जिसके कारण संभवता संस्क्रित का प्रभाव पढ़ता गया होगा चौती सताफदी के दुरान गुप्त बंसी है साथकों ने त्री बंगाल पर अपना राजनितिक नियंतर इस्थापित कर लिया और वहां ब्रह्मनों को वसाना सुरूं कर दिया इस प्रेकार गंगा की मद्ध घाती के भासाई और संस्क्रित प्रभाव अधिक प्रवन हो गए और साथवी सताप्ती में चीनी याद्री यून संग ने यह पाया कि बंगाल में सर्वत संस्क्रित से सम्मदित भासाओं का प्रियों हो गए रहा था आठवी सताप्ती से पाल सासकों के इंतरगर एक छेत्री ये राच्य का उद्वय हो गया चोधरवी सताप्ती के बंगाल पर सुद्दानों का सासन रहा जो दिली में इस्तित सासकों से सुद्दत थे पंदरे सुच्छाजी में जब अकबल में इस पेदेश को जीत लिया तो उसे सुवा माना जाने लग उस समय पे सासन की भासा तुफासी थी लेकिन बंगाली एक छेत्री भासा के रूम में बिक्सित हो रही थी वस्तुता पंदरवी सताब्दी तक आते आते वो भासाओं बोलियों कब बंगाली समगो एक सामान साहित्तिक भासा के साथ एकबत हो गया यह साहित्तिक भासा वो छेत किस पश्चमी भाग की बोलचाल की भासा थी जिसे आप पश्चमंगाल कहा जाते हो यह भी बंगाली क लिए पर यह अपने क्रम विकास की अनेग आवस्थाओं से गुजरी इसके लावा गयर संस्क्रिस सब्दों का एक विसाल सब्द बन्ना जुन जान जाती है वासाओं फारजी, उरोपिये वासाओं सहित अनेग सरोतों से इसे पराप्त हुआ है आधुनी बंगाली का इक हिस्सा बन गया बंगाली की पैरमिक सायथ को दो सेड़ियों में बाटा जा सकते हैं एक सेड़ी संस्कित की सेड़ी दूसरी है उससे सुथन्थ पहली सेड़ी में संस्कित महाकापियों के इन बाद मंगलकाप साथिक अर्थों में सुमा यानि मांग लिकाब जो इस्थानी देवी तेवताओं से सम्मद्ध बक्ति साहत जैसे गोंडिये वैश्णों आंदोलन की नेता सरी चेतनक देव की जीवनिया आदी सामिलें दूसरी सेड़ी में नात साहत सामिलें जोसे मैनावती, गोपी चंद के गीत, धरम ठाकों की पूजा से सम्मद्ध कहानियां, परीक, कताएं, लोग कताएं, आदी और गाता गीत मैनाबती गोपी चंद पर धरम ठापू नाथ लोग सन्यासी होते थे जो तरह तरह की योगिक लियाएं करते थे यह गीद विसेस जो अक्सर अभी नीद किया जाता था यह बताता है कि यह रानी मैनाबती ने अपने पुत गोपी चंद को अनेग बाधाओं के समक्च सन्यास का माल अपनाने को किस पेकार पुरोसायत किया धरम ठापू एक चेतरी यह लोग प्रिये देव हैं जिनकी पूया अक्सर एक पत्थर या काट की मूर्ती के रूम में की जाते पहली सेड़ी की ग्रंतों का काल नेड़ करना अफिक्च पर सर्व है क्योंकि ऐसी अनेग पांडूली भीया पाई जा कहीं है जिनमें यह एंगित किया गया है कि उनकी रचनाय पंद्रवी सताब्दी के उत्राथ और अठारवी सताब्दी की मत भाग के वीच की गई दूसरी श्याणी की किर्तियां मौकिक प्रोग से कहीं सुनी जाती थी इसलिए उनका काल नेड़ है शही सही नहीं किया जा सका विखास तोर पर पूर्वी बंगाल में लोग प्रिये थी जहां ब्रह्मणों का प्रभाव अपेच्छा के कम गुए थी पीर और मंदिर याद रखना पीर कैसे रहते हैं फार्सी के भासा कर सबसे जिसका अरत होता है अध्यात्विन माग दलसा सोलेवी सतापती से लोगों ने बड़ी संख्या में प्रश्चम बंगाल के कम को पजाओ चित्रों को छोड़कर दच्चेपूर्व बंगाल के जंगली दलदली इलाकों में परवास करना सरूप किया कर दिया तो ज्यों ज्यों में उल्क यो बढ़ते गए विजंगलों को साफ करके भूमी में दान की किती करने लिए सने सने स्थानिये मचवा और इस्थानांत्री किती करने वारे लोग जो अक्सर जंजाती है थी किसानों के नए समधाय में मिल गए इनी दिनों बंगाल पर मुगलों का नियंतर इस्थाफित हो गया था जिन्होंने पूर्वी डिल्टा फिदेश के केंदरी ये भाग में इस्थिद्राकाद नगर में अपनी राध्धानी इस्थाफित की अधिकारी और करमचारी लोग हुमी प्रापकर्ण के अकसर उस पर मश्जितें बना लेती थी जो इन इलाकों के धार्मिक रूपांतर के केंदर के रूम में काम आती थी प्यारम में बाहर से आकर यहां बसने बारे लोग इन आज्थे परिश्थितियों में रहने के लिए कुछ विवस्था तथा अस्वासन चाहते थी इस सुक्सुग दायें तथा अस्वासन उन्हें समुदाय के नेताओं निफिनार की इनेता सिक्षपों और नेडायकों की भूमकाय भी अदा करते हैं कभी-कभी ऐसा समझा जाता था कि इन नेताओं के पास अलोकिक सक्तिया है इसने और अधर से लोग इनने पीर कहा करते हैं इस पीर चैनी में संत या सूपी और अन्नधार्मिक महनुगाओ सायसी, उपनिवेसी देवत, प्राथ सैनेक एवं एवद्धा, बिफेन हिंदो एवं बहुत देवी देवताओं और यहां तक की जीवात्माओं भी सामिल थी पीरों की पूजा पदितियां बहुत ही लोग प्रिय हो गई और उनकी मजारें बंगाल में सर्वत पाई जाते हैं जीवात, यह मानना की पेड़ पॉदों, जड़ वस्तुओं, प्राथि घटनाओं में भी जीवात्मा होती है जीवात कहलाता है बंगाल में 15-20 सताथि के बाद बाले बरसों में मंदिर बराने का दोर जोरों पर रहा जो 19-20 सताथि में आकर समाप्त हो गया हमने देखा है कि मंदिर और अन्धार्मिक भवन अकसर उन प्यक्तियों या समुवों द्वारा बनाय जाते थी जो सक्ति साली बर नहीं थी बेश के इनके माध्यां से अपनी सक्ति तथा भक्ति भाव का पिदर्शन करना चाहते थी बंगाल में साधारन इंटों और मिट्टी गारी से अनेक मंदिर निम्न सामाजिक समुवों कालू तेली कंसारी घंटा धातु के कारियर आदी के समर्थन में से बने जाए इवरोप की ब्यापारिक कंपिनियों के आजाने के से नए आर्थिक आउसर पैदा हो इन सामाजिक स अनेक परिवारों ने इन अउसरों का लाव ठाया जैसे यसे लोगों की सामाजिक तत्ना आर्थिक इस्तिती सुधर्ने लगे सुधर्ती गई उन्होंने इन इसमार्पों की निर्माड की मात्यम से अपनी पित्ती प्रस्थिती या पितिष्ठा की गहोर कर दी जब इस्थानियर देवी देवता जो पहले गाओं में छान शप पर बाली जोबडियों में पूजे जाते थे को ब्रहुणों दुआना मान कर दी गई तो उनकी पितिमा है मंदरों में इस्थाफित की जाने लिए चित्त जो आपका 11 है बाएंगों यह दो चाला छप परदार है चित्त जो बारह है है यह आपका चोचाला मंदिर यह आपका गोपीयों के साथ किछ्न स्यामपूर मंदिर से पकी मिठी की एक पटिया विश्मी पूरे इन मंदरों की सक्ल या आपकृती बंगाल की चपरदार चोपरियों की तरह दो चाला दो चटों की वाली या चो चाला चार चतों वाली होती थी पांच वे अध्या में वड़ित बंगाली गुम्मत को याद करें इसके कारण मंदिरों की इस्थापत कला में विश्ष्ट बंगाली सेली का पदरुभा हुआ अप एक चक्रत अधिक जटिल चोचाला यानि चार चतों वाली धांचे में चार देकोंड़ी चतें चार दीवारों पर रखी जाती थी जो उपर तरयक रेखा या एक बिंदू तक जाती थी मंदिर आमतोर पर एक बरगार कार चबूतरे पर बनाये जाती थी उनमें भीतरी बार में कोई सजावार नहीं होती थी लेकिन अनेक मंद्रों की बाहरी जीवारें, चितकारियों, सबजावर्टी, टाइलों, अत्वा मिट्टी की पट्टियों से सजी होती थी कुछ मंद्रों में विशेश रोप से पश्चे मंगाल की बांकूराम, जिले में विश्णोपुर के मंदिर, मैं ऐसी सजावटें अत्यन्त, उतकर्ष्ट, कोटी तक पहुँच चुकी थी मचली भोजन के रूमें, परंपरागत भोजन संबन्दी आत्तें, आमतोर पर इस्थानीय रूप से उपलब दिखाद पदातों पर निर्वर करती हैं बंगाली नदिये मैदान है, जह मचली और धान की उपज बहुतायात से होती है, इसलिए सवभावी के कीन दोनों बस्तुओं को गरीब बंगाली की भोजन सूची में परमुक इस्थान परागत है, मचली पकड़ना वहां का परमुक धन्दा भी है, और बंगाली साहित में मचली का इस्थान, इस्थान पर उलिक मिलता है, इससे जानदा और क्या होगा कि मंदरों और बहुत बिहारों की दीवारों पर जो मिट्टी की पट्टियां लगी है, उनमें भी मचली को साफ करते हुए, टोपरियों में भर कर बाजाल ले जाती हुए दर्शाय गया, ब्र ब्रमण धर्म के विसेशकों ने बंगाली ब्रह्मणों के लिए इस निशेद में धील दे दिए, बेहत धर्म पुरान जो मंगाल में रची तेरवी सतावती का संस्कित ग्रंत है, निस्थानी ब्रह्मणों को कुछ खास किसम की मचली खाने की अनमती दे दी थी, गहरे राजिकावदे, अठारवी सतावती के अल्द तक यूरोप के लोग स्वयम को एक समराज जो जैसे और्टे या हंग्री, समराजी पिल्जा या किसी चर्च जैसे यूनानी, रोडीदबादी चर्च के सदस्मानते थे, परंतु अठारवी सतावती के अंतिन दस्कों में लो दिद्धेलाई पाट पुस्तकों ग्रीक के स्थान पर रोमानियों में लिखी जाने लगे, और हंगरी में लेटन के स्थान पर हंगरियन को राज भासा के रोम में अपनाये गया, यह और इसी पकार की अन्य पिक्रियाओं ने लोगों के याःबोत कराया कि पितेख बहाद समदाय एक अलग राष्ट था, उन्नीस भी सताबदी के अंते दस्कों में इटली और जन्मनी के एकिकरन के लिए कुछ आंदूलों में इस भावना को और अजे बन देती, तो चलिए इस आपका नौबा चक्ता, इसमें आपने सास्तिय लगूचित भी देखें, पीर, बोल क्या होती है, यह आपके कुछ कुछ कुर्शन्स दिए गए अभ्यास के लिए, तेहली अराम से पीडियाप डाउंडूड कर ले ना, ठीए, वां टली विएस की पूरी, एक दोबर आर आराम से देखिए, क्योंकि इसमें कहानी दिया गया है, पूरी कहानी है, सुनेंगे आ आप लोग आराम से आपको जो कॉंसेट के लिए गरना है, सब्दों की परिवासा देखनी है, वो समझ में आ जाए, वस उतना हमारी लिए काफी है, तो चलिए हम लोग दसवे चेर्टर में बात करेंगे, अठार्वी सिताब्दी में नए राजने ते गठा, नमस्का दोस् हम लोग 9 चेर्टर आप एक खतम कर चुके हैं, यहां का दसवा उल्डार्टर भा चेर्टर में इससे बहले हम लोग बतादें हैं आप लोगों को की हम लोग कर्चा चटवी की चार भुप्स देख चुके हैं, पहली थी आपकी सामाज एक किरोन मुराज में देख, जीवन भाग एक, दूसरी थी हमारा आती फर्ट, तीसरी थी पिती भी हमारा आवाज, और फिर थी उसके बाद देख या, एक चारी हमें कर्चा चटवी की बुप्स देख नी थी, यही हमारे लिए मद्थपून हैं, फिर हम लोगों ने बाद किये थी कर्चा साथ भी थी, तो इसमें एक बुप्स हम लोग पहले कतब कर चुके हैं, सामाज एक एवन राजनतिक जीवन भाग भुप, यह हमारी है, हमारा आती, इसका यह लाक्ट च देखेंगे, तो दस्वा चेप्टर है, यदि आप मालचित एक और दो को ध्यान पूरवर्द देखेंगे, तो आपको पता चलेगा कि अठारवी सर्ताब्दी के पूरवार्द के दौरान उमहादी में कुछ विशेश रूप से उललेखनी है, घटना है, घटी, गौर कीज राज्यों के उदर से मुबल समराज की सिमाय किस तरह से बदलती है, आप यह भी देखेंगे, 1765 तक एक अन्न सक्ति यानि की वेटे सक्ता ने पूरवी धारत के बड़े-बड़े हिस्सों को सभलता पुरवक हरप लिया, यह आपका अठारवी सताब्दी में नई राज्यो का कटा, मोपाल हो गया, गुजराद से यह इसक जाट, अवद, मराथा, मंगाल, हैदरावाद, आप एक बेटिस ने अंतर में आ चुपे थी, इस कलगत्ता विहार पठना हो रसीधाबाद, बंगाल, राका और यां तुरिक सरकार, सिख हो गये, राज़बूद, मराथा, अवद, हैदरावाद, करनाटक, मैसूर, हमें दरजाते में की अठारवी सताब्दी, एक ऐसी अवदी थी, जब भारत में राजमितिक परिष्टियां, अब एक चटत, एक छोटे से समय अंतराल में बड़ी तेजी से अचानक बदलनी शुरू हो गई, इस अध्याय में हम अठारवी सताब्दी के पूरवाद मौटी तोर पर 707 में जब औरेंगी की मित्ती हूँ गई थी, तब से 1761 तक पानीपत की तीसरी लड़ाई भी कि दौरान को महादीम में उपन हुई नई राजमितिक सक्तियों के भारे में पढ़ेंगी, मुगल समराज और परवर्टी मुगलों के संकट की से थी, अध्याय चार में आपने देखा था कि मुगल समराज अपनी सफलता की पूंचाईयों अपर किस पिकार पहुंचा था, फिर सत्रहेवी सिताप्दी के अंधिम परसों में उसके सामने तरह तरह की संकट किस पिकार खड़े होने लगे, ऐसा अलिक कारणों से हुआ, बादसाय औरंगेब ने दक्कर में 1789 से पहले इवाते, लंबी लड़ाई लड़ते हुए समराज के सैन और पित्तिये संसाधनो को बहुत अदे खरश करती है, औरंगेब के उत्तरादीकारियों के सासनकाल में समराज के पिसासन की कारे को सलता समाथ होने लिए, और मनसबदारों के सकती साली वरगों को बस में रखना केमरी है, सकता के लिए कठिन हो गया, सूविदार के रूम में निवत, अविजात, अकसर राजस और सेन पिसासन, दोनों कारेयालाओं पर नियंतन रखती थे, इसे मुगर समराज की विसाथ छित्रों पर उन्हें विस्तित राजनेतिक, आल्थिक और सेन सक्कियां मिलवें, जैसे जैसे सूविदारों ने प्रामतों पर अपना नियंतन सुत्रण किया, इसानों के विद्रों और किर्शक आमदोलन उन्हें इन समस्याओं को और भी गंबीर बना दिया, कभी-कभी ये विद्रों बढ़ते हुए करों के बारे में किमहार के विरूत किये गए थी, और कभी-कभी एक सक्तिसाली सादारों के द्वारा अपने इश्तिति को सुद्र बनाने की कौसिक इती, अतीत में भी विद्रों ही समगों में मोगल सक्ता को चुनोती दे थी, परतु अब ऐसे समगों में चेत्थ के आर्थिक संसर्णों का प्रेयों अपने इस्तितियों को मजबूत करने के लिए किया, जिस तरह से दीरे दीद्रिराजनितिक आर्थिक सक को ना सकी, भरपूर, हसल और खाली तुजोरियां, एक तरकाली लेकट ने समराज के विद्धिये दिवालिये पन का बड़न इन सब्दों में किया, बड़े जमीदार निशाय और नेधन हो गए, उनकी किसान बरस में दो पसल होगा थी, लेकिन उन्हें दोनों में से कुछ नहीं मिलता थी, उनकी स्थानिये गुमास्ते एक तरह से किसानों के हांतों की कड़कुली बने रहते, जैसे ही स्वयम किसान अपने रिड़ दाता कि बस में रहता, जब तक कि वो असाहुगा कर्या नहीं चुका देता, इस विकार संपूर विवस्ता, इनों पिसासन इतना चकना चूर हो गया, चुका की यग किसान अपनी फसल के जरिये मानुस होना वटोरता है, लेकिन उसके मालिक जमीदार को एक तिनके का टुकडा भी नहीं मिलता, ऐसी हालत में जमीदार से सकते सेना कैसे रख सकते, जिनकी उनसे आसा की जाती है, बेपने अपने सेनिकों को जो लडाई के समय उनके आगे चलते और भुड़ सवारों को जो उनके ठीक पीछे चलते, पैसे कहां से देंगे, इस आर्थिक बार आजनेतिक संकट के वीज़, इरान के सासक नादिर साने 1749 में दिली पर आकमर कती किया, और संपूर्ण नगर को लूट कर वें, बड़ी भारी मांतरा में जंदौल ले गए, नादिर साय के आकमर के बाद, अफगान सासक अहमद साय, अबडाली के आकमर का तंता लगा रहा है, उसने तो 1748 से 1761 के बीच, पांच वाद उत्त्री भारत पर आकमर किया, और लूट पार मचाई, नादिर साय के दिली पर आकमर, समकाली पेक्षकों ने किया, इनमें से एक ने मोगल कोस से जिस तरह धनलू लूटा गया था, उसका बड़न इस तरह से किया, साट लाग रूपे, कई हजार सोने के सक्के, लगवग एक करोर रूपे के सोने के बतन, लगवग पचास करोर रूपे ले गए ने, जावाहरा अन चीजें ले गए हूँ, जिनमें से कुछ तु इतनी बेस्किंती थी, कि दुनिया में हमका मुकाबला कोई नहीं कर सकता, जैसे तक थे हाउस, यानि मैयूर सिंग्दा सब, एक अन बितांत में दिल्ली पर अकमर कि प्रभाव का बैडन बिनता है, यह आपका अनाधिर सा का एक चित्त हैं, जो कभी मालिक थे, बड़ी दर्दुनात अलग में आगे, जिनने कभी भरपूर आदत इस चित्ती जाती थी, उन्हें अप्यास पुझाने के लिए पानी भी नहीं मिलता है, अलग-अलग पड़े लोगों को उनकी पोनों में सिखींच कर बाहर निकाल द जाए, जो सौकी लोग कभी तरह तरह की सुंदर का प्रिपहन कर, वो सापों का नया नया फैसन चलाते थे, अबे नंगे गूमने लगे, जिनके पास जमीन कहजात की कोई कमी नहीं थे, बेघर हो गये, नया साहर साहर यहाना बाद मलवी का धेर बन गया है, नादिर साहर न तब सहर के पुराने मुहलों पर हमला बुला, और वहां की सारी की सारी दुनिया को तबाह कर दिया, समराजी पर सब और सब और सब और से दबाव तुपड़ ही रहा था, अभी जातों की विमन समूरों की पारजपरी, पीती दंदता ने उसे और भी कमजोर बना डाला, यह कि अभी जात दो बड़े गुटों में बटे कोई थे, हीरानी और तुरानी, काफी समय तक फरिवर्दी मुगल वासाय, इनसे एक या दूसरे समू के हाथों की कट कुतली बने रहे, बेहद अप माल जनक इस्तिती तब पैदा हुगई, जब दो मुगल वासाय अरुक्सियर और आलम की दुदिये की हत्या हुगे, और दोनों अन्न वासाओं, एहमत साय और साहे आलम दुदिये को उनके अभी जातों ने अंधा गर दिया, बात करते हैं नई राज्यों का उदै, मुगल समराटों की सक्ता के पतन के साथ साथ बड़े परांतों के सुवेदारों और बड़े जमिदारों ने ओमादीब के विविन भागों में अपनी सक्ती और विवल बना दी, अठारवी सताथी के दौरां मुगल समराज धीरे दिटे, कई सुतन्स छित्रिये राज्यों में भिखर गिला, मौटरी तोर पर अठारवी सताथी के राज्यों को तीन परस पर ब्यापी समुव में पांटा जा सकता है, आवद, बंगाल, बाहे अधरावाद, जैसे बेग राज्यों जो पहले मुगल प्रांथ थे, हाला कि इन राज्यों के सासर अतीस अतीस साली थे और काफी हत्तर सुतन्थ थे, उन्होंने मुगल वाक्सायर से अपचारिक तोर पर अपने सम्मंदित नहीं दोड़े, ऐसे राज्यों जो मुगलों के पुराने सासंकाल में पतन जागीरों के रूम में काफी सुतन्थ थे, इनमें से कई राज़पूत पिदेशरी सामलते थे, तीसरी शेणी में मराठी, सिक्खों तथा जाटों के राजजाते थे, ही बिभ ही जात की दरवां स्वागत करते हुए हरोग भूशिलाटा ॐ करते हैं पूराने मुगल प्रांत पूराने मुगल प्रांतों से, जिन खुट्राटिकरी राज्यों का उदभा हुआ उंमें से तीन राज्च प्रमूखत थे , आवद, बंगाल, हैथरवाद इन तीनों ही राज्च उच्छ मुगल अभी जातन दोरा इस्थाफित किये गए थे इन तीनों राज्चों के सस्थाफित सहादत, सहादत खान अवद, मुशीद कुली खान बंगाल और आसप जाय ए हैदरावाद ऐसे बेखती थे जिनका मुगल दर्वार में उच्छा इस्थान था मुगल बात्साय को उन पर भरोसा उविश्वास था आसप जाय और मुशीद कुली खान दोनों को साथ साथ हजार जाज कर दर्जार मिला हुए था जबकि सादत खान की जातका दर्जार छहजार था हैदरावाद निजाम उल्मुल्क आसप जान यह रहा आपका 1724 से 1748 की जिसने हैदरावाद राज्जी की इस्थापना की मुगल वासार भरुक सीयर के दर्वार का एक अतेंद 37 साली सदक्स आये उसे सरफ पतम अवद की सुविदारी सौपी गई थी और बाद में उसे दखकन का कारवार दे दिया गया 1720 से 1722 की मत इस दखकन प्रांतों का सौविदार होनी की बज़े से आसप जाय की पास पहले से ही राजमितिक और वित्तिय पिसासन का पूरा नेंतर था दखकन में होने वाले उप दरवों और मुगल दरवार में चल रही इती इस परदा का फायदा उठाकर उसने सत्ता हस् और उस चेत का बास्तिविक सासक बन गया आसप जाय अपने लिए कुसल सैनिकों तुथा पिसासकों को उत्तिरी भारत से लाय था बिदच्छन में नए और सरपा कर पिसन थी उसने मनसबदार निप्ट किये और इने जागीरें पिदान की हाला कि वह अभी भी मुगल कर सेवक था फिर भी हुए काफी आजादी से सासन चलाता था ना तो हुए दिल्ली से कोई नेदेश लेता था उन्डाही दिल्ली उसके कामकार में कोई हर्ष्चेप कर दिए मुगल वासा दो किवल निजाम उल्मुल्क आसब जान द्वारा पहले से ही लिए गए नेडेओं की पुष्टी कर दिया कर देते हैदराबाद राज पश्ट्यम की योड मराटों के विरोत और पठारी चेत्रों के सुतंत तेलगूर सेना नायकों के साथ योद करने में सदा सलगन रहता था पूर्ग देशा में निजाम उल्मुल्क आसब जान कोरुमंटल दट पर इस्तित वस्तुत पादर धन संपन छेत पर अपना नियंतन प्राप्त करने की महत्तवा कांचा लगता था पर उनकी इस महत्तवा कांचा पर उस छेत में बेटे सकती की उबस्तिती के कारण रोग ल है अधराबाद की निजाम की निजी सेंकों का एक बारन सट्रेसों नब्दे में निजाम के पास चार सो हाथियों की सवारी उसके पास कई हजार गुषवाद इन अतेंप को सल और अतीस अंदर सजे हुए सवारों का संके तक बेतन सोरुपे से जाना है पिर आता है आपका अवद राज बुरहान उल्मुल्क सादत खान को सत्रेसों बाईस में अवद का सुविदार निफ्ट किया गया मुगल समराज का विक्ठन होने पर जो राज बने उनमें यह राज सरवादिक मत्पून राज में से एक था अवद एक समर्द्य साली प्यदेश था जो गंगा बुरहान उल्मुल्क ने आवद की सुविदारी दीवानी और पोजगारी एक साथ अपने हाथ में ले ली और सुवे के राजनितिक बित्तिये और सेनेक मामलों का एक मात करता दाता बन गया बुरहान और मुल्क ने अवद की छेत में मुगल प्रभाव को कम करने की कौशिश के जलते मुगलों द्वारा निवक्त अधिकारियों की संख्या में कट्वती करती उसने जागीरों के लिए आकार में भी कट्वती की और रिक्त स्थान पर अपने निश्ठावान सेप्को को निव्क कि я दो तक रड़ी को रोकने के लिए जागीर अधिकारियों के को खातवा लेकों के जात की विरीए नवाब के दबार दोहां निव्कत अधिकारियोंसभारा सभी जिनों की राज्यस का फिर सेने दारन किया गिर। उसने अनेक राज कुछ जमिदारों और रहेल करना कि अपगानों की उपजाओ किसी भूमी को अपने राज में मिला दिया यह आपका गुवर्हान मुल्ग राज्य रेड़ प्राप्त करने के लिए इस्थानी एसेट साहुपाव महाजनों को निर्भार रहता था राज्य राजस का ठेका सबसे उची बोली दगाने वाले के जारेदार को देता था एजारेदार राज्य को एक निश्चित रकम के भुखतान का बच्चन देते थे इस्थानिय साहुकार राजी को ठेके की इस रकम के भुक्तान की गारंटी देते थे दूसरी और एजारेदारों को करर का मूल लायांकन करने उसे एकत्य करने की खासी चूट दे दी गई थी इन परिवातनों के भद्ज़रों साहुकारों और महाजनों जैसे कई नए सामाजे को राजी की राजर से पढ़ाली के प्रवंद कुछ प्रभावीत करने लगे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था बंगाल मुर्शीद कुली खां के नित्ते में बंगाल और देरे देरे मुगल लेंतर से अलग हो गये मुर्शीद कुली खां बंगाल के नवाप थे यानि की प्रांथ के सुविदार के पिती निप्त थे यक्पी मुर्शीद कुली खान और चारिक रूप से सुविदार कभी नहीं बना उसने बहुत जद सुविदार कपस से जुड़ी हुई सत्ता अपने हाथ में लेगी हैदराबाद और अबद के सासकों की तरह उसने वी राजिका राजस पर सासन अपना और अपना नियंतर जबाए बंगाल में मुगल प्रभाव को कम करने के लिए उसने बंगाल के राजस का बड़े पिर्माने पर उनर नेधारन करने का आदेश दिया सभी जमिदारों से बड़ी कठोड़ता थे राजस नगत बसूल किया गया पैडाम सरूर बहुत से जमिदारों को महाजना उन्ता साहुकारों से उधार लेना परता था जो लोग राजस का वपतान नहीं करपाते थे उन्हें मजबूरन अपनी जमी बड़ी जमिदारों को बैंचनी पड़ी को इस पिकार अठारीवी सताथी में बंगाल के चित्लिय राज बन जाने से जमिदारों में काफी बड़ला वाया राज्यों साहुकारों के बीच हैदरावाद तथा अवद में जोगनिष समन्द थे वह अली वर्दी खान के सासनकाल में बंगाल में भी दिखाई दियें उसकी सासनकाल में जगत सीठ का साहुकार गहाना अत्यन सम्रद्द थाली हो गया अली वर्दी खान का इदरवाद कि यदि हम इन राज्यों के अभी लक्षों पर विहंगम द्रिश्टी डालें तो हमें उनकी कि हमें उनके कुछ उनमें कुछ सामान विशिस्था हैं दिखने को मिलें पितम ये एक भी बड़े राज पुराने मोगल अभी जातन द्वारा इस्था किये गए थी ये अभी जात कुछ पिसासने की विवस्थाओं के पिती संदेर इस्पत थी जो उन्हें उत्रादीकार में जागिदार विवस्ता को अत्यान संदे की दर्ष्टी से देखा करते थे दूसरा उनके कर्व राप्त करने की तरीके मोगलों से बिंद्द थे कर्व संग्राइ के लिए राजी के अधिकारियों पर निर्भर न रहकर तीनों राज्चों ये हैजराबार अवद बंगाल ने राजे सुबसूली के लिए जारेदारों के साथ ठेके फ़ले थी जारेदारी की पित्था जो मोगलों द्वारा उन्रता नापसंद किये थी अठारवी सताती में समस्त भारत में भेल गई थी तदा कि देहाद के उसके प्रभाव में चेत्री बिविद्ने पाये थी इन सभी चेत्री राज्चों में तीसरा सामाल लक्षन ये था कि उनमें राज्च और धनी महाजनों तथा बार्डिक वर्डिक जनों के भी दगान वसूल करने वाले इजारेदारों को पैसा उधार देती थी बदले में पिती भूती जमानत या बंदक किरों में जमी रख लेती थी और उनकी जोतों से अपने खुद के करेंदों के जरिये करवसूल किया करते थी इस पिकार अग समस्त भारत में धनन साहुकार और म अब बात करते हैं राज़कूतों की बतन जागीरी बहुत से रागपूद घराने विसे इस रूप से अंपर पद्जोतों के राज़गराने मोगल बिवस्ता में बिशिक्त के साथ सिबारत थी बंदले में उन्हें अपनी बतन जागीरों का परपरियाब स्वायत्ता का आनन लेने की अन्मती मिली भी थी अब अठारवी सिताती में इन सास्कों ने अपने आसपास के लाकों पर अपने नेंतन का विस्तार करने के लिए अपने हाथ पाओं मालने सुरिक दिये जोद्पर के राजा अजीश सिंग ने मोगल दर्वाल को की गुपिये राजनीती में अपने पैर फसा दिये इन प्रभावसाली राजपुत घरानों ने गुजरात और मालवा के लाबदात सुजों की सुविदारी का दावा किया जोतपुर के राजा अजीज सिंग को गुज्लात की सोविदारी और अमबर के राजा सवाई राजा जै सिंग को मालवा की सोविदारी मिल गई वादसाय जहादार साहे ने 1713 में इन राजाओं के इन पतुन का नवी तरण किया उन्होंने अपने बत्तनों के पास पड़ोस के साही इलाफों के कुछ हिस्सों पर कप्जा करने की कौस्ट जोत्पोर राजगारा ने नागवर को जीत लिया और अपना राज में मिला लिया दूसरी और अंबग ने भी बूंदी के बड़े-बड़े हिस्सों पर अपना कप्जा कर दिया सवाई राजा जैसिंग ने जैपुर में अपनी नई राजगानी इस्ता के थी उसे 1722 में आगरा की सुविदारी दी गई 1740 के दिसक से राजिस्थान में मराटों के अभियानों ने इन राजवाणों पर भारी दवाब डालना शुरूं कर दे जिससे उनका अपना विस्तार आंगी होने से रोग गए कई राजवाणों सासकों ने मोगलों का अभी अधी राजवाण सुविधार किया लेकिन मेवाण एक मात ऐसा राजवूत राजवाण था जिसने मोगल सत्ता को चुनोती दी थी याद रखना है मेवाण राणा पेताप 1572 में उधैपुर तथा मेवाण की बड़े छित्व नियंतर के साथ मेवाण की राजवद्धी पर आसी है राणा के पास मोगल अभी जात अधी राजवत को सुविधार करने के लिए कई दूतों को भेजा गया लिकें भे अपने नेटवाण दर्ड रहे कई राजवु सरधारों ने पहाड़ियों की चोटियों पर किले बनाए जो सत्ता की केंद बनी ब्यापक किले बनी दी के साथ इन भंपर सरजनाओं में नगर महिले मंदिर ब्यापारी केंद चल संकरान इस चतोर का किलाय राजिस्तान सरजनाय और अन्य मागते होती थी चत तोड के किले में तालाव, कुंडी, कुए, बावली, जिसे कई गलाए निखाए भी है। जैपूर के राजा जैसिंग 1732 में एक फार्सी बितांत के में राजा जैसिंग का बार्ण। राजा जैसिंग अपनी सत्ता की चरम सीमा परते। 12 वरस के लिए वे आगरा के सुविदा रहे, 5 या 6 वरस के लिए मालवा थी। उनके पास बिसाल सेना, तोखाना, तथा भारी मात्रा में धन संपदा थी। उनका प्रभाव दिल्ली सेले का नर्वदा तक तक फैला होगा था। यह जैपूर में जनतरमंतर है। अंबेर के साथ सकत सवाई जैसिंग न है, दिल्ली जवलपू, दिल्ली जैपूर, ओचेन मत्रा और वनाड़सी में 5 खावोली हैं, बैत सलाओं के निर्मार किया। जंतरवंतर के नाव से विख्याद इन बैत सालाओं में खावोली है पिन्नों के यत्यनितु कई उपकरन तो याद रखना है यह आपके किसने बनवाई थी अंबेर की राजा थे सवाई जैसी कहा खां दिल्ली मत्रा उच्चैन बराणड़ सी ठीक दिल्ली जैपोर उच्चैन मत्रा बराणड़ सी ठीक याद रखना है यह आपका मेहरगा का किला है जोत्पुर बात करते हैं आजादी हासल करना सिक अध्याय आप आठ में आपने पढ कि 1720 सताब्दी के द्वारा से के एक राजनितिक सब्दाय के रूप है गठिक हो गया से पंजाब के छेत्रिये राज निर्मार को बढ़ावा मिला गुरु गोविन सीने 1699 में खालता पंद की इस्थापना से पुरू और उसके पश्चाज राजपूर बागमुगल सासों क कि इखलाब कई लड़ाई में डढ़ी 1708 में गुरु गोविन सींग की मित्तिव के बाद बंदा बहादुर की नेज़त में खालसा ने मुगल सत्ता की इखलाब दित्रो किया उन्होंने बाबा गुरु नाना को गुरु गोविन सींग की नामुबाली सिक्के गड़कर अप सत्रोज और यहमना नजियों के वीच के छित में उन्होंने अपने पिसासन की स्थापना की 1715 में बंदा बाहदुर को बंदी बना लिया गे और उसे 1716 में माल दिया अठारवी सताप्ती में कही योग नेताओं की नेतत में सिक्खों ने अपने आपको पहले जची जत्तों में और बाद में मिसलों में संगिटित की इन जत्तों और मिसलों की सयुक्त से नावर दल खालसा कहलाती उन दिनों दल खालसा बैसा की और दीवाली के परवपर अमरस्तर में मिलता था इन बैटकों में वे सामुईक ने डली जाते थी जिन्हें गुर्मत्ता गुरू के पिस्तावत कहा जाता था सिक्खों ने रदाखी वेवस्ता पिस्तावित की महराजा रडजी सिंग की तलवा रहे हैं देख लिए दसवे गुरू गुरू गोविन सिंग अंतरगर किसानों ने उसकी उपच का बीस पिती सत कर के रूम में लेकर पहले उन्हें सरक्चन पिदान किया था गुरू गोविन सिंग ने खालसा को पेरित किया था कि सासन उसके भाग में राज करेगा खालसा अपने सोनेयोजी संगटन के कारण खालसा पैदे मुगल सुवेदारों के खिलाब और पर अहमत साय अबदाली के खिलाब सफल बिरोद पर गट कर सका अहमत साय अबदाली ने मुगलों से पंजाब का सम्रत प्रांत और सर हिंद की सरकार को अपने कपजे में कर लिया था खालसा ने 1765 में अपना सिक्का गड़का सार बोम सासन की गोशना कर दे यह मत्पूर्ण है कि सिक्खी का पर उत्कीन सब वही थे जो बंदाबादों के समय में खालसा के आदेशों में पाए जाते थे सिवाजी का रोबचित थे 17 सदी के अंतर दखन में सिवाजी के नित्त में 37 साली राज के उधाय की सुरुआ थे जिससे अंतर मराठा राज की स्थापना हुई सिवाजी का जर्म सोले सो तीस में साहजी और जीजावाई से हुए था निके पिदाते साहजी और जीजावाई इनकी माते अपनी माता और अवीबावक दादक कौन देव के मार्ग निरदेशन में सिवाजी कम उम्म में ही विजापत पर निकल पगे जावली पर कबजे में उन्हें मावला पठारी पठारों का आपिवादित मुखिया बना दिया गे जिसने उनके छेत विस्तार का पद पिरसस्त किया बीजापुर मोगलों के खिलाब उनके कारणामों ने उन्हें विख्यात ब्यक्ति बना दिया वे अपने परोदियों के खिलाब प्रया गुरिलों गुरिला युद्धों काला का प्रियोग करते थी चौथ और संदेश मुठी पर आताधित राजस संगय पिनाली की साहता से उन्होंने एक मजबूत माराथा राज की नियू रखी थी अठारवी से दब दी कि अंतिम भाग में सिख के लाके सिंदू से यमना तक पहलते हुए थी यह पी यह विवेन लाकों में बटिव थी इनमें से एक साहसक महराज्या रडजी सिंग थे इनमें सिख के समगों में फिर से एक ताक कायम करके 2799 में लावर को अपनी राज़दानी बनाया था अब आता है आपका मराथा राज यह आपका मराथा की पूरी कहानी है सिवाजी मराथा राज यह अन्य सक्तिसाली चेत्रिय राज था जो मुगल सासन का लगातर विरोध करने करके उत्मन हुए था सिवाजी 1627 से 1680 ने सक्तिसाली यह उद्धा परीवा देश मुखों की साहता चे एक इस्थाही राजी की स्थापना की अत्यंत गरती सीर क्रिसक पसूचारग मराथों की सेना के मुख आधार बन गए सिवाजी ने प्रायदी में मुखों को चुनोती देने के लिए इस सैनवल का प्रयोग किया सिवाजी की मित्यू के पशाथ मराथा राज में प्रभावी सक्ति चितवावन ब्रह्मनों के एक परिवार के हाथ में रही जो सिवाजी के उत्तरा दिकारियों के सासन काल में फे सफल और संगतन का विकास पर गिले उनकी सफलता का रहस एया थी कि बे मोगलों के खिलावंती इलाकों से टक्कार ना लेते हुए उनके पास से चुक्चाप निकल कर सहरों कसुम पर हामला बोल देते मोगल सैना से ऐसे मैदानी एलाकों में मोटवेड लेते थी जहां रशत पाने और कुमक आने के रास्ते आसानी से रोके जा सकते थी 1720 से 1761 के बिची मराठा समराज का काफी विस्तार हुगा उसने सने सनी और काफी सकता पुलिगा मोगल समराज की सथा को चस्ती पहुँचाई 1720 के दसकतर मालवाव गुजराद मोगल के छींळे गए 1730 के दसक तक मराठा मरेश को समस्त दक्खन प्रयादी के अधिपती के रूम में मानता मिलने साथी इस्थित पर चौथ और सर्देश मुकी कर्वसूलने का अधिकारवी मिलने बात करते हैं चौथ और सर्देश मुकी आकर क्या होते हैं चौथ जमीदारवन बसूरी जाने वाले भूराजस का 25 की देशा दक्खन में इनको मराठा वसूल देश सर्देश मुकी दक्खन में मुक राजस से संग्रह करता खुज दिये जाने वाले भूराजस का 9 से 10 की आगे बात करते हैं में 377 में दिलीवर धावा बोलने की बात मराठा प्रभुत की सिमाय तेजी से बढ़ी प्योत्तर में राजिस्तान पंजाब पूरु में बंगाल ओडिचा जच्चन में करनाटक और तम्यलाडू येवं तेलगू प्यदेशों तब फ्याल गये इन छेत्रों को उप्चारि रोग से मराठा समराज में समलिक नहीं किया गया मगर मराठा प्रभु सक्ता को सुईचार करने के तरीकों के रोग में उनके बेहन की रकम ली जाने लगी समराज के इस पिस्तार में से उन्हें संसाधनों का भंदारन तो मिला आई मगर उसके लिए उन्हें कीमत भी चुप एक सट में पानीपत की तीसरी लड़ाइद और अन्य शाष्टों से कोई शाहता नहीं मिली। अंतृीं सेन अभियानों के साथ साथ मराठों ने पिर्भावी पिरसासन बिवस्था तैयार की जब किसी इलागे पर एक बार विजयावियान पूरा हो जाता था और मराठों का साथन सुरक्षित हो जाता था तो वहां स्थानिय परिष्थितियों को दियार में रखते हुए दीरे दीरे भूराजस की मांग की विए कृष्री को पुरसाहन किया गया, व्यापाल को पुनरजीवित किया गया, इससे सिंधिया, गैगवार, मौसले जैसे मराटर, सरदारों को सक्ती साली सेनाई खड़ी करने के लिए संसाधन मिल सके। 1720 की दसक में मालवा ने मराठा अवियानों से ने उन छेतरों में इस्ते सहरों की विकास बस संब्रिती को कोई हानी नहीं पहुंचे। ब्यापार की नए मार्क खुले, चंदेरी के छेत में उत्पादे रैस्मी बस्तों को मराठाओं की राजदानी पूरे में नए वाजार मिला। रुरहार पहले आगरा और सूरत के बीच की गुरी पर ही अपने ब्यापार में सब्रण दा। लेकिन अब उसने अपने वाजिचिक भी त्रीचित्तों को बढ़ा कर दच्छन में पूरे, नानपुर को तथा पूर में लखनव इलावात को सामिल करनी जाता। बाजी राव बितम, जो बाजी राव ल्लाल के नाम से भी जाने जाते हैं। पूर्थगालीयों के खलाव सैना वियानों के लिए भी जाने जाते हैं। बाजिराव प्रित्रम। बात करते हैं जाट। अन राज्यों की तरह जाटों ने भी सत्रवी और अठारवी सता देले। अपनी सत्ता सुद्रण की अपने नेता चूड़ा मन की नित्त में उन्होंने दिल्ली के पस्चे में इस्ते चेत्रों पमना नेत्रण कर लिया। 1680 के दसक तर आते आते उनका प्रिबुत दिल्ली और आगरा के दो साही सहरों के बीच के चेत पर होना सुरूंग हो गए। वस्तता कुछ अर्से के लिए बे आगरा साही के अभी रच्चकी बन गए। जाट आपके समर्द कर सकते हैं। उनके प्रिबुत छित में पानीपत तथा बल्लवर्ड जैसे सहर महत्वों प्यापारी केंड बन गए। सूरज मलकी राज में भरतपुर सकती साली राज के रूम में उबरा। 1749 में जब नादिर सार ने दिल्ली पर राख हमला बोलकर उसे लूटा है। तो दिल्ली के कई पितिश्टित बैक्तियों ने भरतपुर में सहर ली। नादिर सार के पुत्ति जवाहिर सायं के पास 30,000 सेनिक थे। उसने 20,000 सेनिक मराटों के लिए 15,000 सेनिक सिक्कों के लिए और इन सब के बलभूते पर वज्मोगों के लाए। जहां भरतपुर का किला काफी हद तक पारंपरिक सहली में बनाए गया। वहें दीग में जाटों ने अंबर और आगरा की सहली हों का समनवाय करते हुए। एक विसाल बाग महल बन वए। साही बास्तुकला से जिन रूपों को पहली वार साजाह के योग में जोड़ा गया था। दीग के मारतें उन्ही रूपों के नवूने पर बनाए गया थी। जाटों के सकती सूरज मल के समय पराकास्टा पर पहुंची थी। जिन्होंने सत्तरे सो त्रेशट भरातपुर जाट राज को संगठित आधुनिक राजिस्थां में किया। सूरज मल के राजनितिक नेंटन में जो चित सामित थी। उसमें आधुनिक पूर्वी राजिस्थां, दच्छडी हर्यान, पश्मी उक्तर्पदेश दिल्ली सामिति। सूरज मल नें कई किले और महल बरवाय जिनमें भरतपुर का पिसे दिलोहगड का किला इस चित में बनी सबसे मजबूत किलोमेल से एक था। अठारवी सिताप्दी का दीग का राजमेल समूर्व। हिमारत की चत पर मुख सभावमन की बंगला गुम्मत पर गौर्व। प्राजिस्थी किरांथी 1792-794। 18 सिताप्दी में भारत कि विमन राजिव वस्ताओं में जंधारन, जंसादारन को अपनी अपनी दर्कारों के कारें में हिस्सा देने का अधिकाल नहीं था, ऐसे सितिक 15 में दुनिया में, 18 सिताप्दी के आख्री तसकों तक बनी थे। अमेरिकी और फ्रांसेसी किरांतियों ने इस इस्तिती को और साथ-साथ अभिजात बर्ग की सामाजिक बराजियों थी, तुदा धाय प्राधिकारों की चुनौती दिए, फ्रांसेसी किरांति के दोरां मत्वर्मों, किसानों, सिल्वकारों ने पादिरी गर्ड और अभिजात के बिसेस अधिकारों के खिला प्रड़ाई लगी उनका मानना था कि समाज में किसी भी समूब के जनम से दर प्राधिकार नहीं होने चाहिए बल्कि लोगों की सामाजिक्ति योगतापन निर्भार करनी चाहिए प्रांसेसी करांटी के दर समेक्तों ने यह सोजाया कि सभी के लिए समान कानून और समान अवसर होने चाहिए उनके आयाया भी मानना था कि सरकार की सब्ता लोगों से बननी चाहिए जनता को सरकार के कारेक्ति में भूंकिया अधिक अधा करने का अधिकार होना चाहिए प्रांसेसी और अमेर्के गरांकियों जैसे कांदुलों ने धीरे धीजे पिरजाओं को नागरेकों में बदल दाना नागरेक्ता राठ्किय राज और लोगतांतिक अधिकारों के बिचारों ने भारत और निश्वी सदाप्ती के अंतिम दसक में से जड़ बखी तो यह आपका दसवा चेप्टर खत्म, ठीड़, यह आपके कुछ मत्मों कुश्चन्स दियेगे, आपके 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 देखिए, इसमें अपने सुवेदारी देखिए, दल खासा देखा है, मिसल देखिए, पॉल्ट दारी देखिए, पिजारी दारी देखिए, चौफ सर् तो यह था आपका अठारवी सताप्ती में नहीं राज में थे, जो गठन हुए थे, उनके बारे में, तो यह आपकी हमारा अधी, हमारा अधी भागदो के नाम से जो गुक्स ती आपकी कच्छा साथवी की, वो खत्म होगी, अब हम लोग अंगले डेक्टर में बात करेंग ती